कभी नरसिंग बन कर पेट हिरना कुश का वो फाड़े कभी अवतार लेकर राम का रावन को संधारे कभी सिरिशाम बन करके पटक कर कंस को मारे दसो गुरुओं का ले अवतार वही हर रूप थे धारे धरम का लोप होकर जब पाप मैं संसार होता है दुखी और दीन निर्बल का जब हाहाकार होता है प्रभू के भगतों पर जब घोरत्या चार होता है तभी संसार में भगवान का अवतार होता है तभी संसार होता है खुल गए सारे ताले वह क्या बात हो गई जब पे जन में कनिया करामात हो गई खुल गए सारे ताले वह क्या बात हो गई खुल गए सारे ताले वह क्या बात हो गई जब दे जन में कनिया करामात हो गई जब दे जन में कनिया करामात हो गई आबंदी खाना चनम लिये काना ताले लगाना वह पहरे बेठाना वह कंस का जुलम धाना उस रात का द्रेश्च भयंकर था उस कंस को मरने का दर था आदल चाय उम्डाय पर सात हो गई जब दे जन में कनिया करामात हो गई जब दे जन में कनिया करामात हो गई खल गई ताले सोय थे रखवाले थे हाथों में बरचियां भाले वो दिल के काले पड़े थे पाले वो काल के हवाले होने वाले मातु देव ने शाम को उठाया था तोकली में सरी शाम को लिटाया था वो कुल धाय हर शाय कैसी बात हो गई वो कुल धाय हर शाय कैसी बात हो गई जब दे जन में कैनिया करा मात हो गई जब दे जन में कैनिया करा मात हो गई खटाए थिकारी अजब मतवारी वो टोकरे में वोहन मुरारी सहसभन धारी कले रखवारी तो चमुना ने बात विचारी शाम आये हैं भगरतों पेहित काली इनके चरणों में हो जाओ पली हाली जाओ वारी हमारी मुलाकात हो गई जाओ वारी हमारी मुलाकात हो गई जब जन में कैनिया करा मात हो गई जब जन में कैनिया करा मात हो गई वो छविनटवर की वो परमेश्वर की वो इश्वर विश्वम्वर्टी लपात तुडर की कि चमुना विश्र की वो देख के जाकि गिर्धर की वासु देव डगर लीन अंदर घर की अधा बाले कृष्ण भूज नम्महा ओम किष्णाय वासु दिवाया अरे बरमत्मने प्रणत गिली सिनासाया कुविन्दाय नमो नमहा ओम बाले कृष्णाय नमहा ध्याय ध्यान अरेक्चस्वानिया महा समर बयामिह अधा बाले कृष्ण भूज नमहा ओम्यम प्रवजंदमन वेदम बेदम बेदकरत्यम दिवायन विरहका तरया जुहावा पत्ले दितन वनतया तरबो विने दस्तम सरब भूज दयं मुनिमान तोस्मिह सक दिवाय नमहा ध्याय ध्यानारत्यक्षस्वानिया महा समर बयामिह अधा बरंदा दिप्या ध्यानमह ओम स्रीष्ण देलच्विष्ण भद्यम्भा हो रात्रे बाजवे निक्षदानि रूप उप्याक्तमा चन्निधाना ओम्माई गान वरलौ गं मैं गान ध्याय ध्यानारत्यक्षस्वानिया महा समर बयाँ मिह अधविया समूज नम्हा विशनर विशनर शटगारो जवप्या वबत्पुरु हो दार्मा बरमात्मा जावक्टानं बरमागते सभी लोग यथा एस्तान आरती के लिए खड़े हो जाएं स्रीमत भागत महा प्राण की आरती के लिए अरियो महा चंद्रमा मन सोजा रक्षक्षो हो सूर्जो अजाया रा स्रोत्राद्वा इश्वराण श्रमगा जगनी राजा यदा कि चैना खड़े राती और श्रीमत के लिए खटराद्la कि आंवा इननर्जो चंद्राटर में तेंद्रभागत एस्तान की आरती को पाप्षक्षि भागत नातीक हैं झावत उल्मत गभाद उल्मत आरती के पाप्षक्षफ़क्ष्क जातए ऐस्तान की अम बागवद बगवान की है आज ती आप जो को पाप से है आज यह सांतिगी निपावन पुने पापों को मिटाने वाला हर दर्श कराने वाला यह सांतिगी निपावन पुने तो पापों को मिटाने वाला हर दर्श कराने वाला पहसुख करने यह दुख हरने यह दुख हरने उस दिमतों सुदन की आज ती आप जो को पाप से है आज ती से भागवत भगवात की आर्थी आपिरों को पाप से तार्थी यह अमर गर्त यह मुक्त पंत यह पंच में वेद निराला रग जोती जगाने वाला यह अमर गर्त यह मुक्त पंत यह पंच में निराला रग जोती जगाने वाला परिनाम यही हर धाम यही हर धाम यही जग में मंगल की आर्थी आपिरों को पाप से है तार्थी यह मदुर बोल जग पनत कोल सत्थ आग पताने वाला विगडी को बनाने वाला अमर भाब बोल जग पनत कोल सत्थ आग पताने वाला पिक्यदी को बना लेगारा हर नाम यही हर धाव यही करभ महिमा की है आरती आप योगो पाप से तारती आप योगो पाप से तारती अर्पूर गौरम करुणाव तारं संसार सारं में वजगे दियारं हाजां सार्थ पितन तबिवं अमेब बाता पितन तबिवं अमेब शर्भम अम्दीब देवं माम देब देवा चले ना सिदिकरणम् अस्वाइदी बंदनम् मंदवस वांजरिही वरिही ओंचित्मेना जिन्यमाया जंदा देवास्थानि धर्माण प्रध्यमान्या सन्ना तेहना कम्म हिमाना साचंता चत्राफूर्वे साथ्या हा संदीदेवा फरिही ओंचितंता यवतमहे वक्ष्टंडा यधीमही तन्नो दंदीवर्शोदयात परिहों तदवरसा यवतमहे महादीवा यधीमही तन्नो रुद्दा प्रध्युदयात चरनारबंदयो वयदेकमंदवस वांजली समरबयामिहे मेहीं मुलिया स्रीमे भागत महापराणडी की मुलिया पांके बहर लादी की याश जी महराजी की मेजे स्रीराधेस बली भगबत भगवादी की समस्ते भगबत प्रेम्यो बंदों का इस बंदल पर यो आकर के वपने यताइस्तान बैटकर के आज चतुर दिवस की स्री मावबत भगवत महापराण के अज सुन्दर स्वरूप का दर्सत अपने नेत्रों और कानों के द्वारा महराजी के मुखर्बिन से आप सभी को प्राप्त होगा इसा की कल अफन समस्ते भगबत जनों ने भक्त प्रहलाद की कथा तक का कल रस्पान किया उसके आंगे की कथाओं का आज आप समस्त भगबत जनों के राजा बली के यहां जाकर के उन से तीन प्रभूमी मांग कर समस्त प्रम्पहंद को नाप लेते हैं अंत में तीसरे प्रग में स्वयम राजा बली अपने आपको नपुआ देते हैं देंगे आज प्रभाने के मुखरबिन संह का कुसके बाद में राम जुकर से मुखर बल्भूमन बढर के विवार जाब्त्र सब्सक्राइब करें तैयारिया करके आए हैं वो बड़ी सोबनी है आज किस प्रकार से महादाश्री आपको कथाएं सुनाएंगे और समस्ते जन्ता जन्नादर की ओर से स्वैम अपनी तरब से महादशी के चलनों में पर नाम करते हुए आपसे बस्यकी ही विंति करोंगा जिस प्रकार से आप द्रगतीन दवस्ते हम समस्ते भक्त जन्नों को अपनी मीठी पारी के द्वादा जो हमें कथाओं का रस्पान करा रहे हैं आज चतुफ्तिद्वस की कथा में भी जो प्यास जी ने सुक्देवदी को कथा बतलाई यो परिश्ट को कथा सुनाई गई ही जो कल माता पारबती भगवान संक्र ने अमर कथा के रोप में रस्पान कराया उसी प्रकार से आप हम समस्त भक्त जनों को आज सटुफ्ती कर दो निकाल कर रहें है पल्ली पार ले जाने का किरपा करें जय स्री आधिर जैसी श्री स्यावक पुलबन्सी बारे की कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो सिरा दो कर दो कर दो आजू आजु करूँ आजु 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 लोका भिरामं रड़न धेराओं रखुवं सनातं पारुंद रूपं करुणा करंसं। स्री राम चंद्रम सर्डम प्रपदे स्री राम चंद्रम सर्डम प्रपदे स्री राम चंद्रम सर्डम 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 प्रपदे स्री राम चंद्रम सर्डम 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 प्रपदे गुरूर देवो महेश्वरां गुरूर साक्चात्परां प्रपदे स्री राम चंद्रम सर्डम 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 स तम्सर्व भूते हर्दयमु निमाने कोश्निह। धीमाय ब्योमे रूपाय। साथ मस्त्राय ते नमा महादेवाय देवाय अवरताय नमुष्टेह। सल्ब मंगले सिवे सर्वात साथिके शरन्नेत्रम्भिके गोरी नराय अस्तुते। सरन्नेत्रम्भिके गोरी नराय नराय नमुष्टे। कृष्णाय वासुदेवाय अरे परमात्मरें प्रडतक्लेशनासाय नमुष्टे। कृष्णाय नमुष्टे। आम आप कृष्णाय नमुष्टे। कृष्णाय नमुष्टे। कृष्णाय वासुष्टे। भूराभारानि शरकारी, जय जय स्री रादे, जय जय स्री रादे। कलपतरों के मूर्थी स्रीमान भागवत कथा के इस सुबावन अउसर पर इस सुंदर पावन फैलावते मां भगवती राज राज राजेश्वरी जरीमरी मता की परंकरपा से सबोत दिपेश्ट्य उस्तरेम्धा भागवत कथा का रसा स्वाधन के अट्नितर हैं हमारे बीच में परमादरणिये, परम बंदनिये, परम गुरुदे, परम ध्राता सरी, जरीमरी माता मंदर के महराजी है, हमारे बीच में आये हैं, उनके च्रडों में कोटी-कोटी प्रणाम, कोटी-कोटी बंदन, उनसे निविदन है कि मंच पर आएं, हमारा आपका शौबा पूजमारासर जी हमारे वीच में आचुके हैं तो भगवान की ये सुन्दर पावन गंगा और इस गंगा में इश्णान करने मातर से ही समस्त्र पापों का नास हो जाता है और भगवान की ये पावन गंगा यहां पर बह रही है आज प्रक्षत जी बहुत प्रुशंद है दिके सुकुर्ताल की तट पर बैठ करके परमसंत स्रोमणी परमंस स्रीशुक्देव और राजा प्रच्षत के लिए कथा का रश्पान करा रहे हैं और प्रच्षत जी बहुत प्रुशंद से बहुत गदगद हो करके और और भगवान की कथा का रशस्वादन कर रहे हैं बढ़ जाएं सभी लोग बढ़ जाएं और हमारे समिति के रजनी कांथ दिख्षिची एब हम ललन गोपाल भिया उनके परिवार के लिए और आज के अजमानों के लिए और जो दैने के अजमान है उनके लिए इस व्यास पूट से बहुत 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 सादुवाद आसरिवाद और हमारे बहें चैंबूर से अनीता यादव जी उनके लिए इस व्यास पूट से बहुत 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 आसरिवाद और सादुवाद योकि मुंबई से ही हैं और भाया जी जो आए हैं उनके लिए भी बहुत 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 आसरिवाद और सादुवाद समस्तर सैंशरी मिल्क वरली मुंब तो हिर्दय में बैठे हुए ठाकुर जी के लिए चोर्ण犯 academy कोटी कॉटी बंदन अच थो हमारी ले light AJ आज तो हमारे क्वारी कौनिया आने वाले हैं आये बड़े भाव इसे उने के लिए आमंत्र करते हैं कि अधा है कि अधार in कि diver आए तो कौन-कौन मेरे ठाकुरजी को बुलाना चाहते हैं सही में हैं बुलाएंगे नहीं चाहते हैं है यह दो मनिट हमारे दजने कांची है हालो स्रीजाद है हमारी समिट के प्रमुख दिछजी यो हमारी माननी है हाँ है कि अधन का स्वागत करना चाहेंगे दो मिनट के लिए हाँ हाँ है हाँ हाँ है जा रहे हैं और फिर भी इतने धीरे से और जोर से बोले आज तो और जोर से बोले कि आये थाकुर जी के लिए बुलाते हैं तो मेरे साथ में कौन-कौन गाएंगे सबी गाएंगे आओ आओ मेरे गनिशा में आजाओ गाएंगे आओ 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 मेरे गनिशा में आजाओ आओ मेरे गनिशा में आजाओ आओ काये समी लोगों तालिश से बकर करते हो गाएंगे मेरे गनिशा में आजाओ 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 मेरे दिल में समाजाओ आजाओ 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 मेरे दिल में समाजाओ आजाओ आजाओ मेरे दिल में समाजाओ आजाओ आजाओ मेरे दिल में समाजाओ आओ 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 मेरे गन्जाम में आजाओ मेरे गन्जाम में आजाओ मेरे गन्जाम मेरे गन्जाम मेरे गन्जाम आजाओ, आजाओ, मेरा माखनि खाजाओ मेरे गन्जाम मेरे गन्जाम आओ, आओ जीवो, मेरे गननमी आजाओ, आओ, आओ, मेरे गनन स्क्राद के आजाओ, आओ, आओ, मेरे को पाद के आजाओ, आव आओ जाओ मिरे चंशामिया जाओ मिरे घंस को पालिया ज़ाओ मेरे नन्दाल आजाओ। मेरे गन्दार आजाओ मेरे कुपाल आजाओ मेरे कुपाल आजाओ अजीराथे अन्यमोर रावधार मने लाजय की जैने सुनीराथे हजीरे अन्यमोर अन्यमोर अ paar एक आन्यमोर तो वर आज तत्यू नई किसका ततत्युकि इसका खलत then दरे परावधार और आज अजनमा का जनम दिन है, किसका जनम दिवसे आज, अजनमा का, जो सबको जनम देता है, आज हम उसका जनम उसो मनाएंगे, तो ऐसे थोड़ी मनाना है कि आप लोग ऐसे बेटें, मस्ती में, हरिवो आओ, आओ, मेरे को पाल आजाओ, आओ, आओ, मेरे नंदिला आजाओ, आओ, मेरे को पाल आजाओ, आओ, मेरे को पाल आजाओ, आओ, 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 नंदिला आओ, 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 आउनन दिलाल आउगो पाल आउनन दिलाल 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 आउनन और जो और फिर वो लेग आओ, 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 पर लोग गाई एक बार, दो मन में, आओ, आओ, मेरे घुनिशा में आजाओ, और जो और से बोलो, आओ, आओ, मेरे, आजाओ, आजाओ, मेरे दिल में समाजाओ, आओ, आओ, मेरे दिल में समाजाओ, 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 मेरे दिल में सम आज परक्ष जीवी भगवान के लिए इंतजार कर रहें कि ठाकुर का दर्शन हमें कब होगा और कल तृतिय दिवस्की अंतिम बेला में अंतिम समय पर संत्य स्रोवणी परमांसी स्रीशुकदेव जी ने बताया है कि भक्ती में हुआ सकती है भक्ती भक्तांत योक्त भक्ती ही आभक्तां सितांश विज्याया ना ददौश अकथा मृतम आभक्तांस तांश विज्याया है अगर कहीं ससंग हो रहा हो भग्वान की भक्ती का गान हो रहा हो अगर बहां पर आभक्तांश जो भक्त नहीं है और आजाएं तो कहते हैं काग तुभात कुत संगत पर ही इंसान तव सुधरता है कब बिन्नु सत्संग विवेक ना होई जब तक इंसान सत्संग नहीं करेगा तो तब तक भग्वान की करपा होने वाली नहीं है बिन्न सत्संग विवेक ना होई सत्संग करना निवार है दिखिये सत्संग संतों का संग सत्संग ऐसा ही नहीं कि हम आए हमी लोग आपस में बैठ जाएं और जो जैसा जानता है तो वैसी सर्चा करें पहले एक बार संतों का संग हो फिर सत्संग करें फिर भग्वान की करपा हो जाएगी क्योंकि आप जब सत्संग में जाएंगे संतों का संग मिलेगा भगवान की गाथा को समझ जाएंगे कि भगवान की कथा क्या है और जब गाथा को समझ जाएंगे तो आप यह भी जान जाएंगे कि कल्यूग केवल नाम अधारा कल्यूग में तो भगवान का नाम लेने मातर से ही इंसान की मोक्ष की प्राप्ति हो जाते हैं क्यों एक बार की बात है कि कनया के लिए जब कनया ने मिटी खाई थी तो मा यसुदा पीछे से छड़ी लेकर के पकड़ने के लिए दोड़ी कनया पकड़ाई में नहीं आ रहे थे और तब यसुदा ने मिया ने सोगंद रखी अरे कनया तुझे सतियुक के भक्तों की सोगंद है पकड़ में आ जाओ कनया नहीं आए द्वापर के भक्तों की सोगंद है पकड़ में आ जाओ कनया नहीं आए और जैसे ही कनया से कहा कनया तुझे कल्युक के भक्तों की सोगंद है पकड़ में आ जाओ तो कनया पकड़ाई में आ जाते हैं मा यसुदा पकड़ा देती हैं यहां परक्षजी ने सुगदेव से पूचा कि हे राज हे संत सरोमणी आप मुझे यह बताईए क्या सतियुक के भक्तों को कनया नहीं चाहते हैं द्वापर के त्रेता के भक्तों को नहीं चाहते हैं कनया पूले चाहते हैं पूले सत्युक के भक्तों की सोगंद रखी तो नहीं रुके त्रेता की रखी नहीं रुके द्वापर के द्वापर की रखी नहीं रुके कल्युक की रखी तो क्यों रुके पुलिस्स का भाव यह है कि कल्यूक में तो बैसे ही भक्त दो-चार है अगर वही मर गए तो इस संसारमे भगवान का नाम कौन गाएगा इसलिए कल्यूक केवलंदा मधारा नाम मात्र लेने से इंसान की सुंदर सुद्गती हो जाती है भगवत कृपा हो जाती है इसलिए हम भगवान की भक्ति करें जितने हो सकतें अरे क्या बताएं हमारा सनातन धर्म इतना सुन्दर धर्म है लेकिन हमारे धर्म के लोग अमारे जितने भी भक्त हैं अपने बच्चों को अपने परिवार में पर कभी ये पता नहीं है कि राम कौन है राम किस बंस में आये थे हम कौन सी दिख्षा लिये हैं कौन सी संप्रदाय में हैं हमें दिख्षा लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहि कब खाना चाहिए कब उठना चाहिए कब सोना चाहिए यह पताई नहीं है मंदर कब जाना चाहिए कोई पता नहीं है अरे हम से अच्छे तो वो मुसलिम है उनकी नवाज का जब समय होता है वो चाहिए ट्रेन में हो चाहिए वो रस्ते में हो कहीं भी हो लेकिन वो अपनी समय पर नवाज को पड़ लेते हैं पर हमें तो हमारे वगवानों का पता ही नहीं कब उठते हैं याद होना चाहिए हम मंदर नित्त जाएं हम अपने बच्चों को वताएं कि हमें सूर उदय से पहले उठना है देखे आप दिन में दस वजे नहाना और सुवेरे पाँच बजे नहाना सुवेरे पाँच बजे जिस दिन इश्नान करेगे उस दिन आपको दिन बहुत बड़ा लगेगा और आपको जो फिलिंग होगी न बहुत अच्छी होगी कि आज तो बहुत अच्छा लग रहा है आप पिश्णान करने के वाद पांच मिड़ भगवान का जाप कर लेना आप आपको पांच मिड़ जाप करने से ही आपके अंदर एक उर जाएगी आपको लगेगा खुड़ा कि भगवान है भगवान इस संसार में है भगवान नित आते हैं हर इंसान के घर में नित आते हैं और भगवान घर में आप भोग लगा करके देखो भगवान तो भोग पाने की लिए भी आ जाते हैं कि भगवान मंदर में रहते हैं हम देखिए मंदर जाते हैं या किसी बड़े मंदर में गए तीर्थों पर मंदर में गए मंदर का हमने दर्शन किया तो हमारे लिए नेत्रबंद नहीं करना नेत्र खोल करके देखना है कई लोको मैंने देखा है Hands Ray मंदर में जाएंगे वागी ब्वयाली कि मंदर में जाएंगे नेत्र बंद करके खड़े हो जाएंगे अरे नेत्र बंद करके दर्शन करना थता घरि परी कर लेता यहां तो दर्शन करने आये हैं एक एक चीज की ठाकुर जी को देखें ठाकुर जी कौन से कलर की वासरी को धारण किये हुए है और ठाकुर जी कैसे मुश्परा रहे हैं कैसे खड़े हुए है एक हमारे लिए याद करना चाहिए किस कलर की वह हम पुश्पों की माला पहने हुए है कौन से कलर का पीतामबर है आज मूरपंख किस तरह रखा हुआ था किस तरह का मूरपंख लगाये हुए थे और घर पर आने के वाद में फिर ठाकुर जी की शवी को आपको दिनिहारना है देखना है तो नेत्रबंद कीजिए और शवी का ध्याने कीजिए तो आपका दर्सन करना सार्थक है तो भगमान भोग को लगाने के लिए भोग को पाने के लिए आते हैं एक बार की बात है आज भी बंदावन में नित ठाकुर जी आते हैं और आज भी नित ठाकुर जी को भोग लगाया जाता है आप लोगोंने नाम सुना होगा राधा वल्लव राधा वल्लव दरसंदुरलव राधा वल्लव भगवान का दरसंदुरलव है कोई पता ने कब परदा बंद हो जाए कोई पता ने आज भी राधा वल्लब मंदर में ठाकोर जी नित आते हैं स्रात्री के समय पुजारी जी नित साथ पेड़े रखते हैं कुल्लण में जल को रखते है सुवे जब पुजारी देखते हैं तो साथ पेड़े फूटी हुए मिलते हैं और कुलण में जल नहीं मिलता है। एक दिन की बात है कि एक दिन पुजारी जी साथ पेड़े रखना भूल गए, जल रखना भूल गए। मंदर के बाहर आजाते हैं, देखते हैं कि कोई दुकान खुली होगी, दुकान बंद, एक गली में ठाकुर्जी गए, और वे उस गली में गए, तो एक दुकानदार क्या कर रहा था, वो ले हल्वाई था, वो मिठाई बना रहा था रात्री में। बालक रूप ले करके गए। ठाकुर्जी ने का विया मुख भूप लग रही है, पेड़ा देदो मुखू। हल्वाई ने पूछा, अरे बालक, छोटा सा बालक है, और इतनी रात्र में, रात्री में तू एकले इसमें, गलियों में घुम रहा है। अरे किसके फुत्र हो। मैं जो गुसाई है ना, जो राधा वल्लब मंदर की पुजा करते हैं, मैं उनका फुक्र हूँ, मैं उनका छोड़ा हूँ। अच्छा, क्या चाहिए, पेड़ा चाहिए, बोले पैसे दो, बोले पैसे तो नहीं है, तो बोले पेड़ा भी नहीं है। भया मुकू, बहुत जोर से भूख लग रही है, पेड़ा देदो मुकू, बोले एक काम कीजिए, बोले एक सौने का कडूला है, इसको रख लीजिए, सुबह मेरे पिताजी आएंगे, इस कडूली को ले जाएंगे, और पैसा दे देंगे, तुम कडूला दे देना, बोले साथ पेड़े दे दो, ठाकुर जी ने पेड़े लिए, और पेड़े ले जा करके, मंदर में बढ़िया खा करके, और बढ़िया विस्राम, सुबह जैसी मिला हुई, पुजारी जी आए, सिंगार को उतारा है, ठाकुर जी का बढ़िया इश्नान कराया, और इश्नान कराने के बाद में बढ़िया चंद नित्यादी लगा करके, वस्तरों को पहना करके, सिंगार करना प्रारम किया, सिंगार पूरा हो गया, एक हाथ में एक सोने का कडूला त अब पुजारे जी ने पूरे मंदरों में देखा पूरे मंदर में देख लिया पुजारे जी बिचार कर रहे हैं मंदर के अंदर कोई आता नहीं है कोई प्रवेशी नहीं होता है इस तरफ मैं ही रहता हूं वेकिन यह सौने का कडूला कहां कहा है पूरे ब्रंदावन में सोर हो गया कि राधा वल्लब मंदर की चोरी हो गई पुजारे जी पर इंजाम आ गया पुजारे जी आप ही अंदर जाते हो आपने ही चोरी कियोगी पुजारे जी अंदर ही इंदर रो रहे हैं और कह रहे हैं कि है ठाकुर जी इस सौने की कीमत इतनी है कि मैं जीवन वर मेहनत करता रहूँगा लेकिन फिर भी मैं इस सौने की इस कडूले की कीमत नहीं चुका सकता हूँ भगवान कुछ कीजिए और जैसे ये पुजारे जी की नजर एक पलेट पर पहुंचती है बोले एक पलेट तो मंदर की नहीं है ये तो बाहर की लगती है और ठाकुर जी की रसोई में बाहर के वरतन नहीं आते हैं हमारी रसोई के भी वरतन नहीं आते हैं ठाकुर जी की रसोई के वरतन ही अलग है पर एक पलेट कहां से आई प्लेट को उठाया और देखा उसमें लखा हुआ था मौजी हलवाई उभ्यास घेरा वरंदा हुआ और पुजारी जी दौण करके उस हलवाई के पास में पहुंचे ओ हलवाई ओ मौजी सुन मेरी दाद भूले कईये पुजारी जी बहुले तुमारी पिलेट हमारी मंदर में कैसे पहुंची रात्री में तिहार चोरा आयो और चोरा ने एस सोने को कडूला मोकों दियो और साथ पिड़े ले गयो खुजारी जी ने सोचा और कहा कि अरे हलवाई मेरे हाँ तो कोई संतानी नहीं है मेरा तो कोई छोराई नहीं है यहाद आया हुजारी जी रोने लगे और कहने लगे कहे हलवाई मैं जीवन भर पुजा करता रहा ठाकर जी की आरादना करता रहा मुझे कभी दर्सन नहीं दिये अरे मौजी हलवाई तूने ऐसी कौन सी मिठाई बनाई थी कि ठाकुर जी मंदर को छोड़ करके तरी दुकान पर दर्सन देने के लिए आगे पुजारे जी रो रहे हैं ए बक्त का भाव है जब बक्त का भाव वो सुन्दर रहता है तो ठाकुर जी भी देरी नहीं करते हैं आने में भगवान के पास में जाएं तो हम अपने मन को सुन्दर बना करके हमारे लिए जाना चाहिए जब आज धिरन कश्यपू ने बहुत अत्याचार किया कल कथा यहीं पर विस्तराम हुई थी एहरन कश्यपू बहुत अत्याचार करने लगा कभी किशी को भी अपने आपको महान नहीं मानना चाहिए अपने आपको एक विद्वान नहीं मानना चाहिए अपने आपको पैसे वाला नहीं मानना चाहिए हम तो इस संसार में दासामू दास हा दासों कभी दास हैं ए इंसान की सोच होनी चाहिए ठाकुर जी को दिल से याद करो तो ठाकुर जी भी तुरंत आ जाते हैं तुरंत पहला जी के लिए उपर पहाड से गिराया गया और पहलाजी दिखो एक बात और है कि कंस उग्रशेन के हैं कंस जनम ले लेते हैं और हरन कस्वफू के हैं भक्त पहलाज जनम ले लेते हैं मेरा अधर्मी कि अधर्मात्मा अधर्मी अग्रुषयन के हैं बहुत भजन करते हैं लेक्सका जनंस हुआ और हिरन का स्पू बहुत पाप करता है और इस हिरन का स्पू के हां भक्त पहला आपका जनम हुआ ऐसा क्यूं होता है बोले हर किसी के परिवार में भी तीन पीड़ी दो पीड़ी के बाद में बोले चैंज हो जाता है आज हम अच्छे हैं साइद हमारे कर्म हमारे पूरवजों के कर्म अगर ठीक नहीं है हम बहुत अच्छे हैं बहुत अच्छी स्थिति में हैं लेकिन जब उन ठाकुर को भूल जाएंगे अधर्मी का हम रास्ता पकड़ लेंगे तो आने वाली संतानवी अधर्मी ही हो और कई पीड़ी में के होता है याद पीड़ी खराब है लेकिन आने वाली समय में वोई पीड़ी सुधर जाती है तो यहां पर भक्त पहलाद निठाकुर जी का इस्तुमण हर समय किया और जब पहलाद जी के लिए उपर से फेका न तो पहलाद जी जब गिरते हुए मैंने तेरा नाम लिया है गिरने ना दिया तुने मुझे ताम लिया है जब गिरते हुए मैंने तेरा नाम लिया है गिरने ना दिया तुने मुझे ताम लिया है गिरने ना दिया तुने मुझे ताम लिया है भगवान के उपर कर भरोसा रहता है तो भगवान अवस्थ हमारे लिए धाम लेते हैं और भक्त पहलाजी जब सभा में पहुँचते हैं तो हिरन कस्पू ने पूछा भाई बोले बताए पहलाज तेरे भगवान का क्या नाम है पहलाजी कहते हैं मेरे भगवान का नाम तो नारेण है नारेण नाम है बोले नहीं वो तो मेरा दुस्मन है बोले संसार का भगवान तो नारेणी है संसार का ओपरेटर संसार का संचालत तो नारेणी है पहलाज तुम्हें पता नहीं है तुम्हें पता नहीं है बद कर दिया तुमारे रन्याख्ष का तुमारे चाचा का और तुम उस नाराएन के लिए उस कप्टी उस चलिया के लिए भगवान कहते हो वो भगवान नहीं है अच्छा यह बताओ कि नाराएन कहा रहता है पहला जी नहीं यह कहा कि नारायन कहा नहीं है नारायन तो हर जगे है लोग कहते हैं भगवान कड़कड में है भगवान कड़कड में नहीं है एक कड़कड ही भगवान में ब्यापत है हम सब भगवान के अंदर बैठे हुए है भगवान कड़कड में नहीं है अगर भगवान कड़कड में हो जाए तो भगवान छोटे हो गए यह पत्थर यह कड़कड में बहुत बढ़ा हो गया यह पूरा ब्रह्मान्ड ही भगवान के अंदर बैठा हुआ है भगवान के अंदर हम बैठे हुए है तबी तो कहते हैं भगवान को खोजनी की आवा सकता नहीं अपने अंदर जहाक के देख लो भगवान का दर्सन हो जाएगा इसलिए कहते हैं कि हम अपने अंदर देखें कि हम क्यों हैं कहां से आये हैं जैसे एक सेट के याँ पर कई नौकर काम करते हैं सुवज से साम तक वए नौकर विक्री करता है दुकान की साम के समय अपने सेट को हिसाब देकर के अपने घर चला जाता है जाता है कि नहीं जाता है तो बैसे हमारे लिए भी सुवज से लेकर के साम तक जो मेरा हिसाब है साम के समय भगवान के पास में बट करके अपने दिन चर्या का हिसाब देना चाहिए फिर भगवान उस हिसाब को रख लेते हैं, तिजोडी में रख देते हैं, और जब तिजोडी कभी खोलते हैं, तो ठाकर जी को फिर हमारी याद आ जाती है, और हमारा बिड़ा पार हो जाता है, बिड़ा पार हो जाता है, ठाकर की तिजोडी में भी हमारा नाम होना चाहिए, ठाकुर जी की भजन की फूजी में भी हमारा नाम होना चाहिए पहलाद ने तो कह दिया अर जगे मेरा ठाकुर है हर जगे तुझ में भी है मुझ में भी है फ़र नकरशबू यह कहता है क्या ये जो खम्मा लगा हुआ इसके अंदर बने हाँ इसके उपर जो चीटी है उसमें है गोले हाँ भगवान हर जगह है देखिए चाए हाती हो या फिर चीटी हो भगवान खेते हैं जो आत्मा है ना चीटी में भी वही आत्मा है और हाती इतने बड़े विसाल हाती में भी आत्मा वही है आत्मा बड़ी और छोटी नहीं होती है आत्मा तो पराबर है बस योनी योनी का अंतर है कोई योनी छोटी होती है कोई बड़ी होती है इसलिए हमें जिसमें हमने जनम ले लिया है वो सरीर बड़ गया है लेकिन आत्मा तो एक है और एक जैसी है और जब नर्संग भगवान के किरपा इस तरह हुई कि जब हरिनक सपूने तलवार को निकाल करके इस खंबे पर प्रहार किया चिटी के ऊपर प्रहार किया और जैसे प्रहार किया और इतने में हमारे भगवान प्रगठ हो गए पुल नर्शंग भगवाने की जय जय स्रीरादे जय जय स्रीरादे जय जय स्रीरादे और जो भगवान प्रगठ हुए तो दौनों में युद्ध हुआ और युद्ध होने के बाद में अंतिम समय में अपनी गोदी में हिरन कशपु के लिए भगवान ने लेटा लिया है जो वरदान मांगे थे वो वरदानों को ब्रमा के अलग कर दिये उन वरदानों को तोड़ा नहीं अलग से ही भगवान ने कुछ नियम अपना लिया जैसे कि हिरन कशपु ने वरदान मांगे थे नामे अंदर मरू नामे बाहर बीच दहरी पर मारा था इसलिए साम के समय कभी भी किसी भी इंसान के लिए बीच दहरी पर महीं बैठना चाहिए साम के समय बीच दहरी पर दरबाजे पर दीपक को जलाना चाहिए परातहा सुवय सुवय बढ़िया रंगोली बनाना चाहिए दीपक जलाना चाहिए सुस्तिक बनाना चाहिए क्यों क्योंकि दहरी पर हम बैठते नहीं है दहरी पर हमारे निरसिंग भगवान का अवतार दि देरी पर बैट करके हिर निकसुकू का ओधार कर लिया था इसलिए देरी पर साम के समय नहीं बैठा जाता है और अब तो साइद देरी नहीं होती है सेरों में कहां देरी होती है पहले के समय में दहरी होती थी, दहरी समझते होंगे आप लोग, पहले में और अभी में बहुत अंतर है, दिखे आज से बहुत साल पहले देखा जाये तो उस समय उम्र रहती थी, एक हजार वर्स, एक जीरो हट गया, और उसके पहले और देखे तो दोस हजार, एक लाख वर्स तक जीते थे, सत्युक्मन दौपर में पांच-पांच हजार, दोस हजार लाखों तक जीते थे, धीरे-धीरे जीरो हटता गया, हटता गया, हटता गया, सो आगए सो में से भी एक जीरो हटने वाला है कुछ समय बान आज बताएए उम्र कितनी है साथ सटर असी तक चला जाएगा चलिए सो वर्स की उम्र है सो वर्स की उम्र में एक दिन में पंदरा घंटे का दिन होता है 15 कि रत्रु होती है पूरी रात हम सोते हैं कि नहीं सोते हैं तो सौ साल में पचास साल तो सोने में ही निकाल देते हैं पांस साल दस साल बच्छपन खेलने में निकाल देते हैं पांस साल साधी में निकाल देते हैं पूरे हो गए 100 साल वजन करने के लिए तो कोई समय बचाई नहीं अच्छा अंतिम समय में क्या करना चाहिए इंसान की मृत्तु निकट हो तो उस समय इंसान के लिए क्या करना चाहिए भगवान का जाए अच्छा एक बात औरे किसी के घर पर सूतक लग जाए किसी का जनम हो जाए या किसी के घर पर किसी का दियाहांत हो जाए तो कहते हैं कि दस दिन का विसेश सूतक लगता है तीन दिन का तो विसेश रहता ही है और उसमें इंसान की मृत्तु आ जाए उसमें भजन करने ही सकते हैं मंदर जाने ही पाते हैं तो आप बताए उस समें क्या करना चाहिए और कहते हैं कि अंतिम समय में अगर भगवान का नाम का उच्चारण नहीं किया तो मोक्ष मिलने वाला नहीं है क्या करेंगे उस समय मैं तो यह कहता हूँ जिस समय सूतक लगा हो किसी का जनम हो गया हो या किसी का दिहान्त हो गया हो तो उस समय एक ही मंत्र है जिसका हमें जाब करना चाहिए और वह मंत्र गुरु मंत्र बिना गुरु के मोक्ष नहीं मिलता है गुरु मंत्र का जाब करें और देखिए लोग एक कहते कि इश्णान करके भजन करना चाहिए आपने इश्णान निक्या आपकी मरत्तु निकट आ जाए तो आप नाम लेने ही पाएंगे तो मोक्ष कहसे मिलेगा आप इश्णान कर रहे हैं आप या और किसी क्रिया में है उसमें भी मरत्तु आ जाए तो क्या करेंगे इसलिए गुरु मंत्र महा मंत्र बाना गया है गुरुर ब्रम्हा गुरुर विश्णु गुरुर देवो महेश्वरा गुरुर शाचा प्रम्हा स्मै स्री गुरे नमा इसलिए गुरु मंत्र का हमारे लिए जाग करना चाहिए और कव करें जिस देश में जिस भेश में परिवेश में रहो क्या करना है रहकर के राधारमन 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 रहो आप कैसे भी रहे जिस संग में, जिस धंग में, जिस सपसंग में रहो राधा रमण, राधा रमण, राधा रमणी तो हो आप जैसे भी रहे, लेकिन राधा रमण, राधा रमण, राधा रमण, राधा रमण हमें सारणते रहे, कैसे भी रहो और इसलिए दहरी पर हम साम के समय कुछ ना करें साम के समय कोई नया कार भी नहीं करना चाहिए, जैसे की भोजन भी नहीं करना चाहिए नई विध्या का धन भी नहीं करना चाहिए साम के समय उस समय भोजन भी नहीं बनाना चाहिए ना कुछ खाना चाहिए ना कुछ पीना चाहिए उस समय सिर्फ भगवान का वजन करना चाहिए भगवान की आरती करना चाहिए हम साम के समय आरती क्यों करते हैं क्योंकि हमारा जो सूर है वो अस्त होने वाला है अंदकार आने वाला है इसलिए प्रिकास कीजिए दीपक जलाइए जिससे की रात्री में भी हमारे लिए कुछ प्रिकास मिल सके कीमत दीपक की सोने की और मिटी से नहीं की जाती है कि उसकी कीमत और उसको जो देखा जाता है तो रोशनी कौन तेज दे रहा है कीमत उसकी उससे होती है वैसे इंसान की कीमत है इंसान की value वहीं है जहां इंसान प्रकासमान है जहां इंसान के अंदर कुछ जप है, इंसान के अंदर कुछ तपस्या है, इंसान वहीं पर प्रतिष्टित होता है दूसरा बर्दान, ना दन्य में मरू ना मैं रात में साम हो गया, ना अंदर मरू ना मैं बाहर वीच देरी हो गया और मैं ब्रमा के बनाये हुए 12 माहे भी ना मरूं इसलिए हर 3 साल में भग्वान ने एक अलग से 13 माहे बना दिया जिसको हम आप सबी लोग पुर्शृत्तम माहे कहते हैं जिसको लोण का माहे कहा जाता है इस माय में पूजा करने से और एक मेने का बृत करने से बहुत फल पराप्त होता है चार धाम की यात्रा करने का फल पराप्त होता है बारा जोतर लिंग की यात्रा करने का फल पराप्त होता है अठारो पुराणों का चार वेदों का छे सास्त्रों का स्तरवन करने का लाप्राप कोता है पुर्शुत तम्माय में ब्रत करने मात्र से अधरन कसपू कहता है तुम मुझे मार नहीं सकते हो नारायन ना नर से ओन ना नारायन से भी ना मरूं बगवान ने का मेरा रूप देखलो ना तो मैं नर में हूँ ओना मैं नारायन में हूँ रूप दिखा दिया तो योतितं सोभान मेवं नर सिंग रूप हरिणा भक्त प्रहला दर्स्त समन्विताहा आज भगवान बुले तो योतितं सोभने वहा आज भगवान बहुत सोभायमान लग रहे हैं आज भगवान नर और नारायन का रूप लेकर के आये हैं तो कहते हैं सब इसमें दिख रहा है अगर नर्शन भगवान के चहरों को अगर सही से हम देखें सही से दर्शन करें तो इस चहरे में पूरा ब्रह्मान दिख रहा है ना नरह ना नारायने ना अस्तर से मरू ना में सस्तर से भगवान ने ना खुन दिखाये हैं ब्रह्मा की बनाई हुई स्रस्टिश से भी ना मरू भगवान ने कहा मैंने ब्रह्मा को बनाया है ब्रह्मा ने मुझे नहीं बनाया है जड़ से भी ना मरू और चेतन से भी ना मरू जिसकी जड़ हो और चेतन हो उससे भी ना मरू भगवान ने कहा इसलिए मैं तेरे लिए नाखुन से मारने आया हूँ इसकी जड़ भी नहीं है और चेतन भी नहीं है नाखुन काटो तो दर्द नहीं होता है नाखुन काटने हैं तो कहां दर्द होता है और इस नाखुनों की जड़ भी नहीं है यह जड़ और चेतन है जड़ भी नहीं है चेतन भी नहीं है भगवान ने नाखुनों का प्रहार क और अंगे चल करके अब यहां भक्त पहलाद डर गए बहुत डर गए नारज जी लक्षमेजी के पास में पहुंच गए अरे लक्षमेजी अरे लक्षमेजी तुमारे स्वामेजी कहा है कोई पता है मुले नहीं पता दो दिन से गायव है मुले तुमारे स्वामेजी ने बहुत बिक्राल रूप बनाया है दर्सन करके आए लक्षमेजी ने देखा यह रूप तो मैंने पहली बार देखा अब लक्षम जी से कहा कि अपने स्वामी को सांत कीजिए थ्वड़े सांत हो जाएं हाथों में ये रख्त लगा करके दो दिन से विक्रा रुप् बना करके वैठे हैं लक्षम जी ने कहा मैं इनको सांत नहीं कर सकता हूं तो अपने भक्त के द्वारा ही सांत होंगे पहला जी पास में गए तो पहला जी पास में जब गए तो आज नर्शंग भगवान ने किस तरह का प्रेम किया गाय की तरह किस की तरह गाय देखिए गाय अपने बच्चों से कितना प्रेम करती है पता है आपको गाए के जैसा कोई प्रेम अपने बच्चों से दूसरा इंसान कर ही नहीं सकता है बोले गाए अपने बच्चों से इतना प्रेम करती है कि जब बच्चे को जुनम देती है बच्चे में मलमूत्र लगा रहता है तो गाए अपने बच्चे को साप करने के लिए अपनी जोवा से कोई मलमूत्र को चाट लेती है अब बताईए इससे बड़ा और कोई प्रेम कर सकते हैं आज वोही चाटने का काम नरसंग भगवान ने पहलाद को चाटा है अपनी जोवा से देबताओं की आखों में आशू आ गए पहलाद से कहां मांगिये क्या मांगना चाहते हो मांगिये पहलाद ने कहा भगवान आप मुझे देना चाहते हो तो दीजिए आज काल के बच्चे तो अगर किसी का पिता थोड़ा सा अगर अपने बच्चों की पूर्ती नहीं कर पाते हैं तो वो अच्छे अपने मात्पता का भी ध्यान नहीं देते हैं एक बार की बात है कि एक बैश्या थी एक भिया बन में गए बैश्या से संभ हुआ बैश्या ने कहा बोले हम आपके घर पर तो चलेंगे लेकिन आप अपनी मां को घर से बाहर निकाले उस पुत्र ने अपनी मां को घर से बाहर निकाल दिया और बाहर निकाल दिया अम्मा तो भाई कहीं रहने लगी और एक दिन उसकी पत्नी कहती है मैं आप से साधी तफ करूंगी जब आप अपनी मां का दिल निकाल करके ले आओ तब हम तेरे से साधी कर लेंगे और ये पुत्र गया मास के पास में गया मा को मार करके और मा का दिल निकाल करके ले आया और उस इस्तरी से कहा लेजिए मेरे मा का दिल है अब मेरे से साधी कर लो उसने का मैं तेरे से साधी कभी नहीं कर सकती हूँ पुली क्यों नहीं कर सकती हो अरे जिसने तुझे जनम दिया है जब तु उसका नहीं हुआ तो मैं तो दो चार दिन पहले मिली हूँ तु मेरा क्या हाल करेगा यह मैं समझ चुकी हूँ जिसने नो माय तक गर्व में रखा हम उसके नहीं होते हैं अरे जिसने मुझे जनम दिया है हम पहले हम उसकी सेवा करें हम उसकी खुसामन करें फिर हम तीर्थों पर जाएं फिर हम विजनिस करें देखिए पैसा कोई बांद करके नहीं ले जाता है कोई नहीं ले जाता है अरे पत्नी रूठे तो रूठ जाए दसवार रूठ जाए और पत्नी के लिए पती रूठे तो दसवार रूठ जाए पत्नी के लिए सास सुर्ग की पूजा करना चाहिए और पत्नी के लिए अपने मात पता की पूजा करना चाहिए इसमें उनका स्वर्ग ही उनके घर पर है चार धाम ही उसी घर पर है जिस घर में मात्पता की सेवा होती हो और जिस घर में मात्पता की सेवा नहीं है वो एक घर नरक के समान है कुम्भी पाक नरक बले ही तुम संसार की सुवदा ले लो संसार सागरे मंगनम दीना माम करुणा निदे ये संसार सागर है और इस सागर में डूब के सब को जाना है इस संसार में तो बस भाई प्रेम की प्रेम की गंगा वहाते चलो जोत से जोत जलाते चलो और प्रेम की गंगा वहाते चलो प्रेम की गंगा वहाते चलो इसलिए एक संसार में हम प्रेमी रहें धरमातमा रहें दुसरों की शेवा करना चाहिए और भक्त पहलाद में कहा कि भगमान मुझे देना चाहते हो तो आप मुझे एक ही वस्तु दो कि आप मेरे पिताजी के दिए अपने चरड़ों में स्थान दीजिए और कुछ नहीं चाहता हूँ जिस पिताजी ने बच्पन से लेकर के आज जितने बड़े हो चुके हैं पहलाद जनम से लेकर के आज तक इस पहलाद के लिए घरनकशपूर ने हमेशा दुखी दुख दिया है लेकिन यह पित्र देखिए यह पित्र अपने पिताजी के लिए इस्थान मांग रहा है मेरे पिताजी नादान थे, कुछ जानते नहीं थे, उनकी ससंग का जो संग था वो ठीक नहीं था, उनके मित्र थे वो ठीक नहीं थे, इसलिए मेरे पिताजी के लिए माप कर देजिए और अपने चरणों में जगे देजिए, संतान हो तो पहलात की तरह हो, संतान हो तो देना बड़ी बात नहीं है, संसार में संतान आ जाए, संतान को अगर आपने संसकार दे दिया, सुन्दर आचरन दे दिया, तो सब ठीक है, अगर आचरन और संसकार नहीं है, तो सब बेकार है, जब राम ने रावड का वद कर दिया, तो रावड के लिए राम जी ने अपनी गोदी में लिटा लिया बाद में, तो रावड रोने लगा, बोले भगवन, मैं बहुत बड़ा पापी हूँ, लेकिन एक बात आपसे कहते हैं, कि भगवान, मैं आप से हर चीज में बड़ा हूँ, हर चीज में बड़ा हूँ, लेकिन फिर भी मैं हार गया और मेरी विर्त्तु हो गई, बास्तम में बात सकता है कि राम जी से बड़ा है राबड राबड ने कहा सरवर्थम बात हम रुशी की संतान है और आप एक छत्री की संतान हो मैं आप से बड़ा हूँ आप छत्री है मैं ब्रामण हूँ आप से बड़ा हूँ आप का मंदर सोने का रहता है मेरी तो लंका ही सोने की है और मैं तीनों लोकों में सबसे ज़्यादा जानने वाला विद्वान हूँ और मैं ब्रहामन हूँ फिर भी मैं आप से हार गया यह एक कारण था कि मैं आप से हार गया हूँ मुले कौन सा कारण है के हे राम, हे भगवान, आप चर्त्रवान हो, हम चर्त्रहीन हैं, बस हम इसकी वज़े से यहार गए आपका चर्त्रवढ़िया है, और में चर्त्रहीन हो इसलिए अपने संतानों को चर्त्रवान बना करके जाए और जब चर्त्रवान बनते हैं, तो कहते हैं, फिर तो और किसी को दूसरी में फिल में जाने की आवस्चता ही नहीं पड़ती है और आज वक्त पहलाद एक में फिल में गा रहे हैं, क्या? अब किसी माहें फिल में जाने की हमें फुरसते नहीं अब किसी माहें फिल में जाने की हमें फुरसते नहीं इसी में फिल में जाने की हमें फुरसते नहीं दुनिया वालों को मनाने की हमें फुरसते नहीं अब किसी में फिल में जाने की हमें फुरसते नहीं अब किसी में फिल में जाने की हमें फुरसते नहीं आली से वावने भाव से राधार हमने लाव लिक्की जैहो की वाव है आरिवे अब किसी में बिल बेदाने एक दिल था जिसे में मेरा बस गया है सावरा एक दिल था जिसे में मेरा बस गया है सावरा एक दिल था जिसे में मेरा बस गया है सावरा एक दिल था जिसे मेरा बस गया है सावरा और अब कहीं दिल को लगाने को जब ठाकुर की मिल जाएं तो इस संसार से दिल नहीं लगाना चाहिए ठाकुर से लगाना चाहिए अब कहीं दिल को लगाने की हमें पुरसते नहीं अब कहीं दिल को लगाने की हमें पुरसते नहीं दुनिया वालो को मनाने की हमें पुरसते नहीं अब किसी महें दिल को लगाने की हमें पुरसते नहीं अब कहीं महें दिल को लगाने की हमें पुरसते नहीं दुनिया वालो को लगाने की हमें पुरसते नहीं दुनिया लगाने की हमें पुरसते नहीं कर दो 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 कर दो水 radio आडरम् के भी एंगेंने नहीं किसे में विल्हतु नहीं और म्हीं किसी में दूत्तंय जारे ये जो आके हमाई मिल गई है स्वाम से मिल गई है स्वाम से मिल गई है स्वाम से अब कही आके मिलाए अब कही आके मिलाए ये हमे पुर सते में दुनिया बालों को मनाने दुनिया बालों को मनाने कि हमें पुर सते नहीं अब किसी महें फिल में जाने अब कही महें फिल में जाने अब कही महें फिल में जाने कि हमें फिल में जाने अब दूसरी महें फिल में तो नहीं जाएंगे आप लोग जाएंगे करन्याकी में फिल में जाना है कहां जाना है कहां जाना है चोर के वो लड़ा दे रादे दोना हाद उपर किजिए खरीवे किराद है किराद है करते है करते है करते है कर दो जादे, आज चौथा दिन है, मैं क्या बताओं, जादे, क्या बताएं, मैं ब्यास कद्धी पर बैटाओं, सत्त बता रहा हूं, मेरा मन कर रहा है कि अभी खड़े होकर कि जूमने लग जाएं, आप लोग बास्तम्यक ना जाने कैसे भक्त हैं, अरे नाच नहीं सकते हो, तो कम प्रुपने लोग जादे क्वें, अबला। किसी महविल में जाने की हमें फुरसते नहीं अब किसी महविल में जाने की हमें फुरसते नहीं एक सिरता जुके गया वो आपो के दरेखार में एक सर्था जुक गया जो आपके घर्वार में के सर्था जुक गया जो आपके घर्वार में अब कहीं सर को जुकाने कि ही हमें फुर्शत नहीं अब कही सर को जुखाने कि हमे भुर सते नहीं दुनियावालों को मनाने कि हमें भुर सते नहीं अब किसी मैं बिल में जाने की हमें मुर्सते नहीं अब कही मैं मिल में जाने की हमें मुर्सते नहीं बेवपा दुनिया ए हमसे पूछती है क्या हुआ बेवपा दुनिया ए हमसे पूछती है क्या हुआ कहते हैं एक दुनिया इतनी मतलबी है जब तक पैसे जेव में है तो दुनिया साथ में और पैसे नहीं है तो एक दुनिया भी साथ छोड़ देती है दोस्त यार मित्र और सखा और फ्रेंड इस सब पैसे के मतलबी है सुख का साथी सब जगत और दुख का नहीं है कौई दुख का साथी तो सर्फ साइयां है صिर्फ ठाप रहे जब किसी के उपर कुछ बात बिगड़ जाए तो पूछती ही उपर किया हुआ? कैसे हुआ? किसी के घर पर देहां धो जाए एक्षिडेंट से कैसे? तो नीज़ वाले जाते हैं, एक्सिडेंट कैसे हुआ, पूछते हैं न, बताइए, एह आप कैसे गिर गए, अरे उसको तो छोट लगी है, तुम कह रहे हो, कैसे गिर गए? पेवपा दुनिया एह हमसे, पूछती है क्या हमार, और अब किसी को कुछे बताने, की हमें पुरसते नहीं, अब किसी को कुछे बताने, की हमें पुरसते नहीं, दुनिया वालों को मनाने, की हमें पुरसते नहीं, अब किसी में पुरसते नहीं, की हमें पुरसते नहीं, की हमें पुरसते नहीं, जोर से बोलना पड़ेगा और जोर से बोलिए हमारे भाईया लोग तो बहुत देरे-देरे से बोलते हैं साइद दर रहे हैं कि माताओं की संख्या जाना है हमारी कम है डरो मत हम आपके साथ में है जोर से बोलिए अधेर अभी भी कंजूसी है आप लोगों की एक साथ में बोलो जोर से बोलो आईये अंतो गत्वाहा भगवानी की महफिल सुन्दर है तेरी महफिल के दीवाने नसे में तेरी महफिल के दीवाने नसे में नसे में रहते हैं बगवान के जो दीवाने हैं बगवान का जो नसा करते हैं वो बगवान के दीवाने हैं वो हमेसा नसे में ही रहते हैं लोग कहते हैं न हमें पागल ही रहने दो हम पागल ही अच्छे हैं अब कई लोग तो सरम से मंदर ने जाते हैं लोग क्या कहेंगे नहीं बहु है और यह मंदर जा रही है अभी से भक्ता नहीं बन रही है लोग क्या कहेंगे उसको खुटिया पर टांग दो भगवान क्या सोचेंगे इस पर ध्यान देना चाहिए भगवान की नजर हम पर पड़ जाएगी को संसार की नजर की कोई आवशक्ता नहीं है कोई आवशक्ता नहीं है कहते हैं संसार में भगवान की नजर पड़ने चाहिए और फिर यहां पर आंगे चलकर के बंधो आप लोगं को बताया था कि कशप की दो पत्नी थी एक का नाम दिती एक का नाम अदिती था तो दिती से हरन्या चो हरन्य कश्यपू का जनम हुआ था और अदिती के गर्वत में कहते हैं एक बार भगवान का प्रादरवा हुआ लेकिन कहते हैं कि अदिती गर्वती कैसे हुई अदिती के यहां कभी संतान नहीं हुई तो कश्प जिसे पूछा आप कुछ करिए कुछ बताइए कैसे संतान होगी बोले आप पयोब्रत कीजिए जिससे संतान की प्राप्ति हो जाएगी फाल गुनस्य मले पक्षे द्वादस्या याम तिथव। फाल गुनके फाल गुनस्य मले पक्षे फाल गुनके कहते हैं सुक्ल पक्षे से हमारे लिए पयोब्रत करना चाहिए द्वादसी तिथी के दिन फर हर द्वादसी तिथी को यह ब्रत करना चाहिए एक साल तक ब्रत करें ठाकुर जी की किरपा आवश्च वरस्ति है और जब यहाँ पर अधिती ने ब्रत को किया गर्वती हुई अब देखिए और यहाँ पहलाद जी के यहाँ पर पहलाद का विभाय हुआ और कहते हैं पहलाद का विभाय हुआ तो पहलाद के विरोचन हुए और विरोचन के राजा वली हुए और जो वली है महाराज वली भगवान को बहुत भजन करते हैं हर समय भगवान की ही रटना लगाए हुए है और बली चाहते हैं कि हम अश्मे यक्द करें यक्द करना पूजा करना दान करना यह हमारे सनातन धर्म में हैं ऐसा यक्द तो बहुत बड़ी बात है अगर यक्द हमारे लिए दर्सन के लिए भी मिल जाए तो मन की सांता मन की के लिए सांती और हरिश्रणम और हमारे पित्रों के लिए सांती प्राप्त हो जाती है सांती मिले जाती है और एक बात इथार्त सत्त है कि पित्र दोस्त की सांती सिर्फ भागवत कथा से ही होती है स्री मदभाग वतान मुक्ति ही सपता है वाचनम कुरुः सपता है स्रवडम यस्यहा फित्रम मोक्षदायतम मोक्षदायानु यतहा स्री कृष्ण स्चरतम रगुनाधा हम भगवान के चरत्र को स्रुवण करें भागवत कथा है पाप्यों से पाप को है तार दे कि ए अमरे ग्रंथे मुक्तिपंत पंचमबेद निराला पापी से भी बड़ा पापी हो तो यह कथा उसको भी तार देती है तो हम तो इतने जाना बड़े पापी नहीं है कि हमारे मात्पिता को बुझरकों को पित्रों को अरहेंगे शक्शे मन से ठाकुर जी की पूजा कीजिए शचे मन से कथा सुनिए आपके पत्रों का उधार हो जाएगा उधार हो जाएगा करे ये हमारी कुण लिमें कभी पित्र दोस रहता है पित्र दोस और काल सरप्योग दोस एक ही इस्तिती में बनता है आंगे ग्रह राहू के तू घेर ले तो पित्र दोस पीछे को घेर ले तो कहते हैं काल सरप्योग दोस हो जाता है अच्छा एक बात और वापको लोगों को बताते हैं मूल नक्षत्र में जनम बच्चे क्यों लेते हैं इसलिए ले लेते हैं कि किसी के परिवार में आपके परिवार में देहानत हो गया हो हम मुंडन नहीं कराते हैं बालों को नहीं बनमाते हैं तो एक निश्चत है कि आने वाली संतान मूल में जनम लेगे क्यों लेगी क्योंकि जब मूल लगेंगे तू भी आपको मुंडन कराना पड़ेगा तो वही मूल की पूजा सही होती है कि काफिल बच्चों ने लिया होगा तो देख लेना बात सत्य यह है जिसके संतान मूल में आई उसके पता जी ने परिबार में द्यान दुआ होगा बाल नहीं वनवाएंगे तो पित्र दोस हो जाता है और दिखिए पित्र हमारे हातों में सभी तीर थे हमारे हातों में सभी तीर थे देव तीर थे पित्र तीर थे और श्रेम का तीर थे अच्छा एक बात बताई आप देवों को लिए जल चड़ाते हैं तो कैसे चड़ाते हैं ऐसे चड़ाते हैं यह देव तीर्थ है कौन सा तीर्थ है देव अच्छा अपने बच्चों को कभी-कभी हम जल पिलाते हैं हाथ से तो कैसे पिलाते हैं हाथ को ऐसे लगाते हैं तो ए किसका तीर्थ है बच्चों का हम दान करते हैं तो कैसे करते हैं अन्द दान करोगे तो कैसे करोगे ऐसे भरोगो और ऐसे छोड़ोगो दान इसलिए करते हैं कि हमारे संतान सुखी जीवन बतीद करें इसलिए दान करते हैं हम सुखी रहें कि देव तीर्थborg, पत्रों का तीर्थोग और हम यहां से पीते हैं हम जल पिएंगे कोई प्लाएगा दिल तो कैसी पितोह के एसे लगा कि यह मरी स्व correlate हम माज मनी करते हैं तो यहां से करनाची कि इस चंदर के इस थांसे जलब को पीना चाहिए और जब हम पित्रों के लिए पिंडदान करते हैं तो कहां से करते हैं? इस साइड से इसलिए कहते हैं कडागरे वस्ते लक्षमी अपने हाथों की रेखाओं को देख लेना चाहिए क्योंकि इन्ही हाथों में सारे तीर्त है जिसने अपने कर्मों को नहीं देखा उसने कभी तीर्थों का भी दर्शन नहीं किया अपने कर्म प्रधान विस्टूरची कर्म प्रधान है और आज वली अपना कर्म कर रहे हैं यद कर रहे हैं कि अब कई लोग करते हैं क्यों यद करेंगे घी को हवन में डाल देंगे जला देंगे क्या लाव है कौन खाएगा इसको कई लोग करते हैं भगवान नहीं है अगर भगवान पास कुल का हो गया कैसे हो गया हम रात को सोते हैं सुवे जग जाते हैं कि दिन भी बनाया है भगवान ने रात भी बनाई है कि अलग-अलग माहे बना दे हैं कि बारिश के समय वह अशाड आ जाता है बढ़िया बारिश होती है फिर बढ़िया सुन्दर सर्दी आ जाती है फिर गर्मी आ जाती है कि भगवान है तब तो यह सब हो रहा है और आंगे चल करके बली ने यक का उजन बढ़िया कर लिया यक साला बढ़िया बना ली और यक के आचार है महराज सुक्राचार और सुक्राचार को बलाया है देखिए एक वर की बात है कि पहले तो जब बली ने यक का उजन किया सुक्राचार थोड़ा सा रूट गए ब्रिस्वति के पास गए ब्रिस्वति ने कहा कि सरपर्तम गुरू को बलाये आपकी गुरू ही इसे दुको पोड़ कराएंगे यक बढ़िया हो रहा था बढ़िया चल रहा था तो कहते हैं कि अदिती के गर्व से सुन्दर एक वालक ने जनम लिया और वह वालक और कोई नहीं वह वालक हमारे नारायन भगवान बनकर के आये हैं और भगवान बनकर के आये कितना सुन्दर शुरूप है उनका बूले बामन भगवान की जय जय श्री राधे जय जय श्री राधे जय जय श्री राधे बामन आय हैं कैसे हैं कि बामनेना आपो के नौका के आधा जो इन में बस गया तो हो गया भव से पाँ जो इन में बस गया तो हो गया भव से पाँ तो बामन भगवान कैसे हैं बामन उंगली के हैं कैसे हैं बामन उंगली के हैं बामन नेना आपके नौका के आधार भगवान के नेत्र और हमारे नेत्र कैसे हैं किस तरह हैं नौका की तरह हैं आप लोगों ने नौका देख ली होगी नौका किस तरह रहती है प्रारम में पतली रहती है पर बीच में मोटी हो जाती है लाश्ट में पर पतली हो जाती है हमारी आख की तरह ठाकुर्जी के नेत् और हमारे नित्र हैं बामुन नैना आपके नौका के आधार कैसे हैं नौका के आधार नाव की तरह ठाकुर जी के नएन है अच्छा नौका में बैठ करके क्या किया जाता है इस पार से उस पार किया जाता है इसलिए ठाकुर की वह आखों की जो नौका है उस नौका में बैठ जाए और भव से बिड़ा पार हो जाए सागर पार हो जाए कि इतने सुंदर भगवान की नहीं है अच्छा गुरु गुरु तीन प्रकार के होते हैं कितने प्रकार की होते हैं तीन प्रिकार की इन में से सबसे अच्छा गुरू कौन है देखे लकड गुरू फकड गुरू और ग्यानी गुरू तीनों की जो इस्तिती है वो अलग अलग है तीनों को काम है वो अलग अलग है इन में सरवस्रेष्ठ गुरू कौन है यह देखिए अगर गुरु सही है किसी का जगड़ा हो जाए और हम अपने गुरु के पास में जाएं बोले गुरु जी ऐसा ऐसा हो गया कुछ कीजिए और गुरु अगर अधर्मी हैं खराब है गुरुजी कहते हैं लो ये तलवार लो ले जाकर के मर के आओ उसको और एक होते हैं ज्ञानी गुरू अगर उनके पास में भक्त जाए जगडा करकर के गुरुजी गेते हैं बेटा सब ठीक हो जाएगा ओम सांती ओम सांती बैठ जाएगा समझते हैं कि अभी रक्त बहुत गरम हो चुका है थंडा हो जाएगा तो ऑटोमेटिक जगडा छोड़ देगा एक होते हैं फक्कड गुरु शिसको आसा ही देते रहते हैं बोले आज नहीं कल सिकाएंगे कल नहीं परसों सिकाएंगे और एक गुरु होते हैं लकड गुरु इस सर्वस्रेष्ट होते हैं बोले कैसे बोले एक गुरु है लकड़ी की तरह है जैसे लकड़ी नौका जो लकड़ी की नौका रहती है और इस नौका में बैठते हैं यात्री इस पार से उस पार हो जाते हैं बैसे ही गुरु भी करत सब्सक्राइब आधान के लिए इस पार से अपनी सरीर ρूपी नुब्स करें अपनि बुधी नुब्स नौकां पॉलकर लिखे लेकिन वगुरू स्वशिर sollन करते हैं कि मैंने काफे गुरूं को देखा है अपने विध्यारतियों को पढ़ाते हैं कोई विध्यारती डियम हो गया कोई आई एस हो गया कोई डॉक्तर हो गया कोई इंजीनियर हो गया लेकिन गुरुजी वही पांच जार की नौकरी आज कर रहे हैं और विध्यारतियों को पढ़ा काटती है लकडी को लकडी ही काटती है एक बार आपस में ये अगन ब्रक्ष से आंदने कुलाडी मुझे क्यों काट रही ये सोत कुलाडी और भाएया मैं क्या करूं आपकी जो लकडी है नहीं भी मेरे अंदर डली हुई है अब वो जब उठेगी तो मुझे तो काटना पड़ेगा इसलिए हम अपने परिवार को पहले एक करें समाच को एक करें हम अपनी कालोनी को एक करेंगे तो साइद आपस में कोई किसे को नहीं काटेगा सब भाई बहन बन जाएंगे आप सब को एक होना चाहिए तो भगवान कैसे है भगवान के नहीं कैसे नौका की तरह जोर से बोलना पड़ेगा और जोर से गुलिए और तो भगवान है नौका की तरह अब बामन भगवान ने जब जिनम लिया तो कहते हैं बढ़िया एक कमंडल ले लियो एक छत्री ले ली और बढ़िया आसन ले ली कुसा की और बढ़िया लमोट धारण किये हुए हैं बहुत बड़ बड़े नेत रहें ठाकुर जी के बहुत सुन्दर लग रहे हैं खडाओं को पहन करके और बली की यग्जिसाला के लिए प्रस्थान कर रहे हैं और हमारे बामन भगवान देरे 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 चल करके बली की यगवसाला के समीप आ जाते हैं और जब यगवसाला के शमीप आये अब जब पास में आये अब बली ने देखा अरे अरे 아니고 देखिए कितना सुन्दर ब्रहामण है यक साला के पाश में ब्रहामण खड़ा हुआ है सुक्राचार ने कहा आरे बैट जाओ पुजा में बैट वह हमल कीजिए ब्रहामण तो आती रहेंगा ऐसे बली ने कहा वोले नहीं मेरे यक में अगर कोई ब्रहामण आ जाए तो मेरा सौ भाग है क्यों ब्रहामण जो दिख रहा आए यह ब्रहामण मैं एक कनया है छल ले जाहेगा तुम्हें बली ने कहा अगर भगवान आए है बन करके तो मेरे से वड़ा कोई सौभाग साली नहीं है कि आज भगवान हमारे धर्वार में आए हैं बली से रहा नहीं गया यक साला हमसे बाहर न बामन भगवान नहीं बोले मुहें बंद है अरे बोलिये देता क्यों नहीं बोल रहे हैं कुछ चाहिए बामन ने सिरह लाया नहीं चाहिए अरे भोजंद करना है नहीं करना है यग्ड में समलित होना है नहीं होना है विवहाए करना है नहीं करना है अरे क्या करना है कुछ तो बोलिये ब्राम मध्देता बली परेशान हो गया सुकराचान दौडते हुए आए अरे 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 आप क्या कर रहें लुट जाओगे लुट जाओगे वली यह कहना है गुरुजी मैंने आपके जैसा मैंने गुरु नहीं देखा गुरु तो यह कहते हैं दान करो पुन करो और तुम मुझे दान करने से रोक रहे हो अरे ब्रहामन आया है, मांगे, मैं आज देना चाहता हूँ और बामन भगवन कुछ बोल ली रहे हैं अन्तिम में कहा, बले महराज, ये राजा वली भक्त पहलात की वनसज बार बार प्रणाम करते हैं बताईए क्या चाहिए, कुछ मांगना चाहते हो, कुछ लेना चाहते हो, तो बोलिए बामन भगवान ने कहा, बोले ठीक है तो, दीजिए, दो गए, बोले हाँ कहेंगे, बोले संकलब करो अगर कोई एक आएक के संकलब करो, तो थोड़ा सतर्क हो जाना चाहिए कि आखिर संकलप क्या है बोले संकलप कीजिए और जैसे आए और इसके बाद फिर कथा को सुनेंगे आए जो कोई भी पूजा करना चायते हैं मारी माता वहन भाई आए एक वजन के माद्यम से बामन भगवान का पूजन करते हैं बामन भगवान की पूजा करने से अभी मैं आपको वताऊंगा तीन पेर धर्ती दान करने का फल प्राप्त होता है और मैं चाहता हूँ कि दिख्षिजी से अब दिख्षिजी तो भाई बड़े बहुत सरल हैं मेरे से आकर के जो मिलते हैं तो कहते हैं माराजी बगवान की किरपा बहुत हो चुकी है और ऐसे हमारी मिल के उपर किरपा वनी रहे बोले लोग बस साथ देते रहें तो आने वाले समय में बहुत विसाल कथा करवाएंगे माराजी एक सपना है मैंने का वो सपना भी आपका साकार होगा और आप समस्त लोग उनका सयोग भी करेंगे और जोर से बुले राधे राधे जोर से बुले राधे राधे जोगन भे से बनाया जोगन भे से बनाया जोगन भे से बनाया सवरिया तेरे लिये तेरे लिये जोगन भे से बनाया सवरिया तेरे लिये तेरे लिए जोगन वे इसे बनाया समरिया तेरे लिए जोगन वे इसे बनाया समरिया तेरे लिए जोगन वे इसे बनाया और देखे, अभी माता हैं, बैटी रहें, इप आमन भगवान को आपके पास मही पहुचाएंगे तो नहाद उड़ाएं, भगवान सबे के पास मही आईएं, हरीबो! हरीबो! स्री रादे, अमरी जोगनी माता हैं, आईसे नहीं, जोगनी आँएं, तो नहाद उड़ाओ, और मस्ती में हरीबो! श्री रादे, अस्ती में जुमते होई प्रवगे आप देरे लिए तेरे लिए जोगजवे से बना आ तोड लिया मिन जग से ना आ ता तेरे सिवा कोई नजर ना आ ता तेरे सिवा कोई नजर ना ता तेरे सिवा कोई नजर ना ता तू दिल बीच समाया तू दिल बीच समाया मेरे तेरे लिए तेरे लिए दोगज़े में से बना आ आदिया, तेरे दिये, तेरे दिये, दोगजी प्रिया हे, तरीवो, ताली सेवो, तरीवो, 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 तरीवो विरे दिये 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 दोग निवेस बनाया सब्रिया तिरे लिले, तिरे लिले, लोग निवे सिभार क्या? साविरी सूरत दिले में समाए साविरी सूरत दिले में समाए तो कि कहें मुझे बाविरी आए साविरी सूरत दिले में समाई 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 लोग कहे मुझे माविरी आई तुने एसा रूप दिखाया तुने ऐसा डोप दिखागा, ऐसा डोप दिखागा, सबरिया तेरे लिए, तेरे लिए, जो गंडी डोप बनाया सबरिया, तेरे लिए, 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 पस्ती में ओूम पहुले देखो रादे, आज भगुमान आने वाले, कुछी समय बचायता है से नहीं इदना लुड़ायें, सभी केहां सुपरोने चे हरीवो आजा हुआ उतना लुड़ायें, सभी केहां सुपरोने चे हर दूपरोने। पर्दा लगता है वह क्यों लगता कुलता है कि कोई नजर ना मिला ले क्योंकि वाक्य बीखारी के नेन प्रेमी और जो ने रमिला ले दे हैं तो भगवान हुनी के ही हो जाते हैं छुछाद। इलो तुन हान उड़ा करके तुने आपका दिल वागो किस किस ने चुराया है भगवान ने चुराया है कि नी चुराया है इमांदारी हाथ से हाँ हाथ उड़ा ये उपर इमांदारी से भगवान ने चुराया है दिल तो दून हाथ उपर कीजिये तुने तुने ऐसा दिल को चुराया तुने एसा दिली को चुडाया तुने एसा दिल को चुडाया सवरिया तेरे लिये, तेरे लिये जो गंडी में इसे बनाया सवरिया तेरे लिये, तेरे लिये जो गंडी में इसे बनाया तेरे लिये कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जो गटे में इसे बनाया जय जय स्री रा ओरे जय जय स्री रा जय जय स्री रान जोर से बोलना ठुड़ेगा और जोर से बोलिए आज यहाँ पर बली ने भी जोगन का भेश बनाया है और जब ऐसा भेश बनाते हैं तो कहते हैं भगवान भी तुरंत दर्शन देने के लिए आ जाते हैं और आज यहां पर बामन के दर्वार पर भगवान आये है और संक्लब का कहा चोके पुराओं माती रंगाओं आजे मोरे पिया धर आवे के आजे मोरे पिया घर आवे के खबरे सुनाओं जो आज कुसिरे मनाओं जो आजे मोरे पिया घर आवे के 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 आवे क थेले, थेले, सकेले, सके जब कोई हमारे दर्वार पर आजाए, नगर में आजाएं, तो हमारे लिए सुन्दर चौक पुराना चाहिए रंगोली हमारे लिए बैसे डेली दिन दर्वाजे के सामने हमारे लिए रंगोली पारना चाहिए, रंगोली बनाना चाहिए, ना जाने किस भेश में, कब आजाएं भगवान, कोई पता नहीं है एक बार की बात है, एक सेट जी के यहां पर एक भिकारी आया तो सेट जी तो घर पर थे नहीं सेठाने जी गर पर थी और उस भिकारी नहीं जहिए कहा है माता जी मेरे पास में कपड़े नहीं है मुझे कपड़े दान दे दो अंदर से वह हितानी जी कहीं कपड़ों को तो लाई है पैंट और सरट लाई है सरट में से सारे वटन निकाल लिए और पैंट में जो हुक था वो निकाल लिया और दान दे दिये हैं हाँ माताएं ऐसा ही दान करती हैं बटनों को निकालेंगे हुक को निकालेंगे और क्या कहती है ए मेरे सेड़ जी का बहुत खास सूट था इसलिए लेकिन तुमको दे रहे हैं पहन लेना बटन है नहीं हुक ह नहीं अदान कर रही है और विकारी तो विकारी है और उस उन कपड़ों को ले जाकर के एक दिन पहन लिया दो पांच-दस दिन बाद और एक मंदर में जाकर के बैठ गया अधिक्षा को मांगने के लिए और एक दिन की वात है कि वही सेड़ जी अपने रिस्तेदारों के साथ में मंदर गए चोंब दर्शन किया बापस ने आय तो उन विकारी ओं को दान कर रहे थे और पुट जी की नजर उसी विकारी पर पड़ जाती है जिस विकारी लगता है, तुम्हारा ससुर लगता है, तुम्हारा जमाई लगता है, तुम्हारा साला लगता है, तुम्हारा भाई लगता है, तुम्हारा कौन लगता है, बोले लगता नहीं है, फिर कैसे तुम्हारा हुआ, बोल रहे हो, एक पांच में नम्मर का विकारी हमारा है, बोले ह है उसे हैं उसने जो कपड़ु पैहन रके है कि वह मेरे है इसलिए वह भीकारी मेरा है है एक ह translates कहता है अरे मूर्क जय तुझक पड़ों को देकर के भेकारी को अपना बना सकता है तो कुछ भगवाण को दे दे और भगवाण को भी अपना बना ले कि कि गुपन्द की याधा जाए को वस्तुछ कभी भगवान को समर्पित किये है ऐसे भी वस्तुर पसकी होने चाहिए आ जो अम ठाकरूर को दे थाकर के पास में हमारा कुछ नकुछ जरूर होना चाहिए हमारे पास में तो बहुत है ठाकर का दियौत खिला हुआ है तेरा सुक्रिया है ना मिलती दी हुई दात तेरी ना मिलती दी हुई दात तेरी हमें भगवान का सुक्रियादा भी करना चाहिए कहे ठाकुर तुमने अच्छे परिवार में मुझे जनम दिया सब कुछ अच्छा दिया है सरीर अच्छा दिया है बच्चे अच्छे दिये हैं अरे किसी को पतनी अगर अच्छी मिल जाए तो समझ जाना सबसे बड़ी करपा भगवान की यहीं पर है क्योंकि इस्त्री स्वरक बनाती है इस्त्री नरक बना देती है अगर घर की इस्त्री घर की बहू घर की बैठी ठीक है तो कहते हैं नरक को भी स्वरक बना देगी अग घर में कभी वरकत महीं हो सकती है क्योंकि आपकी इस्तरी आपकी घर की इस्तरी ठीक नहीं है घर में बढ़िया भोग लगने और जब बली से बामन ने कहा संकलब करो क्यों देरी कर रहे हो भूल गए बली ने कहा संकलब को हम कर देंगे उसी के लिए हूँ अब सुक्राचार ने सोचा कि मेरा सिस्तर लुट रहा है ऐसा कोई गुरू नहीं है कि अपने सिस्तर को आँखों देखे लूटते देख ले कोई गुरू नहीं चाहता कि मेरा सिस्तर लुट जाए सबी गुरु चाहते मेरा सिस्स ठीक रहे और जब सिस्स ठीक रहेगा तो गुरु जी ठीक रहेंगे और संकलब करने के लिए कहते हैं जो कमंडल होता है जो जैसे गंगा सागर रहता है गंगा सागर से जल को लेने लेने के लिए तयार हुए वली तो सुक्राचार ने क्या किया छोटा से रूप बनाया और गंगा सागर के कमंडल के उस छित्र में बैठ गए जल नहीं आ रहा था बली ने बहुत किया पूरा उपर से टेडा कर दिया जल नहीं आ या जब तक दर्ब धक्षना और जल नहीं होगा तो संकलब कैसे होगा वली भी सोच रहे हैं जलनी आ रहा है बामन्य का चिंता मत करो वली संकलब हो जाएगा मेरे पास में उपाय है कुछ की आसन्थी उसमें से एक शीक निकाली और उस छिद्र में गिंगा सागर के डाल दी तो कहते हैं यह सुक्राचार की एक पूट गई सुक्राचार बाहर आये निकल करके और यह आँख फूट गई कहते हैं सुक्राचार की दोनों आँख क्यों नहीं फूटी एक क्यों फूट गई अरे एक आँख इसलिए फूटी और एक इसलिए नहीं फूटी कि एक आँख से तो कहते हैं सुक्राचार जी यग करा रहे थी तो अच्छा काम था और दूसरी आँख से इनका सिस्त दान कर रहा था तो दान करने से यह बंचित कर रहा था यह रोक रहे थे इसलिए अधर्मी की जो आँख थी वह भूट गई और धर्मी की धर्मात्मा की जो आँख है वह बच गई सुक्राचार की और जो कोई दान करें तो रोकना नहीं चाहिए पचास का क्यों दे रहे हो दस का दे दो कई लोगों को मैंने देखा है माताएं तो इतनी होस्यार होती है अगर किसी के पति हजार रोपे निकाल रहे हो अरे रहने दो मंदर में तो आए हैं दस से कम चल जाएगा लेकिन कई माताएं अपना दिल खोल देती हैं भगवान के परती सब एक से हैं सब लोग भगवान के परती अपना दिल खोलते हैं इसलिए सुपकराचार जी भरबाद में बैठ गए बढ़िया जल लेकर के संकलब किया अब संकलब के लिए मांग लीजी ए क्या चाहिए बावन ने कहा वुले बस एक ही ची चाहिए वो ले तीन पैर धरती चाहिए तो कोई धाम में अगर मंदर बन रहा हो गौसाला का निर्मान हो रहा हो तो तीन पैर जितनी धरती होती है उसका दान करना चाहिए पैसा देना चाहिए इसलिए तीन पैर धरती दान करना आवस्थ है बहुत आवश्चक है एक ब्रक्ष लगाना आवश्चक है अब तीन पैर का संगलब हो गया अब पहले पैर में बामन भगवान ने क्या किया उपर के सभी लोगों को नाप लिया वहर लोग स्वर लोग महर लोग जनो लोग तपो लोग सत्त लोग का नाम दो भागे और दूसरे पैर में नीचे के लोग नाप लिये अतल बितल सतल तलातल रसातल महातल पाताल लोकानम परिभागे दूद दो पैर में पूरा सब कुछ नाप लिया अब बली के पास में आए ब्राट सुरूप बनाया था बगवान ने बहुत ब्राट सुरूप बनाया था और वली से कहा राजन आप तो कह रहे थे और पैर मांगो दो पैर में पूरा सब कुछ ना पलिया तीसरा पैर कहां रखो बचन बद्ध हो तीसरा पैर रख बताए कहां रख रहें वले ने कहा महाराज ये बताए कि धन बड़ा होता है कि धन का मालिक बड़ा होता है वले मालिक बड़ा होता है वले आपने मेरा धन ले लिया मैं उसका मालिक था कि तीसरा पैर हमारे उपर रख दीजिए भगवान ने तीसरा पैर उपर इसपर्स कराया है और कहते हैं आज य लगवान ने कहा चलो वली अब मेरे से मांगो क्या मांगना चाहते हो फाकुर मिल जाएं जो किसी को भगवान दर्सन दे दे तो भगवान से संसार की वस्तूमत मांगना प्यारे ठाकुर मिल जाएं तो ठाकुर को ठाकुर से ही मांग लेना चाहिए और कोई दूसरी वस्तू नहीं मांगना चाहिए ठाकुर को ठाकुर से ही मांगो वली ने कहां भगवान देना चाहते तो वस एक ही मुझे वर्दान दे दो कि आपका दर्सन हमेसा होता रहे मुझे हमेसा अब वो दर्सन तो कैसे होगा भगवान को द्वारपाल बना लिया भगवान बॉच्मेन बन गए गेट पर खड़े हैं अब तो राजा वली दर्सन करत तलबानता बारबार कुमझे अंदर कंभी बाहर कुभी अंदर कंभी बाहर लक्षामीजी के पास नारेजी नहीं कgoing कहा है तुम्हारे नारेन जी बोले हमें नहीं है पता से आज दिखी ये बली धन्हां संसार की मालकिन का पती संसार की मालकिन है लक्षमी जी और लक्षमी जी का पती आज नौकरी कर कर रहा है और वो भी द्वारपाल कीalten का रहा है वाष्मेन की नौकरी कर रहा है लक्षमी जी के फास नारद जी गहे औरे तुम एャरे पती तुम संसार की मालकिन बनी हो और तुमारे पती छोटीशी नौकरी कर रहे है है मैंने संसार में भी बहुत देखा है कई लोगों के यहां देखा है कई मैंने माताओं को देखा है कई स्त्रीकों को देखा कि अपने पती से बरपन मगरा साप करवाती हैं जाडू लगा लगवाती हैं पत्नी है नौकरी कर रही है और पती कम कमाते हैं तो पत्नी ने अपना प आती भले ही एक रुपे नहीं कमाता हो चलो ठीक है आप पैसा कमारे हैं तो ए तो नहीं कि धर्म को ही आप नश्ट कर दें धर्मों रक्षती रक्षताहा धर्म करेंगे आप धर्म की रक्षा करेंगे तो धर्म आपकी रक्षा करेंगा इसलिए पती के लिए अपना परमिस्व माने कैसा भी हो अच्छा माना इस संसार में भी बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं जो अपने पती से प्रेम करते हैं जीवन साथी है जीवन साति तो एख रहता है जिसके उंगली को पकड़ करके हमें संसार से भव्ग सागर पार करना है है पतनी कहीं नहीं जाये पतनी मंदर भी ना जाये पतनी पूझा भी ना करे पतनी जाप ना करे पत्नी इश्नान भी ना करे तो कछू बात ना है पत्नी तो सरफ अपने पती के चरण को इस पर सकर ले सब तीर्थों का फल मिल जाता है कि एक वाद बताएं कि आज से लगबग पचास साल पहले या सौ साल पहले इस्त्रियों को दीक्षा नहीं दी जाती थी और इस्त्री को दीक्षा लेने का कोई अधिकार नहीं है कोई अधिकार नहीं है और कहीं दीक्षा नहीं लिए कोई बता दे प्रणों में इस्त्री ने दीक्षा लिए गुरु दीक्षा का अर्थ क्या है गुरु दिक्षा में यग्व पवित पहनाया जाता है और इस्त्री के लिए देवी के लिए यग्व पवित पहनने कादिकार नहीं है तो गुरु दिक्षा लेने कादिकार कहां से हो जाएगा हमारे देवता और देवियों में देवी के लिए कभी यग्व पवित नहीं पहनाते हैं गुरु दिक्षा में यग्व पवित पहनना पड़ता है क्योंकि इस्त्री के लिए दिक्षा इसले नहीं लेना चाहिए क्योंकि उसके पती को दिक्षा लेनी चाहिए जब पती का विभाय नहीं होता है तो तीन लर्का यग्गू पभीत पहनता है और विभाय हो जाता है तो छेलर हो जाते हैं तीन उसके हैं और तीन उसकी पत्नी के हैं इसलिए विभाय के बाद में पुरुस छेलर का यग्गू पभीत पहनता है इसलिए पती को दिख्षा लेनी चाहिए पत्नी को नहीं लेनी चाहिए क्योंकि पत्नी का सब कुछ उसका पती है पती ने ले लिया तो पत्नी का उध्धार हो गया अब लेकिन कल्यूग है भाई चलो ठीक है अरे दिख्षा लो तो सभी खब से कम भगवान का भजन तो होगा इसलिए अब दिख्षा लेने लगे हैं मैंने आपको एक दिन और बताया था कि हमारे सनातन धर में इस्त्री सूद्र दुजबंधू नाम त्रिय सुर्तीना गोच रहा मैं एक चीज का बहुत जाना बरोद करता हूं मेरा अगर कोई सिस्स है मेरे से कहेगा महाराज जी आप इस डेट में फ्री नहीं है तो क्या मैं एक लड़की की कथा करवालू मैं एक कहता हूं अगर लड़की की कथा कराओगे तो मेरा नाम भूल जाना मैं कभी तुम्हें याद नहीं करूँगा महाराज आप तो इस्तुरी का ब्रोग करते हो मैंने का मैं इस्तुरी का सम्मान करता हूँ मैं ब्रोग नहीं करता हूँ मैं पाप नहीं करने दूँगा क्योंकि इस्तुरी मासिक धर्म से होती है और अगर इस्तुरी मंच पर बैठेगी बेट बहुत दिन पहले फाइनल हो जाती है कई इस्त्री, कई महलाएं, कई लड़की मासर धर्म होकर के भी मंच पर बैठ करके कथा सुनाती है बताइए पैसे के चक्कर में ये कितना बड़ा पाप है कितना बड़ा पाप है इसको रोकना होगा लेकिन कल्योग है बस आँख सिख जाए, लोग देख ले बस ठीक हो गया ये नहीं होना चाहिए धर्म की रक्षा करना है अब कल्योग है, कल्योग तो बढ़ना ही है कल्योग काबित पता क्या है, कैसा कल्योग आना है कल्योग पता है, कैसे आएगा आने वाला समय कैसा होगा भाई भाई को मार देंगे जान से और आने वाले समय में मनुष्ट की बुद्धी पसु की तरह हो जाएगी पसु खराब नहीं है लेकिन पसु की यूनी खराब है आने वाला समय पसु की तरह पुरुष अपना जीवन जीएगा आप लोगों ने देखा होगा पसु में एक मा से दो बच्चे जनम ले देते हैं तो आने वाले समय में उनमें रिस्ता नहीं रहता है रिष्टा नहीं रहता है उनमें तो आने वाला समय भी पुरस भी ऐसा ही कर लेगा और हो गया है मैंने ऐसे से लोगों को देखा है सगे मौसी के लड़के ने सगी मौसी की लड़की से साधी कर ली सगे चाचाने सगी भती से साधी चर ले सगे मामा नेस अधिशन से साधी कर ली इतक्या हो रहा है को रिस्टाइश नहीं रहा कि क्याए इह इन मनुस्थ की सोच बिगड़ती जा रही है कोई होसी नहीं है कि हमें क्या कैसे रहना है क्या करना है हम अपने जीवनों को सुधा रहे हैं हम अपने बच्चों को सुधा रहे हम अपने सनातन धर्म की रक्षा को करें जब हमारा धर्म ही नहीं रहेगा तो हम कहां रहेंगे त कि दर्म की रख्षा करना है अब यह लक्षमी जी से कहा जोर से बोलिये राधे राधे और जोर से बोलिये आज रात्री के बारा वज्टक अथा होगी कि किटने वूजी तक होगी कि कि त क्यों कि रात्री कि बारा वजे कनियां का जुनम हुआ था तो कौन-कौन चाहता है कि बारा वजे तक कद्धा चले कोई उठेगा तो नहीं सही में चलो देखते हैं जोर से बोलिए कि तो यहां पर और यहां पर लक्ष्मी जी गई है अब लक्ष्मी जी ने कहा मेरे पती नौकरी कर रहे हैं और मैं संसार की मालकी नूँ यह मुझे बिलकुल अच्छा नहीं लग रहा है लक्ष्मी जी बहन बन करके गई है और आज वही रक्षा बंधन का दिन है अब बहन बन करके गई तो अब देखिए आजकाल की बहन भी अच्छी है डिब्बा एक लोका होना चाहिए मिठाई धाई सुग्राम होनी चाहिए दिखना चाहिए मिठाई तो एक ही खाएंगे भाई और रक्षा बंधन बान करके पर तो बनारस की साड़ी चाहिए चनरी की साड़ी चाहिए फिर तुम मान बहुत लंबी हो दिये तो वही रक्षा बंदन लेकर के लक्षमी जी गई है और लक्षमी जी गई राजा वली के पास में वले भीया मैं तुम्हारी बहन हूं आज अच्छा दिन है आओ रक्षा सूत्र बांद देते हैं एन वध्धो बली राजा दान विंद्रो महावला तेनत वाम प्रतिबंद नाम है रक्षे माचला माचला हा रक्षा सूत्र को जैसे ही बांदा भीया ने गहां वली ने मांगे वहन क्या चाहिए कि मुले भाया देंगे आप मुझे हाम फिल्टो देंगे बताये क्या सब्सक्राइब करेंगे बली समझ गये है यह कोई साधर निस्क्री नहीं है यह कोई साधर बहन नहीं है समझ चुके हैं सोच रहे हैं अगर संसार की वहन है तो जो मांगेगी वो मैं इसको दूँगा और अगर यह संसार की मालकिन है तो ये मेरे से आज मेरा सब कुछ सब ले ले और आपस में सोच रहा है मंदर ये अंदर आज मेरे से बड़ा कोई धन नहीं है मेरे से बड़ा कोई भी भक्त नहीं है आज भगवान की किरपा मेरे उपर कितनी है कि आज भगवान की किरपा ने मुझे कितना बड़ा भक्त बना दिया है कि मैं हर समय भगवान की सेवा कर रहा हूँ क्योंकि जब तक भगवान की किरपा नहीं होती तो मैं कुछ नहीं कर पाता आज मेरा सौभाग है कि संसार की मालकिन आज मेरे से कुछ मांग रही है मांग ये वहन बोले आपका जो द्वारपाल है बस वो दे दो और मैं कुछ नहीं चाहती हूँ बली समझ गए ये तो लक्षमी जी है और नाराइन को बुलाया आजाए आज से आपकी नौकरी पूरी हो गई आप रेटार्ड हो चुके हैं और आपको रेटार्ड में ये जो फंड है और आपको आपकी पतनी फंड रूपी आपको पकड़ा देते हैं ये ही लक्षमी है मेरे पास में फंड में और कुछ नहीं है यही लीजिये भगवान ने कहा ठीक है और भगवान अपने धाम को गए है वली ने फिर बढ़िया और यग किये दान किया पुन किया अन्तो कत्वाया पर बताते हैं कि संत सरोमनी सुग्देव से परक्ष की प्रश्ण करते हैं धर्म किम सरडंबर जहा धर्म क्या है और पाप का बाप कौन है पाप का बाप कौन है पता है किसी को कि पाप का बाप कौन है पाप का बाप है बंधो एक बार क्या हुआ एक महराज थे बहुत अच्छे ते कर्मकांडी थे सबस्चा था उनका एक दिन की वात है कि ब्रतम्चानी वृत्यम्मह इति ब्राम्मनम्ह ब्राम्मन हैं बहुत अच्छे हैं कर्मणा वलिष्ठा कर्मणों गति ही बलिष्ठा करवणों गती देवेकंतुम चमा साध्या त्यच संसार बंधनात इस संसार में सर्व स्रेष्ट हैं बंधनात हैं बंधन में बने हुए हैं जो बंधन में बंध जाए वो इंसान ठीक नहीं है बंधन तो हो तो सुर्व ठाकुर का हो बंधन तो हो तो पूजा का हो बंधन हो तो आरति का हो कि सुए साम हमें भगवान की पूजा करना ही है और तो पंडिजी थे वो कथा कर रहे थे एक दिन उनसे automat पुछा महाराज ये बताईए पाप का बाप कौन है महाराज जी ने कहा मुझे नहीं पता और जिस सिस्टरी ने पूचा वो एक वैस्या थी महाराज बताईए पाप का बाप क्या है महाराज ने कहा मुझे नहीं पता तो बोले महाराज जी लीजिए ए पांसो का नोट प्रणाम करते हूं कल आप मेरे घर पर आना आप पंड़ जी घर पर पहुंच गए उस इस्त्री ने फिर एक गांधी जी दिये अच्छा ये पता ही महाराज सब ठीक है भुले हाँ सब ठीक है क्या खाएंगे जो खलाओगी वो खालेंगे एक फर नोट दिया बड़ी अथाली लग गई पुले क्या बनाएं कच्छा या पक्का जो आपकी इक्षा हो वो बनालेजिए कच्छा वो जन बनाया थाली लग करके आई महाराज इसको पालीजिए और महाराज जैसे ही पाने के लिए तयार हुए उस इस्त्री ने महाराज के गाल में एक तमाचा जड़ दिया बोले महराज पाप का बाप है तृष्णा पाप का बाप है लालच जिसने लालच किया है वही पाप का बाप है कि तुम पैसे के चक्कर में एक बेस्या के घर भोजन करने चले आए इससे बड़ा और कोई बाप हो सकता है क्या अब नहीं पूचा कौन हो भोजन कैसे बनाया है नहाया है कि नहीँ नहाया थाकुर्ची की पूजा होती है के नहीं होती है जिसके अंदर तरृष्णा आगई जिसके अंदर लालच आ गया और जो लालच लालची होते हैं अपने आपको बड़ाव बनाने के लिए जो सच्चे लोगों को धोगा देते हैं तो कहते हैं उनकी हाय उनको लग जाती है वो कोभी अच्छे से सुख में अपने घर में नहीं रह पाते हैं तो यह है जो आप लोगों ने दुरुग जी की कथा सुनी ती दुरुग जी का विभाय सुख मारकी करन्या ब्रहमी के सात में हुआ था और धुरुग जी के दो पुत्रुदे कल्प और बतसर आंगे चल करके इनके यहां अंग हुए अंग के यहां बैन हुए बैन के लिए मंथन किया गया बैन के लिए कहते हैं मचली ने निगल लिया था तो मचली एक महराज राजा के घर पर पहुंसती है तो कहते हैं बैन का मंथन किया गया बैन से फिर कहते हैं प्रतु महराज हुए है प्रतु महराज ने अश्मे यक किये है इंद्र घवडाने लगे और जब घवडाने लगे तो भगमान से कहा भगमान आप दरसन दो दो नही तो हमारी पद्वी चली जाएगे और भगवान ने दर्सन दिया प्रतु महाराज से कहा मांगिये क्या मांगना चाहते हो प्रतु महाराज ने कहा भगवान मुझे आप देना चाहते हो तुम मुझे दस हजार कान दे दो कितने कान दस हजार कान दे दो बोले दसजार कान का क्या करोगे संसार में तो लोग दो कानों से परिसान है तुम दसजार कान वांग रहे हों बोले जिसके पास में दो कान है बोले सेंचुरी मील में कता हो रही है कई लोग अपने अपने फ्लेट में रह रहे हैं और किसी किसी के तो कान को ले खराब हो चुके हैं मुले कहां से कहां ये कथा चालू हो गई कहां से महाराज आ गए एक माय हो गया अभी तक ये साउंड बंद नहीं हो रहा है बहुत परेसान है बच्चे पढ़ नहीं रहे हैं अरे चाहे साउंड बंद कर दो चाहे कुछ कर दो जिसको नहीं पढ़ना है तो नहीं पढ़ना हो जिसको पढ़ना है तो लाइड भी नहीं है फिर भी पढ़ लेते हैं कि एक तो पहाना है अरे कथा से बढ़कर क्या है भगमान को प्राप्त करने के लिए पढ़ने की आवा सकता नहीं है कि सोर हो रहा है क्या हो रहा है जिसको पढ़ना है तो चाहिए सा सोर होता रहे सब पढ़ लेते हाँ जम मानेंगे हम कि घर में कोई बाती नहीं करेगा टीवी चलीगी लडाई भी होगी घगढा भी होगा घुमने भी जाएंगे यूट्यूब भी चलाएंगे मुवाल भी चलाएंगे इससे पढ़ाई नहीं रोखे कि कथा से पढ़ाई रोख जाएगे कथा हो रही है कि इन लोगों की सोच है महाराज दो कानों से परिशान हो जाते हैं परतु महाराज ने दस हजार कान मांगे बोले क्या करोगे इन कानों का बोले भगवान जहां जहां आपकी कथा होगी वहां वहां एक एक कान भेज दूगा और आपकी कथा सुनता रहूँगा संता रहोंगा इतना भारतवर्स है है कि 10,000 कता तो होती होगी संसार में कि सुनेंगे आपकी कथा को ठोछु, भगवान की प्राप्ति होई आज प्रक्ष जी नहीं पूछा कि संसार में कौन किसका है कौन किसका नहीं है तो परक्ष जी नहीं है तो कहते हैं प्रक्ष जीने कहा गिरी वरो रार स्थ्रकूट है सि गजंद्र मोख शाह एक गज और ग्राइ की कथा आती है हाथी और मंगर मक्ष की यह कथा हमारे लिए यह सकाती है कि संसार में कोई किसी का नहीं है वे हाती अपने परिवार को ले करके वच्चों को ले करके पत्नी को ले करके एक सरोवर के पास में गया इश्नान करने के लिए और उस हाती ने उस गजने उस गजिंद्र ने इश्णान करने के लिए सरोवर में गया वंधु तो उसका पैर गराहन Greater ने पकड़ लिया मगर मच्छने पकड़ लिया वो यह हाती कहता है ओ अरधांगने तुम तो मेरी पतनी हो तुम मेरी पतनी हो तुम एक काम कीजिए, सूर से सूर मिला लिजिए, मैं बाहर निकलाऊंगा, पत्नी ने मना कर दिया, आप सक्ती साली है, मैं आपकी पत्नी हूँ, मुझे में इतनी सक्ती नहीं है, आपने अगर मुझे ये अंदर कर लिया, तो आप तो मर ही रहे हैं, हम और मर जाएंगे, सब मतलब ये हैं, एक जगए, एक बार, एक परिवार था, उस परिवार में एक ही पुत्र था, बहुत प्रेम करते थे घर वाले, परिवार वाले, बच्चों को, उस संतान को, उस पुत्र को कहीं जाने नहीं देते थे, बिटा घर परी रहो, कुछ हो जाएगा, तो हम कुछी नहीं जानेहें दे रही है कर पर रहो एक दिन वहीण वालक चोरी से छूप करके वह कथा हो रही ती पंडाल में आ गए बैठ गए कथा सुनी महाराज ने कह दिया संसार में कोई किसी का नहीं है सब मतलब है लुक्त मतलबी है है संसार में कोई किसी के नहीं आधो गलत है मेरी है मेरी पिटा जी है कि अठिडर भुए बश्वत मेरी प्राहई बोहुत प्रैम करते हैं यह नहीं का हुआ कि महाराच जी ने काकप लिए मोलकि क्या काम करना है थीक है एकर पर जाना भी दो घंटे तुम भूष घंटे तुम भूष मोजाना और मरने का नाट कर लेना पता ठल जाएगा भी बेटा गया घर पढ़ गया गोली आफ लेट गया быть डॉक्तर आये डॉक्तर है तुम्हारा बेटा ररा बेटा का दियान दो चुका है मा रोनी लगी पिता रोनी लगी पत्नी रोने लगी में कि बहुत रो रहे हैं कि हालत खराब हो गई वही संत निकले संत ने सोचा अरे महराज सोचते हैं इस घर से हावाज कैसी आ रही है रोने की कि महराज से रहा नहीं गया अंदर चले गए और महराज ने देखा यह तो वही बालक है कि अब यह पूछा कि संत जी गए हरिश्ष्ण रडम और जब संत जी गए है संत ने देखा कि पुले किमर हो रहे हैं आप लोग महराज मेरे वेटे का देहांद हो चुका है आप कुछ कर सकते हो कोई जादू टौना कर सकते हो क्योंकि दवा से बड़ी दुआ होती है कि जहाँ लाखों रोपए की दवा काम नहीं करती है बहां राख काम कर जाती है दुआ काम कर जाती है हर दर्द की दवा है बिहारी के सहर में कोई गया नखाली बिहारी के शाहर है वो लिए तुमारा बेटा ठीक हो जाएगा सभी हसने लगे सभी वड़िया प्रशन हो गए माता पिता पतनी पंडिशी ने यह कहा थीक तो हो जाएगा यह काम करना पड़ेगा बूरे महाराज जल्ली बताओ १ एक काम हो जाएगा एक काम नहीं पांच-पांच काम हो जाएंगे जल्ली बताओ मेरा वेटा जीवित होना चाहिए महराज नहीं है कहा अगर एक इंसान मर जाएगा तो यह जीवित हो जाएगा एक को मरना पड़ेगा मासे कहा माने मना कर दिया में मर नहीं सकती हूँ तुम तो इनकी अर धांगी हो पतनी हो सुक दुखा जोडा था तुम मर जाओ मैं तो दूसरा विभाय कर सकती हूं लेकिन मैं मर नहीं सकती हूं आए तो कैसे होगा एड़े तीनों करके कहती है महाराज यह बताओ एक मर जाएगा तो एटीख मर जाओ मेरा बेटा जिंदा हो जाएगा महाराज ने कहा दवा भी मैं ही बता रहा हूं और दवा को मैं ही खाऊ अरे तुम्हारे बेटी को कुछ नहीं हुआ है बेटा उठ जाओ पहचान लिया कि संसार में कोई किसी का नहीं है सब मिथ्या है और आज उस गजिंद्र ने लि कि आपक किसको याद करें वो अजय है याद किसको करें किस की प्रास ना करें कि कहते हैं गज और एक गुर्याह कौन है ऊब बेह पूरुम्हों जनम के दो व्यक्ति हैं उले एक क्या कर ते जब कोई संत पोई अग्राममण जल में तपस्या करते थे तो यह जाकर के पैर खी खीशते थे तो उन संतों ने स्राव दे दिया कि हम तुमें स्राव देते हैं कि गज और ग्राह बन जाओ जिससे पैर आपस में खीशते रहना पिर भीया उनको वगवत की प्राप्तिवी वगवान से कहा वगवान ऐसा ऐसा है वो लो चिंता मत करो ऐसी पैर खिशते रहना एक ना एक दिन उध्धार हो जाएगा तो गज ने सोचा उसी तालाब में उसी सरोबर में एक पुस्प बढ़िया भेकर के आ रहा था और हाती की नजर उस पुस्प पर पड़ गई और हांती कहता है कहे विधाथा जिसने पुस्प बनाया हो मैं पुस्प बनाने वाले के लिए मैं कोटी-कोटी प्रणाम करता हूं कोटी-कोटी वंदन करता हूं मेरी रक्षा करें तो कहते हैं कि साख्षात भगवान आये हैं और गज और गराय के लिए उस यूनी से छुटक विलीन हो गई और आंगे चलकर के भाराज प्रक्षित जी ने कहा कि आप मुझे यह भी बताओ कि किसी के किसी का नाम से उध्धार हुआ है तो कहते हैं अजामिल का उध्धार नाम से हुआ है अपने पत्रों का नाम बुले भगवान से मिलकर करके रखना चारिए नाराहिन न आंगे चलकर के बंधू कैते हैं कि अरुद्धा बन जाएं तो हमारा संदेश हमारा पैगाम कौन लेकर कर जाएगा अधर आईये हम सब लोग अपना अपना संदेश वाकि व्हारी को भीज़ते हैं और उसके बाद में कथा को आंगे बढ़ाएंगे पहले राम जणम होगा पर उसके बाद में क्रुष जनम होगा अभी कथा बहुत है अभी सबसे पहले आपको समुद्र मंथन की कथा आएगी कि समुद्र मंथन में चौदा रतन निकले थे पर उसके बाद में राम जनम उसके बाद में क्रुष जनम जोर से बुले राधे राधे कोई जाए जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मैं ले जाना जो और से बोले जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मैं ले जाना कोई जाए जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मैं ले जाना कोई जाए जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मैं ले जाना कोई जाए जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मैं ले जाना मेरा पैगां मेरा पैगां मैं ले जाना कोई जाए जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मिले जाना कोई जाए जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मिले जाना केरी मैं तो जान नहीं सकता मेरा पैगां मिले जाना कोई जाए जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मिले जाना कि जाए जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मिले जाना तो ए बताए अपना अपना पत्रक बाके ब्यारी को कौन-कौन भेजना चाहता है ब्रिंदावन सही में हरी वो दी राधे अली सेवा प्रिंदावन प्रिंदावन जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मिले जाना कोई जाए जो ब्रिंदावन मेरा पैगां मिले जाना देखिए अगे तुम्हे ब्रिंदावन जाओ तो उनको देखते रहना और अगर तुम ब्रिंदावन जाना तो बाके ब्यारी को देखते रहना और वो तुम से खाल पूछेंगे बहां तुम कुछ नहीं कहना बहां तुम कुछ नहीं कहना बहां तुम कुछ नहीं कहना और जो बाके ब्यारी पूछेंगे तो कुछ नहीं कहना क्या कहना बहा देना बस दो आसू मेरी पहचान दे देना ओ बहा देना कुछ आसू मेरी पहचान दे देना कोई जाए जो ब्रिंदावन मेरा पेगा में दे जाना अगर आप अपना प्रेंपत्र अपने द्खों का पत्र अगर स्याम सुन्दर को भेजना चाहते हो तो दोनों हाथो को उपर उठा करके मस्ती में हरिबो लिराधे हरिबो हरिबो जिसने ब्रज में जनम लिया हो वह वर्जवासी और दूसरा हुआ है जो ब्रंदावन में जाकर वस गया वह वर्जवासी और तीसरा ब्रजवासी वह होता है जिसका मन मरंदाबन चला जाए वो वर्जी वर्जवासी हो जाता है इसलिए काईए मेरे साथ में देखे रादेव अच्छे एक बताओ लोग कहते हैं खड़े हो करके नरत किया जाता है लेकिन आप लोग के बाद बैठ करके भी नरत कर सकते हैं हाँ दूपर करो सभी के उप्ट हरीबो अच्छे रादेव अच्छे रादेव कोई जाए जोवरंदावन मेरा पेगा मिले जाना और क्या? यदि तुमने वो नहीं जाना तो तुमने कुछ नहीं जाना यदि तुमने नहीं जाना तो तुमने कुछ नहीं जाना जिसने बात के प्यारी को नहीं जाना तो उसने संसार में कुछ नहीं जाना तुमने कुछ नहीं जाना तो तुमने कुछ नहीं जाना चले जाना तुम बरसाना चले जाना तुम बरसाना त्रजी को नमन कके आना चले जाना तुम बरसाना श्रजीवन को नमन देना कोई जाए जो ब्रिंदा बन मेरा पेगा मिले जाना कोई जाए जो ब्रिंदा बन मेरा पेगा मिले जाना कोई जाए जो ब्रिंदा बन मेरा पेगा मिले जाना कोई जाए जो ब्रिंदा बन मेरा पेगा मिले जाना मेरा पेगा मिले जाना मेरा पेगा मिले जाना मेरा पेगा मिले जाना तो जो ब्रिंदा बन जाए पेगा मिले जाना पेगा मिले जाना कि महराज आज चत्रत दिवस की कथा को हम आप सभी लोग सुवड कर रहे हैं और भगवान आपकी कथा बहुत आनंद में है वो जी भगवान की कथा का पान हमेशा कराते रहें यह हम चाहते हैं और देखे कि इती तुष्णम इस्थान देत्यान बिलोक परशुत तमाहा एक समय की बात है कि मन्थ मानेर रवे सोधर नार धापो हरताद विश्ष्णनहा ग्रिय माडोपी बली भी गौरवात पांडु नंद नहा गौरवेड़ पांडु नंद नहा अरे एक समय की बात है कि देबता धैतों से परेशान थे बहुत परिसान थे देप्ताँ को परिसान करते थे उनका सब को छीन लेते थे रहने नहीं देते थे तपस्या नहीं करने देते थे जाप के लिए भंग कर देते थे कि देपता बहुत परिसान हुए देपताओं से हैं तो भया एक दिन विचार किया देपताओं ने मिलकर करके एक काम करो बटवाराई कर लेते हैं चलो समुद्र मंधन करते हैं भगवान नारण के पास में सभी देवी देपता गए और नारण से कावले नारण रख्षा करो बहुत परिसान है कि कहते हैं कि एक दैत हुआ है जिसका नाम हम आप लोग सुनते हैं राहु और केतु एक ग्रह में हैं लेकिन कहा जाये तो पापी ग्रह है एक और दैत था जिसका नाम था बित्रासुर इंदुर को बहुत परिशान किया बहुत परिशान किया भगवान ने जैसे तैसे बित्रासुर से छुटकारा पाया कभी हिरन्याक्ष आ जाते हैं कभी हिरन्याक्ष आ जाते हैं कभी कंस आ जाते हैं कभी रावड आ जाते हैं अरे एक डैत तो आते ही रहते हैं भगवान हम लोगों को भी इन से छुटकारा चाहिए भगवान ने कहा वोले ठीक है वोले भगवान ने अपने मन को बनाया है कहते हैं मन का ही मन्थन समुद्र मन्थन है जो मुंबई समुद्र से घिरी हुई है लगवग कि मुंबई समुद्र से घिरी हुई है आप गौर करना साइट कहीं जगए है तो लेकिन फुल के माद्यन से जगए है जह चोटा साही समुद्र का रूप क्यों ना हो उजगे इस साइट तो समुद्र है आप वसई विरार होके जाएंगे तो साल वा उस साइड वे एक पड़त समुद्र का थोड़ा सांथ पड़ता है तो मुंबई समुद्र से गिरी हुई है कि अब मन का मन्थन समुद्र मन्थन है तो कहते हैं बैराज की पत्ने संभूति के गर्व से भगवान नारैन ने अवतार लिया जिनका नाम अजुत ब्राम्मड हुआ ब्राम्मड हुए ब्राम्मड के घर में अवतार लिया अब दिखिये और के अवतार लेने के बाद में समुद्र मंतन बोले अ मद्राचल परवत था ना उसकी मतानी बनाई गए उसमें साप की बासु की बास जो सर्प रहता है ना सर्प के लिए उसकी मतानी की रस्षी को बनाया है और अजित ब्राह्मण ने अपने पीट पर उस मतानी को उस मंदर आचल परवत को रख लिया अब एक साइड देपता और एक साइड देपत अब समुद्र मंथन प्रारम हुआ अब कहते हैं जैसे ही समुद्र मंथन प्रारम हुआ तो कहते हैं कि समुद्र मंथन में सबसे पहले हला हल विष नकला पिलाएं कौन पिएगा है इस बिसको ऑपो यहां राया पूले विशको तो बोरे नाजी के पास में चलते हैं बुष निकला बोले नाजी को पलाया अब बोले नाजी ने भी सोचा इस बिसको अंदर रख लेंगे तो हमारा युद्धार हो जाएगा इसलिए इस बिश्को हम कंठ में रख लेते हैं इसलिए भगवान का नाम पढ़ गया भोलनाज जी का पुल नील कंठे सुर भगवान की जय नील कंठ और कहते हैं दूसरी वस्तो महाराज काम धैनूं गाय निकली दिखिये गाय की सिवा होनी चाहिए तो जर्सी नहीं होनी चाहिए गाय हमारे देशी होनी चाहिए बदेशी गाय नहीं होनी चाहिए देशी होनी चाहिए उसी का फल प्राप्त है गाय तो वैसे काम धैनूं गाय हो स्यामा गाय हो ए मिल जाए घर में रखने के लिए तो और ब काम देनुंगा इने किली तोले क्या करें इस गाय केलिए ब्रहंबनों को देदो सुंतों को देदो फुले से इस गाय करेंगे ओस पहले ब्रहुबती गाय के गौवर सफी वंती थे तीसरी वस्तु उच्च सरवा नाम का एक घोड़ा निकला उस कहते हैं उस घोड़े के लिए इंद्र ने ले लिया उस घोड़े के लिए राजा वली ने ले लिया हरी शरडम हाती निकला एरावक नाम का उस हाती के लिए इंद्र ने ले लिया और जो हाती था न वो बहुत विशाल था उसका नाम था एरावत हाती और देखिये उसके बाद में कहते हैं कौस्तुमभक नामक एक पत्म एक मड़ी निकले उस मडीने के लिए अजित ब्रहामन ने ले ली एक कल्प ब्रक्ष निकला कोई कल्प ब्रक्ष के लिए प्रत्वी को दे दिया अब सराय निकली शिंगार सहत उसके बात में लक्षमी देवी प्रगट हुई और जब लक्षमी प्रगट हुई तो बड़िया सुन्दर रूप करके लग्षमी जी आएगे अव सारे देवता खड़े हो गए कर było कि बईया साथ ईये लक्षमीματα माला हमारे गले में डाल डे हैं हुद मेरा ब्र भाए हो जायेगा इन से फ। खड़े हो गए साइध मेरा विवाय हो जाएगा ब्रमा जी अपनी डाड़ी पर हाथ फिर रहे हैं उसे साइध मेरा ब्रवाय हो जाएगा लक्ष्मी जी किसी के पास नहीं गहीं और नारायन भगवान एक जगए बिलकुल खड़े हुए ते पीछे और लक्ष्मी ने जाकर के सिदे नारायन के गले में उसे माला को डाल दिया है लक्ष्मी नारायन का विवाय हुआ है और उसके बाद में कहते हैं कि आंगे चल करके बैजनती माला निकली है और कहते हैं और बैजनती माला कहां से निकली अच्छा बैजनती माला किसे कहते हैं बैजनती माला जो है ना लक्षमी जो माला लाएं थे कहते हूं कमल के पुस्पों की माला थी आप कमल गट्टे को आप कच्चे में फड़ोगे तो बैजनती उत्पन होता है भगवान को गले में बैजनती माला वही बैजनती माला आज भगवान ने आपर पहने है बारोड करते हैं धन्मंतरी का यहां पर भगवान का अवतार हुआ यह पर कहते हैं अंतिम में कहते हैं बढ़िया ढगवान ने जैसे ही फिर से मंधन किया महराज सुन्दर अमरित कलस निकला और जब अमरित कलस निकला वंधों तो कहते हैं इस अमरित को किसको पिलाएं इस चर्चा के लिए अमरित कलस एक जगे रखा तो देत्तों ने छुड़ा लिया हर ले गए अब देपता फर परिसान की इतनी मैनत की और अमरित कलस अगर देत्तों ने पी लिया तो तो वही अमर हो जाएंगे वो तो भगवान से प्रातना की तो भगवान पर मोहिनी का रूप बन करके आये हैं बड़िया साड़ी को पहन करके बिंदी को लगा करके चूड़ी को पहन करके भगवान ने मोहिनी का रूप धारन किया और मोहिनी बन करके देत्तों के पास में गए तो देत्त मोहिनी को दिख उस अमरत कलस को ले लिया और कहते हैं ठोड़ा खीचांता ने हुई अमरत कलस को ले करके तो उसकि चार उने गिर गई कि इलावाद हरिद्वार उजयन और नासिक में इसलिए वहां पर कुम्ब लगता है और पर बढ़िया अमर्त कलस लाए तो बहिया देपताओं को पिला रहे थे भगवान तो कहते हैं एक देत आया जिसका नाम है राहू वो भी देपताओं में बेच में जाकर की बढ़िया छप गया और अमर्त कलस का पान कर लिया और चंद्र और सूर गए भगवान के पास बोले भगवान हम सब के बीच में एक देत ने भी अमर्त पान कर लिया है बोले कौन है बोले राहू है भगवान ने कहा अच्छा अगर देत ने अगर अमर्त पान किया है तो ये सुदरसन चक्र मैं बेजता हूँ मार दें लेकिन वो तो अमर हो चुके थे सुदरसन चक्र जैसे छोड़ा है नाराइण ने तो कहते हैं राहू का सिर कट गया और सिर कट गया तो राहू से केतु हो गए अमर हैं ये कुंडली मैं जहां भी मिलें लें आने सामने मिलें तो राहू और केतु ने कहा to सूर और चंद्र तुमको छोड़ेंगे नहीं हम इसलिए सूर्गरन और चंद्गरन जो लगता है राहू केतु जो सुरु को घेर लेते हैं तो सुर्गरन लग जाता है और चंद्र को घेर लेते हैं तो चंद्गरन लग जाता है और आंगे चल करके बंधो यहां पर परक्षित जी कहते हैं कहे हे राजन, हे महाराज, संत स्रोमनी स्री सुगदेव जी से कहते हैं कि आप मुझे अब मेरे प्रवु स्री कृष्ण भगवान की मुझे उस बंस का विस्थार बताए मैं सुनना चाहता हूँ तो कहते हैं कि आंगे चल करके दो बंस हुए हैं, एक बंस का नाम है सूर्वंस और एक बंस का नाम है चंद्रवंस, सूर्वंस में हमारे प्रवु स्री राम का अवतार हुआ है और चंद्रवंस में हमारे प्रवु स्री कृष्ण का अवतार हुआ है सूर्वंस और चंद्रवंस है अब देखिए सूर्वंस में कौन कौन आए कैसे आए और एक बात बताएं इस संसार में गंगाजी भी कैसे आई गंगाजी सूर्वंस में आई अच्छा एक बात सभी माताओं को याद होनी चाहिए कि नारायन भगवान के लिए कृष्ण भगवान के लिए राम भगवान के लिए कभी भी उपर से गंगाजल नहीं चड़ाना चाहिए क्यों कि विश्णु भगवान के पैर के अंगूठी से गंगाजी निकली है और गंगाजी कहते हैं भगवान के पैर से उनके अरधांगनी है और अरधांगनी को सिर पर नहीं बैठाया जाएगा इसलिए गंगाजल को हम पैरों में ही डाले और पहली बात तो कि गंगाजल घर में नहीं है तो टैंसन मतलो वगवान को इश्णान करा दो गंगाजल बन गया पैर के इश्णान करा दो गंगाजल बन गया गंगाजल को चाहिए जल में डालो चाहिए जल को गंगाजल में ड अरे घर की ढाली औह नाली कबतक है जब तक वए नाली किसी नाले में नहीं मिलीए उन नाले में मिल मिलता है तालाव में मिल जाने के बाद में घर की नाली नगर का नाला और सिधा तालाव बन जाता है तालाव कब तक गंदा है जब तक वह तालाव किसी बड़ी नदी में नहीं मिलता है और नदी में मिलने के बाद में वह गंगा जल बन जाता है घर की नाली नगर का नाला ग इराम का नगर का तालाब गंगा जी में मिल जाने के बाद में गंगा जल मन जाता है और बाद में गंगा जी जाकर के समद्र में मिल जाती है तो कहते हैं ओए जल ओए गंगा जल फिर तो पीनी के लायक भी नहीं रहता है सागर से तो नदिया वली समुद्र से तो नदिया वली जो कम से कम पीने के लायक आती है अरे सागर विसाल है विसाल है लेकिन उसका दिल ठीक नहीं है क्यों? क्यों सागर को हम पी नहीं सकते प्यास नहीं बुझा सकते एक बात बता है रिष्टे नहीं बगाड़ना चाहिए रिष्टे नहीं बगाड़ना चाहिए वो ले क्यों क्योंकि गंदा पानी पीने के काम नहीं आ सकता है तो गंदा पानी आग तो बुझा सकता है गंदा पानी आग बुझा सकता है इसलिए रिष्टे भी कभी मत बगाड़ो ना जाने किस से काम पड़ जाए कोई पता नहीं है इसलिए रिष्टे हमेशा बना करके चलो हमेशा और आज इसी सूरुवन्स में बंदो कहते हैं सबसे पहले आई ये सूरुवन्स को सुनते हैं सबसे पहले सत ब्रत मनु हुए हैं और इनके हुए हैं बेवस्वत मनुक और बेवस्वत मनुक वैवस्त का विभाय गुआ सरद्धा के सांथ और कहते हैं सर्द्धा के सांथ ब्भाय हुआ इनकं याँपर दस संतान हुए इनी दस संतानों से सूर्वन्स का विस्तार हुआ दस संतान कौन सी हैं इक्षबाकू नरग, सर्याती, दिश्टी, करुस, नर्सियंत, और प्रसंग्न, नभग और कवी अलग-अलग देखिए यहां से विस्तार हुआ है दिश्टी से महराज दुर्पद हुए हैं और दुर्पद ने सौमक हुए हैं सौमक के जन्तु के सोपत्र हुए हैं जिनका दुर्पद इत्यादी नाम हैं और कहते हैं यहां और दिश्टी के एक हुए मरत्र, मरत्र चक्रवती राजा हुए हैं और कहते हैं नवक के नावाग हुए हैं, झानी। कहते हैं दोयादसी के दिन दितरियोदसी लगना था उस दिन तो बोले बृत को तो हमेरे लिए पूर्ड करना है तो बोले दुर्वासारिसी इश्नान करने के लिए गए थे तो हात में जल लिया तुलसी दल को लेकर के लेने लगे दुर्वासारिसी आए बोले अंबर अर्थात इसर अंबरीज जिसके अंदर अंबर और इसर अंबर अर्थात इसर जिसके अंदर यह है वोई अंबरीज है मुझे बुला लिया और पहले भोजन कर रहे हूं इस सुभायमान नहीं है उन्हें कहा मैं भोजन नहीं कर रहा हूं मैं तुम्हें स्राव देता हूं कि मैं तुम्हें स्राव देता हूं कि तुम बिल्कुल नश्ठ हो जाओगे लेकिन कहते हैं दुर्वा सारे से ने स्राव द गया अब दूर्वाषार इसी परेशान वो दोड़े तुकर पिछे को आए और चक्र बगल में आये टो करिए इस साइट होगा लगान टार पर श्चक्र नेनल चाहति तो चर्ए मैं आप रख्ठा तो इस सुधर्शन चक्र का भग्त ही करता है अम्भीष के पास में जाओं अम्भीष से छमाच ना मांगे तो अम्भीष ने छमा कर दिया सुधर्शन चक्र भग्वान के सरड़ में गया और आगे चल करके अम्भीष जी से यहां पर एकादस्फी का ब्रत्द और आंगे चल करके कहते हैं अमरीज का जनम हुआ फिर दुर्व यहां आंगे चल करके यहां एक्षवाकू हुए एक्षवाकू से मानधाता हुए मानधाता से पतास कन्या हुई इनका विभाय सोबरी से किया गया और आंगे चल करके कहते हैं सगर हुए सगर के सागर हुए सा भागीरत के पूर्वज जो है उनोंने बहुत पहले से गंगा जी को लाने का प्रयास किया लेकिन गंगा जी नहीं आ पाई लेकिन जैसे ही भागीरत हुए हैं भागीरत की तफस्या इतनी प्रभाव सालिए थी कि भगवानको अपने पैर के अंगुठ्री से गंगा जी को निकालना पड़ा अब उले गंगा जी ने सोचा कि हमारे लिए कौन हमारे लिए समालेगा मुझे कोई समालने वाला नहीं है धर्ती पूरी भट जाएगे त्राही माहम हो जाएगा बोले नाज जी ने का चिंता मत करो मैं अपनी जटाओं में लाती में कर तो कई सालों तक सुमाह सकता हूं और गंगा जी निकली तो बोले नाज जी की जटाओं में घंगा जी ने कहा कि गंगा जी को अभिमान था तो अधी श्लोठ एपने चंदर माह से पर गंगा जी को निकाला है तो हें हलकी पॉड़ी हरद्वार में होती है यहां पर गंदाजी का दर्सन हूआ और आंगे चल करके वागी रत हुए है तो भागी रत के महराज खटमांग हुए हैं और दिर गवाई हुए हैं दीर के वाहू के अज हुए हैं और अज के महाराज दसरत हुए है कि दसरत का विभाय हुआ थीन रानियों के साथ कॉंसिल्या केंकई और सुमित्रा कि बहुत प्रशन्य है सब कुछ है एक समय की वात है कि दसरत जी ने अपना चहरा सीसे में देखा तो उनकी डाड़ी का एक वाल भाईट सपेद हो गया और जब सपेद हुआ चिंता व्याप गई एक बार भूँ पतिमन माही एक बार भूँ पतिमन माही एक बार भूँ पतिमन माही भाई गिलानी मूरे सुत्थ नाही एक बार जैसे देखा अरे मेरी उमर इतनी हो लंबी हो चुकी है मेरे बाल सपेद हो गए है मेरे बाल पक गए है और मेरे हाँ कोई संतान नहीं है कोई संतान नहीं है गुरु ग्रहे गायाओ तुरत्य मही पाला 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 करने लागे करे यागे पेसाला और देखे गुरु जी के पास गए गुरु जी ने कहा आसरी वादे यग कीजिए यग हुआ है और यग कौन सा किया वोले पुत्र कामेश्ठी यग किया और यग करने के बाद उसमें से भगवान प्रगठ हुए प्रगठ हुए तो कहते हैं उसमें से खीर आई यहीं चरू आया और जब चरू आया तो वोले क्या करें वोले इसको बांट दो रानियों को दे दो आँ भीया रानी को तो वोले एक के पहले दो भाग किये कहते हैं एक के दो भाग किये एक जो भाग अलग है वो दे दिया कौंसिल्या के लिए और फिर एक भाग में से फिर दो भाग किये सुमित्रा को और केंके को दिये हैं है तो वंद्हों कहते हैं कि कि जो शुमित्रा है तो शुमित्रा ने अपनी खीर के लिए और खेर के लिए एक जगए रख दिया तो कहते हैं खीर के लिए एक चील आया और सुमित्रा की उस खीर के लिए उस परसाद के लिए ले गया और और जब परसाद के लिए ले गया तो कहते हैं बहाँ पर अंजनी माता तपस्चा कर रही थी तो उस चील से उस कवे के मुख से वह एक खीर का प्रसाद छूट जाता है और मा अंजनी माता के हातों में वह प्रसाद पहुंच जाता है तो बहाँ अनमान जी का जिनम होता है अब भई सुमित्रा के लिए खीर नहीं है तो कहते हैं अर्द भाग कौंसल्या की आदा भाग कौंसल्या ने अपने में सर्दे करके और थोड़ा सा भाग केंकें ने दिया है और सुमत्रा को दिया है शुमत्रा ने उश्परशाद को पाया है तीनों रानियों ने उपाया है अब या तीनों रानी गर्वती हो गई तीनों रानी गर्वती हो गई अब तो इतना सुन्दर लग रहा है बहुत सुन्दर लग रहा है अउद्जाम जा देने ते हरी गरेवाही आए जिस दिन से हरी गर्व में आये हैं उस दिन से अउद्या में नित्व नं मंगल मुदक्ष आए अरे जब से राम जी अउध्धा में आए हैं अरे बहुत आनंद बहुत आनंद आ रहा है ऐसा लग रहा है कि अउध्या तो स्वर्ग बन गया है थोड़ा सा समय और वितीत हुआ और दिखिए जो राम राजी की इस्थापना के लिए हम लोग सोचते थे और भगवान की करपा हुई है कुछ समय बाद राम का मंदर बनने जा रहा है और राम मंदर बनने वाला है और भगवान की इक्षा रही तो इस कालोनी में कभी समय मिलेगा या वरली में समय मिलेगा तो राम कथा जरूर सुनाओंगा भागवत कथा में कुल दो अध्याय में राम जी क्या जन्नम ही आता है क्योंकि कृश्ण कथा सुनने से पहले राम कथा सुनना जरूरी है राम कृष्ण दो एक हैं अंतर नहीं नमेश राम के नेन गंभीर हैं कृष्ण के चपल विसेज राम हो कृष्ण दोनों एक हैं लेकिन चार चीज़ों का अंतर है पहला है नाम दूसरा है काम तीसरा है पाम नाम काम धाम पाम चार चीज़ों का अंतर है और कहते हैं राम कृष्ण दोनों एक हैं नहीं बिलकुल अलग अलग हैं एक नहीं है राम कृष्ण दो एक है देखिए कृष्ण का काम क्या है चलो कृष्ण का बोले नाम कृष्ण का नाम कोई सुद नहीं ले पाता है कोई कृष्णा कोई कृष्णो कोई किश्ण कोई कृष्णो सुद नाम नहीं है क्यूंकि उसका ठेड़ा नाम है और ठेड़ा नाम क्यों है और कनया कैसे है तू ठेड़ो तेरी तेड़ी नंगरिया या सोदा तेरी तेड़ी है और ठेड़ी रे तेरी गोपल नंगरिया सब ठेड़ा है तू भे तेड़ा है तू कहते है भगवान कैसे है ठेड़े और रामक में रहें रामक का नाम बहुत सीधा है कोई भी इंसान नाम ले लेता है राम नाम में अंतर है की नहीं अब बात की जाए काम की राम ने क्या किया और कृष्णे ने क्या किया कृष्णे ने अपने मामा का उधार कर दिया मौसी को मार दिया और राम ने राक्षसों का संधार किया और गनया ने रिष्टेदारों का संधार किया तो खाम में भी अंतर है अच्छा एक बात और आप लोगों ने देखी लोग कि यह कहते हैं कि इस्त्री पर हात नहीं उठाना जाई है रामने यह क्रुष्ण सबसे पहले इस्त्री को ही माँ वाया था रामने निटारण क को को– shinesन ने सबसे पहले पुतना को मारा था है क्यों उसका एक आर्थ है यह कि जव कि अगर उसकी बुद्धि राक्षटी की है अ सबसे पहले संतानों को तो हम बाद में मारेंगे सबसे पहले जिसने जनम दिया है उस राक्षिस को यह जब वो जनम देने वाली नहीं रहेगी तो शंक Commission कहांता से आएगी और कहते हैं बढ़िया गर्वती हुई बढ़िया आनंदा रहा है बढ़िया मां है आ गया बढ़िया दिन था बढ़िया समय था नौमी तीथी मदू मासे पुनीता सुक्ल पाक्षे अभजीते हरी प्रीता बढ़िया सुन्दर दिन था नौमी तीथी ती मदू मास था चैत कामाय था नौमी तीथी मदू मास पुनीता अवजित नक्षतर था अवजित नक्षतर 28 मां नक्षतर है बैसे 27 नक्षतर है अवजित नक्षतर डेली दिन 12 वजे आता है और भगवान प्रवुशी राम का दोफेर के मध्यान के ठीक बारा वजे अब जित नक्षत्र में हुआ है अब जित हरी प्रीतहा भगवान का जुनम हुआ है उले राम चंद्र भगवाने की जय कौंसल्या से राम हुए हैं कहके से माराज भरजी हुए हैं सुमित्रा से कथा को आगे बढ़ाएंगे तो आए राम की बढ़ाई गाएं फिर हैं कौन कौन बढ़ाई देगा देंगे बढ़ाई क्या लाए हैं बढ़ाई में है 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 जोर से बोले जैस्त्री राम राधे और आए राम जी की बढ़ाई बाजे बधाईया मोरे बाजे बधाईया गए बाजे बधाईया प्रिक्ते हैं चारों भईया आवधे में बाजे बधाईया आवधे में बधाईया आवधे में बाजे बधाईया आवधे बधाईया आवधे में बधाईया आवधे बधाईया आवधे में बधाईया आवधे में बधाईया आवधे में बधाईया आवधे में बधाईया चारू लाल पले ना में जूले कैसे, कैसे, कैसे जोला वेया की मैया, अवदे में वाजेव दया देखिए, भगवान राम को जिसने जुलाया है उसके घर में उसकी संतान राम की तरह रहती है तो बधाई जो देना चाहते हैं तो अपनी जगे खड़े होकर कही दें इनहीं के आंगे आकर करें रहती है हरीवो प्रियाद है मर्दिक के घादे अभी बधाई राते नहीं दी आती है संसार में पालक का जनम होता है तो कितना हम नास्ते जुमते हैं है हाद उपर कीजिए प्रियाद आम चत्रवगवाद की हो हम रखते हैं चारों बदे चारों बदे आती है और प्रियाद रखते हैं चत्रवगवाद कीजिए अब्दे में बजे बदे आती हैं कीजिए अब्दे में अब्द में बाजे बदे आती हैं बादे में बादे माजे बादी और बादे मैं बादे म्रीय मुरे बादे मैं गुल राम चंड भवान की जै नवपारवती पते हर हर महारे महाँ सिभी लोग जोर से बोलो जैस तरी राम जैस नी राम और जोर से बोलो जैस जैस राम मंदर बनने की खुसी है की नहीं है हैं तो जोर से बोलो जॉस भी आवाज चीक से नहीं है तोड़ा बहरा हूं ख़म सुनता हूं जैस प्रिदा चले चलो जोर से बलना पड़े गा याद है आप लो और जोर से बोलरे इसको ना तो कोई चुराएगा ना कोई छीन सकता है यह तो अन्मोल गिप्ट है इसको तो आप हमेशा बाढ़ते रहना गिप्ट को तो यह गिप्ट भी हमेशा बढ़ती रहेगी कभी कम नहीं होगी हमेशा बढ़ाना आये राम जी का जनम हुआ जनम के बाद में कहते हैं उनका नाम करण हुआ जो आनंद सिंद सुख रासी सी करते तर लोक सुपासी जो सुख धाम नाम असनामा जो आनंद भगवान की राम की कथा से है वो किसी की कथा में नहीं है जो भगवान की चर्चा में आनंद है वो और कहीं नहीं है नाम करण हुआ लक्षमन धाम राम प्रिय जो लक्षमन है जो धाम है जो राम के सिस है सकल विश्व आधार जो सकल यह जो पुरी दुनिया जिन पर टिक हुई है उनका नाम लक्षमन है विश्व भरण पोशन कर जोई ताकर नाम भरत अस होई उनका नाम भरत है और जिसका नाम शुम्रन करने से प्रकास आजाए रिपुनासा उनका नाम शत्रुगन है आंगे चलकरगें का विभाय हुआ और कहते हैं विभाय हुआ दनुस भंग किया विभाय करके घर पर आए बडिया राजवश की तयारी हुई एक बात याद रखना हमारे परिवार में हमारे मित्र में या हमारे घर में जो नौकर है या हमारा साथी है कोई हो लेकिन इंसान के लिए उसका मित्र मंत्रा की सोच वाला नहीं हो शक्ताना चाहिए ति हम काम पर उसको लगाएं जिसको काम की जरूरत है हमंड passé उसको बनाएं जिसको डॉड़ािवरी की जरूरत है किसी बड़े बैक्तिको डॉर वनालोगे उसके पास में आपके जैसे कई गाड़ी हैं तो आपकी गाड़ी की वैलूनीं करेंगा इचित नहीं करेंगा ठोक देगा कर मित्र ऊशिको वनाओं जो मित्र के लाएख हो कि शलेक सोच मंतरा की सोच वाले लोग नहीं होने चाहिए नहीं तो राम का राज जविसेग् towards है कि साथी खरा सोच वाला नहीं होना चाहिए अच्छी सोच वाला होना चाहिए और कि आये हैं तापस वेश विशेश उदासी 14 वरस राम बनवासी कहके इने अपने जस्रजी से अपने वर्दान मांगे राम के लिए बनवास चाहिए और हमारे पुत्रवरत के लिए राज विशेक राजा बनना है हमका विशेक होना चाहिए देखे राम मर्यादा पुरसुत्तम राम कब कहलाए जब राम बन में गए तब राम मर्यादा पुरसुत्तम राम कहलाए क्योंकि रगुकुल रीत सदा चले आई प्र राज भगवान के अंदर था क्यूंकि भगवान अगर नहीं जाते तो कहते हैं कि और लोगों का ओध्र कैसे होता बनवास में गए हैं रस्रत जी का देहांत हुआ सिता हरन हुआ शिता जी की कोश के लिए हनमान जी क्राइबं की और बाद में बहाँ पर रावड का वर्त किया बाद में कुना आये रामान राज की फिर से इस्थापना हुई तो हमारे यहां भी फिर से रामान की स्थापना हुई आएए आंगे और कथा का मैं और वरण करता हूं कि यहां पर परक्षित जी सुगदेव से पूछते हैं कि महाराज मुझे मेरे कुष्मि की कथा सुनाएए तो यहां पर सुगदेव जी ने कथा सुना दी कि कनिया का जनम जेल में हुआ उग्रसेन के फुत्र कंस ने अत्याच चिदंधार किया घ्रकी को जेल में कर लिया कनिया का जनम हुआ प्रक्षित कहते हैं कि मुली कथितल хотя से विस्ताром भवता सौम सूरयो भवता सौम सूरयो अरे कथतो वंस विस्तारो भवता सौम सूरयो जाग्याम चो भयवंस यानाम चर्तम परमात्भुतम अरे मुझे चर्तर मेरे भगवान का विस्तार से वताए कथतो वंस विस्तारो भवता सौम सौरयो जैसे आपने सौर्वंस विस्तार से किया वैसे चंद्रवंस भी आप मेरा विस्तार से कीजिए पता तो चले भगवान के वंसज में कौन-कौन हुए है तो कहते हैं कि चंद्र कहते हैं जो पुत्री हुई सर्मिष्ठा तो कहते हैं आंगे चलकर करके देव्यानी से पुत्री जो थी सुक्राचार से विभाय हुआ सर्मिष्ठा ने देव्यानी की कपड़े नहीं पहनने दिये और सरीर को नहीं ढखने दिया देव्यानी सर्मिष्ठा के घर आई याती के हरा है यहाँ पर पुरू हुए हैं पुरू ही चंद्रवंस में आये हैं पुरू के रंती देव हुए हैं रंते देव के महराज यदुराज का ômट रनाता हैै जओ रागया यह एनंए साथ कन्या कौन कौन सी है पौरवी रोहडी भत्रा मजरा रोचना इला और सात्मी है देवकी कि कहते हैं इन साथ बहनों साथ कन्याओं में से एक कन्या को छुड़कर छे कन्याओं का विभाय महराज वसुदेश से करा दिया है और कहते हैं गुरसेन की पत्नी का नाम था पवन रेखा पवन रेखा एक दिन अपने वालों को धो करके बन में घूमने के लिए गई तो एक राक्षस था उस राक्षस का नाम था दुर्मिक नाम का राक्षस था उसने पवन रेखा को देखा तो बहुत सुन्दर थी पवन र प्रसाराप कर लिया इस राक्षस ने और ते हैं कि कि छृत कर देखासह सराब मुझे राखशस चृतब्न लागेगा कि तो अधर्मी हूं मैं तो अधर्म का प्रचार करने के के लिए हूं लेकिन एक बाद दियाद इसे से बहुत भयारेक संतान जनम लेगी, बहुत वलसाली रहेगी, वो वह मतरा पर राज करेगा, तो पवन रिखा से पर कंस का जनम हुआ है, अब यह कंस थोड़ा बढ़ा हो गया, अब कंस अपनी बेहन देवकी से बहुत प्रहन करता है, बहुत प्रहन, अब बुले क्या क किया जाए, मेरी बहन अच्छे घर में जाए, तो मुझे भी अच्छा लगेगा, अब भया बहन के लिए घर देखा, तो कहते हैं, घर भी कहां मिला, बोले हैं, वशुदेव के हाँ, बोले च्छे वहन हैं, तो साथ में और वहीं कर दो, यह अकेली कहां रहेगी, कम से कम एक साथ में तो रहेगी, साथ में रहेगी, एक साथ में साथ रहेगी, बोले ठीक है, बिभायर भीया नक्क हुआ और और विभाई निक्की हुआ गड़िया अब है हुआ पाणिक ग्रे शंसकार हुआ बढ़िया कन्यादान किया कंस ने और जब अंतिम समय में है जैसे ही कहते हैं कि जब देवकी की विदा करने के लिए इस तैयार हुआ देवकी कोडोली में बैठा दिया और जैसे ही देव की कोर्डोली में बठाया है वंधुओ आकाश मानी हुए के है कंस कंस अरे अरे तु जिस बहन की बिदा कर रहा है और उसी बहन के गर्व से उसकी संतान तुझे नश्ट कर देगी तुझे मार देगी तरी बहन की संतान तुझे छोड़ने वाली नहीं है तेरी बहन के पुत्र तेरे लिए काल है काल और तु बहन की बिदा कर रहा है आकास माणी जैसे ही होती है वंदों कंस को गुस्सा आया और दैविकी के बाल को पकड़ करके नीचे उतार लिया जो भाई एक मिनट पहले जो भाई अपनी बहन के लिए जो अपनी जान देने के लिए तयार था महराज आज वह भाई उसी बहन को मारने के लिए तयार है देविकी रोड़िये भाईया मत मारो मुझे मत मारिये मैं तुमारी बहन हूँ मत मारिये अरे बहन अब मैं तुझे छोड़ने वाला नहीं हूँ अब तो तेरे लिए आज यहां पर मैं मार ही दूँगा पहल ने बहुत बार कहा मत मारू हीया सोचे जिस कन्या का विभाय हुआ हो और अधा रही हो उठ रही हो उछ कि विदा की और वह और डोली के समय उस बहन के लिए कहते हैं सिंगार की हुई है अभी हाथ का कंगन भी नहीं चूटा है और वह भाई बालों को पकड़ करके नीचे उतारे वह बहन उसमें क्या बचार करेगी कि मैं तो बिभाई के लिए तैयारती और मेरी तो मरतू हो रही जा रही है देवकी से एक डोली और कहने लगी एक डोली चली एक अर्थी चली अर्थी चली तोनों में फर्क क्या है बता दे सकी एक डोली उट्थी एक अर्थी चली बत दोनों में फ्र्क क्या तरा से चली तरा से चली आवर वर्डोली कहती है तो में कितना सुने ले सकी हां सुने ले सकी तो पिया को चली में प्रभू को चली में प्रभू को चली और डोली कहने लगी एक डोली ने कहा रे कहा जा रहे हो उसने कहा मैं तो पिया के यह जा रहे हूं और मैं पिया को छोड़ चली मेरे पती छूट गए हैं मांग तेरी भरी मांग मेरी भरी दौनों में फर्क यह है मैं तू बिदा हो चली मैं अल बिदा हो चली मैं संसार को छोड़ करके जा रहे हूं यहां पर वस्देव ने कहा कि देखिए कंस और जब कंस ने अत्याचार करना प्रारम किया तो गुरसेन आये बुले बिटा छोड़ दो यह तुमारी बहन ने कहा अब इसको छोड़ने वाला नहीं हूं पिता जी अगर तुम भी कुछ करोगे तो तुमारे लिए भी हम मैं कारागार में डाल दूगा तो कहते हैं कंस ने अपने पिता और गुरसेन को भी कारागार में डाल दिया और राजा बन गया और वस्देव ने कहा तुम्हें इसकी संतान से डर है तो इसकी जितनी संतान होगी हम सब आपको दे देंगे सब आपको देंगे अब बही ऑ है कारागार में हर पाऊं में बेडी मेरिया डाल दिया पहली संतान हुई कंस को दी कंस ने कहा भाई पहले संतान से मुझे कोई दुस्मनी नहीं है आठी संतान से डर है नारज जी आ गया बोले कंस को छोड़ दिया उसके लिए बोले एक गुलाव की पंखुडी लाए कहीं से भी गिनों कहीं भी आठा जाएंगे कोई भी संतान काल हो सकती है अब नारज जी तो यह चादे दिसका घड़ा जल्ली भर जाए पापका और जल्ली मर जाए कंस और उस वालक को लिया पहले पुत्र को लिया और जैसे पत्थर पर मारा देहान दो गया दूसरी संतान होई दूसरी मर गई तीसरी चौथी पाच्मी छट्मी सात्मी संतान के लि और आठमी संतान के रूप में हमारे माधभ हुमारे कनिया आये हैं और जबकनिया में आए इस हमी द्य देभताओं ने बढ़िया ंनका स्वागत किया और देखिए स्वागत किया है और स्वागत के बाद में कहते हैं वे भाद पद्र का मां है आया वड़िया सुन्दर मां है आया भादों का महिना आया भगवान ने पहले राम अप्तार दिन में लिया था आज यहां पर मेरे स्री कृष्ण कनिया रात्री के वारा वजे ले रहें क्योंकि जब राम ने जन्म लिया तो सूर्व दो दिन तक हते नहीं थे दर्सन कर तेरा एक माय तक चंद्र ने कहा भईया ओ सूर भईया हड़ जा का कोई परिसानी नहीं है अगला जनम होंगा तो चंद्रवंस में होगा चिंता मत करो तुम भी देखते रहना कि इसलिए रात्री में आये हैं चंद्र का समय है कि और जब अब यहां पर देखिए कि रात्री का समयता और एक बात तो रबता है गोकोल में एक बाबा है जिनका नाम है नंडबाबा है हुआ और उनकी दो वहेन है एक का नाम है नंदा और एक का नाम है सुनंदा नंद बाबा की पत्निक का नाम है यह सोधा एक दिन की बात है कि नंद बाबा जमनाजी में इश्णान करवे के ताइंग गए और जब इश्णान करवे के ताइंग गए तो वंदियों वहां प्रजवासिव नहीं कह दिया ओ नंद बाबा प संतान है सके का नहीं बाबा संतान होईगी अरे काय को जूट बोलो बाबा संकलब देदो सब है जाएगो इस बाबा ने संकलब दिया अब ब्रजवासी मंत्र नहीं जानते थे ब्रजवासी ने कौन सा मंत्र कजाब किया पुले लेले और देदे जानत निते लेले देदे लेले देदे बावा ने पूझा विया ये कौन सा मंत्र है बुले लेले या तो मेरे प्राण खूले लेले जमना जी नहीं तो फिर आप बावा के लिए लाला देदे लेले और देदे और यहां ब्रामणों की बाड़ी को जमना जी ने सुना भगवान ने सुना है यह सोधा जी भी गर्वती हो गई अब नंदा और सुनन्दा नंदा और सुनन्दा से नंद बावा ने कहके रखा था कि जो मुझे सबसे पहले खुसकवरी देगा मैं उसके लिए सोने का नवलख अब हार मिल जाए माताओं का सर्वस्रेष्ट दो चीज होती है एक सोना मिल जाए पहनने के लिए दूसरा बड़िया साड़ी मिल जाए लाइस चका चक है पर अच्छा कि कई माता हैं एक ब्रत करती है उसे ब्रत का नाम है करवा चौद्ध अच्छा एक सत्व बताना करवा चौद्ध आकर किया ही क्यों जाता है पता है अरे करवा चौद्ध पती के उमर के लिए तो आप लोग मानती है अच्छी बात है करवा चौद्ध के दिन किसको बर्दान था करवा चौद्ध के दिन उल्लू को बर्दान था उल्लू लक्ष कखा है कि हमारी वह किसी दिन पूजा हो तो लक्षमी ने खार किन्ता मत करो चौत के दिन करवा चौत आयगा तुम्मारी पूजा होगी तभी तो अज इस संसार की मातां अपने पती को उल्लू समझती है और उल्लू मान करके उनकी Ha जा करते हैं कि बास सही है जिस इस्त्री को उसके पती ने सालवर एक साड़ी का जोड़ा नहीं लिवाया है करवा चोट के दिन तो वो इस्त्री जरूर लिवाई लेती है चाहिए अब चलने वाला नहीं है कि आज से सौ साल पहले कोई करवा चोट नहीं होता था आपके घर में बड़ी वजुर्क माता हैं होंगी पूछ लेना कोई करवाचोत नहीं इस सब टीवी ने बिगाड़ दिया देख देखकर सब देखेंगी वाई करवाचोत है साड़ी चाहिए यह चाहिए वो चाहिए कई माता हैं तो करवाचोत के दिन ही अपनी कुछ नहीं खाया अब साम का समय हुआ पती घर पर आए आज मैंने आपकी उम्र के लिए ब्रत रखा है अच्छा एक बात हो रहे हैं सारे ब्रत हैं जितने बनाएं न सब महलाओं के लिए बनाएं कोई पुरुष के लिए तो बनाएं नहीं है कि पुरुष भी अपनी पतन नहीं जाब करती रहती हैं कि अब भीया तो करवा चोथ के दिन महलाएं अपने पती से भीया कहते हैं देखो मैं आपकी उम्र के लिए इतना कुछ करते हैं सुवरी से जल्वी नहीं पिया कि आप मार्केट ले चल रहे हो कि नहीं ले चल रहे हो नहीं तो मैं अभी हाले भोजन करती हूं अब पति कहते हैं भोजन कर लेगी हमारी उम्र कम हो जाएगी चलो चल जो ले इसकी दुकान पर चलते हैं कि एक किसी जहर में उस कंणा ने पहली बार करवा चोद किया इस्तहक ना है पहली बार पहली बार करवा चोदा आप सब्रत की अब पहले कभी तो चुझा जू था उसका चो terrace था वह चोटा था तो उसने सूचा कि चाहरा देखते हैं हम चाहरा नहीं हम तो पूरा सरीरी देखेंगे पति का क उस आटे चलने वाली चलनी में उसको कर्बा बोलते हैं क्या बोलते हैं अप चारी के छट चोटा सा था और दिन मर्प्र पे कुछ खाया नहीं था और पीछे बहल हर tied करें अच्छी बात हैं लेकिन भाव अच्छा होना चाहिए लेकिन वास्तम में सत्त यह है कि लक्षमी जी ने उल्लू के लिए अपना एह दिन दिया था पाठ और पूजा और बृत के लिए कि अधिन वृत करने से कुछ नहीं होता है हजार वार बृत कर लो हजार वार ब्यूटी शूटी चले जाओ अगर अंदर का मन खराबें तो भगवान मिलने वाले नहीं और हम काले हैं तो क्या हुआ और लेकिन दिलओले कनिया कैसा है काला है एक काला रंग है कैसा है काली कमली ने ऐसा रंग डाला की रंग कोई चड़ेता नहीं काली कमली ने ऐसा रंग डाला की रंग कोई चड़ेता नहीं काली कमली ने ऐसा रंग डाला, के रंग कोई चड़ता नहीं के रंग कोई चड़ता रंग कोई चड़ता नहीं के रंग काला, के रंग कोई चड़ता नहीं के रंग के रंग काला, के रंग कोई चड़ता नहीं एक रंग कैसा है कि जयों जयों धोबे, जयों जयों चमके, जयों जयों धोबे, त्यों त्यों चमके, ऐसा रंग निराला एक रंग कैसा है, इसको देखिए, काले रंग पर कोई नहीं चड़ पाता है, काला रंग सब पर चड़ जाता है, है ना? काला रंग ये कैसा है, जयों जयों धोबे, त्यों त्यों चमके, जयों जयों धोबे, त्यों त्यों चमके, ऐसा, ऐसा रंग निराला यह रंग ही ऐसा है, एक बार चड़ जायते पर उतरने वाला नहीं है कल कमली ने, कल कमली ने, कल कमली ने, कल कमली ने हैता रंग डाला, की रंग कोई जानिता नहीं कल कमली ने, कल कमली ने, कल कमली ने, ऐसा रंग डाला, की रंग कोई चड़ता नहीं एक बार काई ये चले इसके लिए, अभी तीन दिन और है भी, अभी और रंग चड़ेगा कल भगवान की माकंचोरी की लिला और गोवर्धन की पूजा है कल, कल चपन भोग यहां पर लगेगा आप लोग अपनी तरफ से भी कुछ-कुछ बना कर के ला सकती हैं, जिसे चपन भोग लग सके कल भगवान के लिए माकंचोरी की लिला कल भगवान मटकी फोड़ेंगे, मटकी फोर लिला रहेगी और अन्तिम में कोवर्धन की पूजा होगी तो काहिए, काली कमली ने ऐसा रंग डाला कि रंगे कोई चड़ता नहीं काली कमली ने ऐसा रंग डाला कि रंग कोई चड़ता नहीं और भगवान का रंग आज इस मत्रा वालों पर चड़ने वाला है आए उसके बाद में क्या हुआ भगवान जैसे गर्व में आए है बगवान का जब गर्व में आयती सत्यात्म तुम सर्णम प्रपन्या भगवान सत्य है आज अवतार लेने के लिए तयार है और आएए भगवान का हम सभी लोग स्वागत करेंगे और कहते हैं अश्रमी की रात में भादों के मेंने में हमारे कनिया ने अवतार लिया है अवतार लिया बारा बजे कोई सोर नहीं आराम से लिया अब यहाँ पर देव की कहती हैं बगवान पुत्र ऐसे थोड़ी होता है पूरा रूप लेकर के आगए भगवान ने का कैसे होता है वालक वो ले छोटा होता है भगवान छोटे हो गए वो ले पुत्र ऐसे थोड़ी होता है कपड़े पहने हो तुम कपड़े अलग करो भगवान निर्वस्त्र हो गए अरे चार हाथ लेकर के आयो अरे पुत्र के दो हाथ रहते हैं दो हाथ कम करो नर्नारेन भगवान ने दो हाथ कम कर लिये बच्चा ऐसे नहीं होता है सुने बच्चाने सुजाना रोधन ठाना भगवान रोने लगे बोले हाँ अब आप पुत्र लग रहे हो आब आ जाई कहते हैं आवाज जैसी आई तो सारे द्वारपाल बिल्कुल सो गए अब यहाँ पर देव की और वस्दिव चर्चा करने लगे ऐसा नहीं हो कंसा जाए बोले सब हो जाएगा हाथ की हतगड़ी खुल गई पाओं की बेड़ी खुल गई और कहते हैं ओस सूप में कनिया को उपर रख करके वस्दिव ने और गोकल के लिए प्रस्थान हुए हैं आए हम सभी लोग भगवान का स्वागत करेंगे स्वागतम क्रिशना सरनागतम क्रिशना स्वागतम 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 क्रिशना कुपर करके स्वागत करेंगे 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 । अभी हमारी मातायस तभी बैठी रहेंगे कोई खड़ा ने होगा ऐसे निदो नहां दूपर कीजिए देखो आए है बिहारी जी सब मिल स्वागत करो देखो आए है बिहारी जी सब मिल स्वागत करो अजय और लदे वस्वदे जब ऊपर रक करके ले जा रहे थे तन घोर परसा होने लगी जमना जी की बाड आगई और जब बाड आगई और जब बाड आगई तो कनिया कहते है आरे जमना जी पिता जी को निकल जाने दो नहीं तुम मैं गोकुल नहीं पहुच पाऊंगा जमना जी ने का मुझे दरसंद देओ भगवान ने अपने पैर निचे किये इस्फर्स किये और सीरे चली गई है साथ आई हैं, साथ आई हैं, साथ आई हैं, साथ आई हैं, राधारानी सब मिले सागत करो, सागत करो, सागत करो देखो आए है विहारी जी अब रख गहे है गोकल में जाकर के जो की नंद वाभा की यह सुदा की यह जो तरकर लेकर के आ गए और लाला को वहां पर छोड़ कर के आगए हैं और कंस ने यहां पर कैते हैं उस कन्या को मारना चाहा कंस ने कन्या को मारना चाहा को कन्या आत्मान में उड़ गई तुम मुझे क्या मारोगे तुम्हें तुम मारने वाले ने जनम ले लिया है और अब बाबा जाब कर रहें अभी तक तो भयो ना है अभी तक नहीं हुआ है बहुत देर हो गई नंदा गई है यह सुदा के कर्च में कपड़े को धीरे-धीरे हटा रही है कैसो नहीं कि छोड़ा की जगे छोरी है जाये तो सोने का नवलखा हार चला जाएगा अब कपड़े को धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे किया है और दोड़ती भई कहीं बाबा अरे बाबा बाबा बधाई हो बधाई हो बाबा ने कहा अरे कावाद की बधाई है अरे बाबा छोड़ा भयो है बधाई हो बधाई हो बधाई हो, ऐसे नहीं पहले में कहुंगा बधाई हो तो आप कहेंगे बधाई हो, जोर से बोलो बधाई हो ऐसे काम लग मान चलेगा एक काम माताओं की संख्या ज predator एक माताओं के ऑच्राजास को जीतता है कौन हारता है, तयार है, माता है हमारी? इन पुर्सों से जीट जाएंगे आप? पक्ता? कौन-कॉन चाहती है के जीट जाएंगे? जोर से बुलना? बुलो मैयावद हाई हो! ऐसे बुला जाते हैं, मैयावद हाई हो! ऐसा नहीं कि घर में जाकर के पिटाई हो जाएंगे मेरे से चीतना चाहती थी छलो एक बार और बोलो जोर से बोलो मया वधाई हो दोना हांतों को उठा करके मया वधाई हो अब हमारे भैया भैया लाज राख ले न अपनी जोर से उनला इनको हराना है ठीक है था बाबा भधा लूए जो माईट से मत बोलो खिन के यूथ और उनके तो आप कपा है बिना मॉैट से बोलो ऑल कि इन अहिंग अ है कि इनो Study ? मैया वधाई हो वधाई हो वधाई हो आए और हमारे कनिया लाल को जो कोई भी माता पलना जुलाना चाहती है ठाकुर जी को उनका स्वाग्य कि आज ठाकुर जी का ब्रंदा बनके ठाकुर जी का पलना जुलाएंगे जोर से बोलना पड़ेगा जोर से बोले राधे राधे तो क्या अरे अरे नंद जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई नंद जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई नंद जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई आराम से आएंगी बाकी पीछे रहे पढ़ना बहुत बढ़ी है मस्ती वीदू करना है ठाकुर जी को जो कोई भी भैर देना चाहती है पल्ले में डाल देंगी तो नहार उपर कीजिए नंद जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई नंद जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई बजी रही आज बदाई देखो बजी रही आज बदाई देखो बजी रही आज बदाई जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई सो सो वारे बदाई लो तो सो सो वारे बदाई लो तो सो सो वारे बदाई लो तो लाखों बारे बढ़ाई नंद जुके अगिटा में बजी रही आज बढ़ाई और देखिए हमारे यहां कहते हैं ब्रंदावन से गोकुल हमारी गोपी आ रही है बड़ी असर धच करके बढ़ाई देने के लिए आए हम सब के बीच में हरी वो हरी बढ़ाई देखो रादे ऐसे आनंद ने आएगा आज भगवान का जनम है हाथ उपर कीजिये और मस्ति महरी वो अगे डावे बचे रहे हाँ जी पदाई देने के अगे डावे बचे रहे आदेशिये अगे डावे और देकर जोपी आहिए पर चमति कारसा हो गया लोकु हो गई बातीन दाले और दिकारसा हो गया लोकु हो गई बातीन दाले राती राते में चनद वावा की काडी हो गई काली खीफ में चनद बाती हो गई कडी जन्त जिप का कर द Hast Kitchen के ल्हुप육 आज बदाए नंद जुक यंगना में बजरे आज बदाए नंद जुक यंगना में बजरे आज बदाए आज बदाए नंद बदाए नंद ए रहूँ कि अच्छे के रादे बदाई चाहिए किसको चाहिए चाहिए ऐसे नहीं देंगे पहले नाच के दिखा तो देंगे और नंदी जुके यंगना में भजे रही आज बदाई बदाई कि अच्छे के अच्छे के लंगे लेक्षा बदाई अच्छे के लेक्षा बदाई बदाई भाई . . . . है वाै हैंघडू हर्कार कानो काने बात चली है सोचो हरे ब्रजवाला कानो काने बात चली है सोचो हरे के बाला नल्द ती गोरी असुदा गोरी लाला है कायो खाला नल्द ति गोरी असुदा गोरी भाला ने गयो काला यसे बताओ एक किस्को चाहिए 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 देखो नादे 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 जय कन ए क्णिया लाकि जय přेता है नादे नंद केया नंद भायो जय क unlock नंद केया नंद भायो जय कनिया लालिकि आति दिनी गोडा दिनी और दिनी पालकी नंद के आनंस मयो जे गनिया लालिकी आये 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 अरे? आरे, लाला जना मैं सुने आई ईस्वोदा मैया दे दे बददददददददददद नंदे दे करंद दे दे बनाई दे दे बद दद्द हुमन संसी ऑढ़े अंति दृत्ददद दसे करंददद दॉac आला जड़ना में सने आए नशना में आदे दे मनाए आला जड़ना में सने आए आला जड़ना में सने आए आए और अबनेदेर लाई दूर ऑजाना इसवी दिसे दर मंच तूर ओर जाए है आर्थी करते हैं कि अपकल की कथा तीन वेरे से साथ वे तक आज आप सभी के लिए जन्मों की बहुत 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 बढ़ाई और सभी भी बहुत लोग मंच वेसे नीचे दर जाए कि अब गुदे करते में सबीलों को मंच में से नीचे अब लाइग बस बस भी ने अब लेगे अपर देशयां बाट बस बस रहने को अबनी दे सकते सुवाट्स को आप सबीं लोग मंच में से नीचे हो इस अब लोग का देखिण प्रशाद की आरती करके जाएंगे भगवान की आरती रह चुकी है आरती करके जाएंगे प्रशाद की फूरी बेंगे है आरती योगी साथी सनी करें आरती होगी भगवान की होगा हुआल लोग माने जिकरी हैzen यह राती होँ है जैसा कि महाराजी ने आप लोगो बताया था कि एक था किस रूब में यहां पर आयोद की गीजिए अरे बाइद भी अच्छा रखो नहीं अरे मंच पर क्यों आज में अरे मेरी सुनी नहीं आ रहा है जैसा कि आपको बता गया कि आप प्रते दिन परिच्छत बनने के लिए नाम दिये जा रहे है कल के लिए जो हमारे पास नाम आएं उसमें कोई नाम नहीं है हमारे जो पास दिन के प्रते दिन के जो हीवान है कल के लिए यहां पर बैटेंगे कल के लिए यह कोई अपना नाम देना चाहता है नाम देना चाहता है यह उसमें कल के लिए पैसे नहीं है कर दा के सांबने उँआ पेटे हुए है उपना लाद गात उकते हैं जैसा कि महाराजी ने तब इनास्मंट किया था हमारे बंडारे की विश्ता क्य गई जो अपना अनदान के लिए पना नाम लिखाना चाहते हैं इस मंडल को अठ्क शादा देना जाते हैं उसके लिए हमारे मंदर के श्री वारिक जी हैं, हमारे सर्मा जी हैं, हमारे बिर्ला जी हैं, वह आपर बेटे हुए हैं, करभा के पर नाम लिखा सकते हैं जैसा कि आपरों को बता है कि कल मैंने जिन लोगों ने अन्दान के लिए अपना सहयुग दिया है वो अन्दान के लिए भागी बने हुए हैं उनका तो मैंने कर नाम लिया था लेकिन कल से जो आज मारे बास में नाम आए हैं मैं ऐसे उन अन्दाताओं का ऐसे उन महान बावों का जिसमें जो आज मारे पास नाम है श्री प्रवीन जोसी जी 501 बिमल सर्मा जी 1101 एक भक्त ने गुप्त दान दिया है उनका 1100 नाम नहीं बोलने के लिए बोले हैं बाविलाल चेजाजारी जी 1100 रुपे श्री आत्मा नाम सर्मा जी 501 च्री मनोज तिवारी जी 501 अर्देल सर्मा जी 501 च्री पुष्वा सर्मा एक अजार माविर फुषा नेमानी जी 1101 गुप्त दान आया हुए उन्होंने अपना नाम नहीं बोलने के लिए बिन्ति किया है उन्होंने पाँज़ा दिया है ऐसे मारवाव के लिए भारे दोनों आतों से तारी पिजिननी चाहिए जिन्होंने अपना दिल कोड़ करके इस मंडल के अन्होंने के लिए 5000 रप्या दिया है श्री हर्भुषा सर्माजी 501 आर्टी बर्माजी 501 रामनोज पाद्या जी 501 एंड के अक्रभाल जी 1001 ललू परिशाद पाल जी 501 लक्षीम देवी 501 विजैक सिक्षेना जी 111 रागव परिशाद सिंग जी 1100 इस प्रकार से मारे बा आज यह जो पुन का काम चला जैसे मारजीन विताया के फित्र जो दोस लगता है उसकी शांती के लिए यह सबसे बड़ा उपाय है इसलिए यह आप पित्र सांती के लिए वास्त दोस के लिए यहां पर यह जबेदी बनाई गई है जिनकी फूया के आती है तुपह 2 गंते आप लोग यह बाग लेना चाहें तो आप बाग ले सकते हैं आगे से आगे कार्करम में महाराजी को सौंपता हूं भराजी प्रपा करके आगे चले आर्थी करते हैं आर्थी चलेए हम पढ़नेची आर्थी आर्थी चलेए हम पढ़नेची आर्थी चलेए हम पर लेकर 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 कि अती के जो प्रानन प्यारो कि अती के जो प्रानन प्यारो अपना सर्व सिखिने को दीजे आरती बाले खिरस्त की जे आड़ती बाल ग्रस्त की की दे, आड़ती बाल ग्रस्त की की दे, बल दाओं कोण छोटो भईया, छोटो भईया, कज़वा कहके बोलत भईया, आड़ती बाल ग्रस्त की की दे, आड़ती बाल ग्रस्त की की दे, तो तिरी बोलने मतुर सुहावे, सखट संक के लत सुख पावे, आड़ती बाल ग्रस्त की की दे, आड़ती बाल ग्रस्त की की दे, आड़ती बाल ग्रस्त की की दे, आड़ती बोल ग्रस्त की दे वने मतुत भईया, माम ऍपास तो सकात्मेट ईंडाद्रवन दकमिन माम आपन के 집 माम आपन के solutions माम आपन के दिन रस remem आपन के दिन तुन Papur स्पर्वाकरसलाे दुनकी। हरिही ओम्चिद्ने नाजन्यमाया जंदा देवास्तानि धर्माण प्रमान्या सन्ना तेहना कम्माहिमानाहा सचंदर अभुर्वे साध्याहा संधी देवाहा नवचरना अरबंदयो हो वेरकमंद वस्वांजली समर्भयामी और यह स्रीर्यवाक अभागत्र महांपरानि की ज्यहों ल् estrut़ांगे लें इजए लोगिए देहरे ईकी Stunden की अतोरम का अठावन द्हुर्म का अधर्मका अधर्मका प्राणियोमे प्राणियोमे Esse entrepreneurs बिस्वका शाट अंधर्म की शाट अंधर्म की वह माता की अपने अपने गोर वबंद की जैजे स्री रादे कि जब्रहेएं सबी लोग प्रसाद की विवस्ता की गई है और विवस्ता की दिए हुआ हुआ हमारे कारे करता बाहर आप जब बाहर से निकले आप प्रसाइब करें आप जाएं जी आपको मालूम है वर्दन इला है वर दैंट चपन प्रिकार का भोग लगाईगा जो भक्त लोग देट इंट कल के लिए अपना भोग लगा सकती हैं वो अपना सामा लेकर के हैं आए शाब जाएगी आप लोग बड़े उट्रा से आम दय और उसके लिए जो चपन भोग की विवस्ता की गई है मंदल तो करेगा ही तेकिन आपके घर से थोड़ा भी कोई सामन आएगा आपको फुनिला मिलेगा इसलिए आप अपने घर से थोड़ा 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 भी जो भी सामन होगा को यहां पर अर्फित किया जाएगा और सभी भक्तों को पहले भी सोचित किया जा चुका है माराश्री से जो भी भक्त बंधू मिलना चाहते हैं वो प्रातयकाल ज dar 10 बाजे से लेकर के 12 बजे तग आकर के मिल सकते हैं पुन्दि बगla यो भी आपको यदि कोई कस्ट है संभी 100 निवादन हो सकता है और यदि नंबर लेना चाहते हैं तो काद्याले में संपर करके नंबर प्राप्त हो सकता है और जो भी बंदू यदि महाराश्री को अपना गुरू बनाना चाहता है तो उसके लिए भी आप काद्याले में संपर करकर के समस्ते जानकारी ले सकते हैं झाल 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 प्रफ्र अंदर कर या काड़कड़ब हो गया ए पुरा ब्रह्पांड है भगवान दिज rapid रिखाए बन है को छोह likely कि आवा सकता नहीं अपनीं अंदर 2022 के देख लो भगवान का दर्शन हो जाएगा इसलिए कहते हैं कि हम अपने अंदर देखें कि हम क्यों हैं कहां से आये हैं कि जैसे एक सेट के यहां पर कई नौकर काम करते हैं कि सुवैसे साम तक हुए नौकर विक्री करता है दुकान की साम के समय अपने सेट को हिसाब दे करके अपने घर चला जाता है जाता है कि नहीं जाता है तो बैसे ही हमारे लिए भी सुवय से लेकर के साम तक जो मेरा हिसाब है साम के समय भगवान के पास में बढ़ करके अपने दिन चर्या का हिसाब देना चाहिए फिर भगवान उस हिसाब को रख लेते हैं तिजोडी में रख देते हैं और जब तिजोडी कभी खोलते हैं तो ठाकुर जी को फिर हमारा याद आ जाती है और हमारा बिड़ा पार हो जाता है ठाकुर की तिजोडी में भी हमारा नाम होना चाहिए ठाकुर जी के भजन की फूजी में भी हमारा नाम होना चाहिए पहलाद ने तो कहें दिया हर जगे मेरा ठाकुर है हर जगे तुझ में भी है मुझ में भी है खड़क खंब में भी है प्रिन कशबू यह कहता है क्या यह जो खंबा लगा हुआ इसके अंदर बोले हां इसके उपर जो चीटी है उसमें है बोले हां भगवान हर जगे देखिए चाय हाती हो या पर चीटी हो भगवान कहते हैं जो आत्मा है ना चीटी में भी वही आत्मा है और हाती इतने बड़े विसाल हाती में भी आत्मा वही है आत्मा बड़ी और छोटी नहीं होती है आत्मा तो परावर है बस योनी योनी का अंतर है कोई योनी छोटी होती है कोई बड़ी होती है इसलिए हमें जिसमें हमने जनम ले लिया है वो सरीर बड़ गया है लेकिन आत्मा तो एक है और एक जैसी है और जब नर्शंग भगवान के किर्पा इस तरह हुई कि जब हरिनक सपुने तलवार को निकाल करके इस खंबे पर प्रहार किया चुटी के ऊपर प्रहार किया और जैसे ही प्रहार किया और इतने में हमारे भगवान प्रगट हो गए बुल नर्शंग भगवाने की जै जै स्री रादे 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 और युदोने के बाद में अंतिम समय में अपने गोधी में हिरन कश्रपू के लिए भगवान ने लेटा लिया है। जू बर्धान मांगे थे वो बर्धानों को ब्रमा के अलक कर दिये। उन बर्दानों को तोड़ा नहीं अलग से ही भगवान ने कुछ नियम अपना लेया जैसे कि हिरन कस्रिफू ने बर्दान मांगेते नामे अंदर मरू नामे बाहर बीच दहरी पर मारा था इसलिए साम के समय कभी भी किसी भी इंसान के लिए बीच दहरी पर नहीं बैठना चाहिए साम के समय बीच देरी पर दरबाजे पर दीपक को जलाना चाहिए परातहा सुवए सुवए बढ़िया रंगोली बनाना चाहिए दीपक जलाना चाहिए सुस्तिक बनाना चाहिए क्यों क्योंकि देरी पर हम बैठते नहीं हैं देरी पर हमारे निर्सिंग भगवान का अवतार दिखता है देरी पर बैठ करके भगवान ने जो की जो अधर्मी था जो हरनकस्पू था उसके लिए भगवान ने देरी पर बैठ करके हरनकस्पू का अवतार कर लिया था इसलिए धेरी पर साम के समय नहीं बैठा जाता है और अब तो साय ते धेरी नहीं होती है सेरों में कहां धेरी होती है पहले के समय में धेरी होती थी धेरी समझते होंगे आप लोग पहले में और अभी में बहुत अंतर है देखिए आज से बहुत साल पहले देखा जाये तो उस समय उम्र रहती थी एक हजार वर्स एक जीरो हट गया और उसके पहले और देखे तो 2,000, 1,0ORT वर्स तक जीते थे दिरे दिरे जीरो हटता गया, हटता गया, सो आगे, सो में से भी एक जीरो हटने वाला है कुछ सभात आज बताए उम्र कितनी है साथ, सत्तर, अस्सी तक चला जाएगा चलिए सौ वर्ष की उम्र है सौ वर्ष की उम्र में एक दिन में पंदरा गंटे का दिन होता है पंदरा गंटे की रात्री होती है पुरी रात हम सोते हैं कि नहीं सोते हैं तो सौ साल में पचास साल तो सोने में ही निकाल देते हैं पांस साल दस साल बच्पन खेले में कुंद्रे में निकाल देते हैं पांस साल विध्या अधन में निकाल देते हैं पांस साल साधी में निकाल देते हैं पांस साल कुछ कमाने में निकाल देते हैं पूरे हो गए सव साल बजन करने के लिए तो कोई समय बचा ही नहीं अच्छा अन्तिम समय में क्या करना चाहिए इनसान की मृत्व निकट हो तो उस समय इनसान के लिए क्या करना चाहिए भगवान का जाए अच्छा एक बात ओरे किसी के घर पर सूतक लग जाए किसी का जनम हो जाए या किसी के घर पर किसी का दियाहांत हो जाए तो कहते हैं कि दस दिन का विसे सूतक लगता है तीन दिन का तो विसे सरहता ही है और उसमें इंसान की मृत्तु आ जाए उसमें भजन करने ही सकते हैं मंदर जाने ही पाते हैं तो आप बताएए उस समें क्या करना चाहिए और कहते हैं कि अंतिन समय में अगर भगवान का नाम का उच्चारण नहीं किया तो मोक्ष मिलने वाला नहीं है क्या करेंगे उस समें मैं तो यह कहता हूं जिस समय सूत्तक लगा हो किसी का जनम हो वाला हो या किसी का द्यहांत हो तो उस समय एक ही मंतर है जिसका हमें जाब करना चाहिए और वह मंतर गुरू मंत्रा बिना गुरु के मोक्ष नहीं मिलता है गुरु मंत्र का जाग करें और देखिए लोग एक कहते कि इश्णान करके भजन करना चाहिए आपने इश्णान निक्या आपकी मरतु निकट आ तो आप नाम ले नहीं पाएंगे तो मुक्ष कैसे मिलेगा आप इश्णान कर रहे हैं आप और किसी क्रिया में उसमें भी मरतु आ जाए तो क्या करेंगे इसलिए गुरु मंत्र महा मंत्र बाना गया है गुरुर ब्रम्हा गुरुर विश्णु गुरुर देवो महेश्वरा गुरुर शाचार प्रम्हा तत्मै श्री गुरे नमा इसलिए गुरु मंत्र का हमारे लिए जाग करना चाहिए और कम करेंगे जिस देश में, जिस भेश में परिश में रहो आप कैसे भी रहिए जिस संग में जिस डंग में, जिस सतसंग में रहो राधारमने, राधारमने, राधारमने तो आप जैसे भी रहो लेकिन राधा रमन राधा रमन राधा रमन राधा रमन हमें सारणते रहें कैसे भी रहो और इसलिए देहरी पर हम साम के समय कुछ ना करें साम के समय कोई नया कार भी नहीं करना चाहिए जैसे की भोजन भी नहीं करना चाहिए नई विध्या का धन भी नहीं करना चाहिए साम के समय उस समय भोजन भी नहीं बनाना चाहिए ना कुछ खाना चाहिए ना कुछ पीना चाहिए उस समय सिर्फ भगवान का वजन करना चाहिए भगवान की आरती करना चाहिए हम साम के समय आरती क्यों करते हैं क्योंकि हमारा जो सूर है वो अस्त होने वाला है अंदकार आने वाला है इसलिए प्रतास कीजिए दीपक जलाए जिससे की रात्री में भी हमारे लिए कुछ प्रतास मिल सके कीमत दीपक की सोने की और मिट्टी से नहीं की जाती है कि उसकी कीमत और उसको जो देखा जाता है तो रोशनी कौन तेज़ दे रहा है कीमत उसकी उससे होती है वैसे इंसान की कीमत है इंसान के वैलू वही है जहां इंसान प्रतास मान है जहां इंसान के अंदर कुछ जप है इंसान के अंदर कुछ तपस्या है इंसान वहीं पर प्रतिष्टत होता है दूसरा वर्दान ना दन्य में मरू ना मैं रात में साम हो गया ना अंदर मरू ना मैं बाहर वीच देरी हो गया और मैं ब्रमा के बनाए हुए बारा माय में भी ना मरू इसलिए हर तीन साल में भगवान ने एक अलग से तेरमा माहे बना दिया जिसको हम आप सभी लोग पुर्शुत्तम माह कहते हैं जिसको लोण का माह कहा जाता है इस माह में पुजा करने से और एक मेने का बृत करने से बहुत फल प्राप्त होता है चार धाम की यात्रा करने का फल प्राप्त होता है अधारो पुराणों का चार वेदों का छे सास्त्रों का स्तर्वन करने का लाप्राप को ताहल पुर्शुत अम्माय में ब्रत करने मात्र से हरिन कसबू कहता है तुम मुझे मार नहीं सकते हो नारायन नर से ओण ना नारायन से भी न मरूँ बगवान ने का मिरा रूप देखलो ना तो मैं नर में हूँ और ना मैं नारायन में हूँ रूप दिखा दिया नरशिंग रूप हर ला भक्त प्रहला दस्त समन्विताः आज भगवान बुले तयो दितम सोभने वहा आज भगवान बहुत सोभायमान लग रहे हैं आज भगवान नर और नारायन का रूप ले करके आये हैं तो कहते हैं सब इसमें दिख रहा है अगर नर्षन भगवान के चेहरों को अगर सही से हम देखें सही से दर्षन करें तो इस चेहरे में पूरा ब्रह्मान दिख रहा है ना नरह ना नारायने ना अस्तर से मरू ना में सस्तर से भगवान ने ना खुन दिखाया है ब्रह्मा की बनाई हुई स्रस्टिश से भी ना मरू भगवान ने कहा मैंने ब्रह्मा को बनाया है ब्रह्मा ने मुझे नहीं बनाया है जड से भी ना मरू और चेतन से भी ना मरू जिसकी जड हो और चेतन हो उससे भी ना मरू भगवान ने कहा इसलिए मैं तेरे लिए नाखुम से मारने आया हूँ इसकी जड भी नहीं है और चेतन भी नहीं है नाखुम काटो तो दर्द नहीं होता है नाखुम काटे हैं तो कहां दर्द होता है और इस नाखुमों की जड भी नहीं है यह जड और चेतन है जड भी नहीं है चेतन भी नहीं है भगवान ने नाखुमों का प्रहार किया रनकस् उसमें से एक जोते निकली भगवान के च्रड़ों में विलीन हो गई और आंगे चल करके अब यहां भक्त पहलाद डर गए बहुत डर गए नारज जी लक्षमेजी के पास में पहुंच गए अरे लक्षमेजी अरे लक्षमेजी तुमारे स्वामेजी कहा है कोई पता है मुले नहीं पता दो दिन से गायव है मुले तुमारे स्वामेजी ने बहुत बिक्राल रूप बनाया है दर्सन करके आईए लक्षमी जी ने देखा यह रूप तो मैंने पहली बार देखा अब लक्षम जी से कहा कि अपने स्वामी को सांत कीजिए थोड़े सांत हो जाएं हातों में यह रख्ट लगा करके दो दिन से बक्रा रुख बना करके वैठे हैं लक्षम जी ने कहा मैं इनको सांत नहीं कर सकता हूँ यह तो अपने भक्त के द्वारा ही सांत होंगे पहला जी पास में गए तो पहला जी पास में जब गए तो आज है नर्शंग भगवान ने किस तरह का प्रेम किया गाय की तरह किस की तरह गाय देखिए गाय अपने बच्चों से कितना प्रेम करती है पता है आपको गाए के जैसा कोई प्रेम अपने बच्चों से दूसरा इंसान कर ही नहीं सकता है बोले गाए अपने बच्चों से इतना प्रेम करती है कि जब बच्चे को जनम देती है बच्चे में मलमूत्र लगा रहता है तो वह गाए अपने बच्चे को साब करने के लिए अपनी जोवा से कोई बलमूत्र को चाट लेती है अब बताइए इससे बड़ा और कोई प्रेम कर सकते हैं आज वही चाटने का काम नरसंग भगवान ने पहलाद को चाटा है अपनी जोवा से देवताओं की आखों में आशू आ गए पहलाद से कहां मांगिये क्या मांगना चाहते हो मांगिये पहलाद ने कहा भगवान आप मुझे देना चाहते हो तो दीजिए आज काल के बच्चे तो अगर किसी का पिता थोड़ा सा अगर अपने बच्चों की पूर्ती नहीं कर पाते हैं तो वो अच्छे अपने मात्ता का भी ध्यान नहीं देते हैं एक बार की बात है कि एक बैश्या थी एक भिया बन में गए बैश्या से संभ हुआ बैश्या ने कहा बोले हम आपके घर पर तो चलेंगे लेकिन आप अपनी माँ को घर से बाहर निकालिये उस पुत्र ने अपनी माँ को घर से बाहर निकाल दिया और बाहर निकाल दिया अम्मा तो भाई कहीं रहने लगी और एक दिन उसकी पत्नी कहती है मैं आप से साधी तप करूंगी जो आप अपनी माँ का दिल निकाल करके ले आओ तब हम तेरे से साधी कर लेंगे और ये पुत्र गया मास के पास में गया मा को मार करके और मा का दिल निकाल करके ले आया और उस इस तरी से कहा लेजिए मेरे मा का दिल है अब मेरे से साधी कर लो उसने का मैं तेरे से साधी कभी नहीं कर सकती हूँ बोली क्यों नहीं कर सकती हो अरे जिसने तुझे जनम दिया है जब तू उसका नहीं हुआ तो मैं तो दो चार दिन पहले मिली हूँ तू मेरा क्या हाल करेगा यह मैं समझ चुकी हूँ कि जिसने नौ माय तक गर्म में रखा हम उसके नहीं होते हैं अरे जिसने मुझे जनम दिया है हम पहले हम उसकी सेवा करें हम उसकी खुसामंद करें फिर हम तीर्थों पर जायें फिर हम विजनिस करें देख मैंसा कोई कोई नहीं ले जाता है कोई नहीं ले जाता है अरे पत्नी रूठे तो रूठ जाए दसवार रूठ जाए और पत्नी के लिए पती रूठे तो दसवार रूठ जाए पत्नी के लिए सास सुर्ग की पूजा करना चाहिए और पती के लिए अपने मात पता की पूजा करना चाहि इसमें उनका स्वर्ग ही उनके घर पर है चार धाम ही उसी घर पर है जिस घर में मात्पता की सेवा होती हो और जिस घर में मात्पता की सेवा नहीं है वो एक घर नरक के समान है कुम्भी पाक नरक बले ही तुम संसार की सुधा ले लो संसार सागरे मंगनम दीना माम करुणा निदे इस संसार सागर है और इस सागर में डूम के सब को जाना है इस संसार में तो वस भाई प्रेम की प्रेम की गंगा वहाते चलो जोत से जोत जलाते चलो और प्रेम की गंगा वहाते चलो इसलिए एक संसार में हम प्रेमी रहें धरमात्मा रहें दूसरों की शेवा करना चाहिए और भक्त पहलाद में कहा कि भगमान मुझे दीना चाहते हो तो आप मुझे एक ही वस्तु दो कि आप मेरे पिताजी के दिए अपने चरड़ों में इस्थान दीजिए और कुछ नहीं चाहता हो जिस पिताजी ने बच्पन से लेकर के आज जितने बड़े हो चुके हैं पहलाद जनम से लेकर के आज तक इस पहलाद के लिए घरन कश्चपु ने हमेशा दुखी दुख दिया है लेकिन यह पुत्र देखिए पुत्र अपने पिताजी के लिए इस्थान मांग रहा है संतान हो तो पहलाद की तरह हो संतान हो तो स्रवड की तरह हो संतान हो तो राम की तरह हो संतान को जनम देना बड़ी बात नहीं है संसार में संतान आ जाए संतान को अगर आपने संसकार दे दिया सुन्दर आच्रन दे दिया तो सब ठीक है अगर आच्रन और संसकार नहीं है तो सब बेकार है जब राम ने रावड का वद कर दिया तो रावड के लिए राम जी ने अपनी कोदी में लिटा लिया बाद में तो रावड रोने लगा मुले भगवन मैं बहुत बड़ा पापी हूं लेकिन बाव एक बात आपसे कहते हैं कि भगवान मैं आपसे हर चीज में बढ़ा हूं मैं हार गया और मेरी मृत्व हो गई और बहुत बात सकता है कि राम जी से बढ़ा है राबड प्रापड ने कहा सरवर्थम बाद हम रुशी की संतान है और आप एक छत्री की संतान हो मैं आपसे बढ़ा हूँ आप छत्री हैं मैं ब्रहमण हूँ आपका मनदर सोने का रहता है मेरी तो लंकाई सोने की है और मैं तीनों लोकों में सबसे ज़्यादा जानने वाला विद्वान हूँ और मैं ब्रहामण हूँ फिर भी मैं आपसे हार गया यह एक कारण था कि मैं आपसे हार गया हूँ मुले कौन सा कारण है कि हे राम, हे भगवान आप चर्त्रबान हो हम चर्त्रहीन हैं बस हम इसकी वज़े से यह हार गया आपका चर्त्रबढ़िया है और में चर्त्रहीन हों इसलिए अपनी संतानों को चर्त्रबान बना करके जाएं और जब चर्त्रबान बनते हैं तो कहते हैं फिर तो और किसी को दूसरी में फिल में जाने की आवस्सक्ता ही नहीं पड़ती है और आज वक्त पहलाद एक में फिल में गा रहे हैं क्या अब किसी माहें फिल में जाने गये अब किसी माहें फिल में जाने की हमें फुरसते नहीं अब किसी माहें फिल में जाने की हमें फुरसते नहीं अब किसी माहें फिल में जाने की हमें फुरसते नहीं दुनिया वालों को बनाने अब किसी माहें फिल में जाने की हमें फुरसते नहीं अब किसी माहें फिल में जाने की हमें फुरसते नहीं वलावसे रायरमने लावर लिखी में थाइक। इवारर खेस कर दो कर दोगा दो कर दो दो को कर दो कर दो हमाना लेता हमाना बॉब है कि दिल था जिसे में मेला बस गया है सब्सक्राइब कि दिल था जिसे में मेरा बस गया है सब्सक्राइब और अब कहीं दिले को लगाने जब ठाकुर की मिल जाए तो इस संतार से दिल नहीं लगाना चाहिए ठाकुर से लगाना चाहिए अब कहीं दिले को लगाने की हमें पुर सते नहीं अब कहीं दिले को लगाने की हमें पुर सते नहीं दुनिया वालो को बनाते दुनिया वालो को बनाते एक एहा है किसी में प्रॉद बेलादि कि एहा में पुरे में एक ए अद्धीकमैंड पही म्रेप्लब काकिन एक एहा है की ठीड वर्टॉ कर दो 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 दो कर दो किसी महन में जारी कि हमें पुर सत्तरी ये दुआ के है हमारे, बिल गई है साम से, ये दुआ के हमारे, बिल गई है साम से, बिल गई है साम से, बिल गई है साम से, अब कही आके विलाए, बिल हमे पुरसते ने, अब कही आके विलाए, बिल गई हमें पुरसते ने, दुनिया वालों को मना दे, दुनिया वालों को मना दे, भी हमें कुर सके दे, अब की से मर फिल में जाने, अब कही महें फिल में जाने, कि सब्थी दुनिया वालों के सब्थी दुनिया ओने, जाने, जाने, अब दुसरी में फिल में जाना है, तहां जाना है, चोर से वर रादे, रादे, जाने, जोना हाद उपर किजिए, हरी वो, बिला लो, कर दो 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 कि अब यहां जोबने लग जाएं आप लोग बास्तमिक ना जाने कैसे बढ़ दो आरे नाज नहीं दक नियों तो कम श्रेकम स्तालें तो बलाजाएं से हो कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, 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 क आपके दर्वार में अब कही सरको चुकाने कि हमें पुरसते नहीं दुनिया वालों को मनाने दुनिया वालों को मनाने दुनिया में तुनिक रखेए अब मी दी मैं भी दूम जाने कि हमें पुरसते गरी अब कही में हमिल में दाने कि हमें पुरसते गरी बेवपा दुनिया ये हम से पूछती है क्या हुआ ये दुनिया इतनी मतलवी है जब तक पैसे जेव में है तो दुनिया साथ में और पैसे ने है तो ये दुनिया भी साथ छोड़ देती है दो प्यार मित्र और सखा और फ्रेंड इस सब पैसे के मतलब ये है सुख का साथी सब जगत और दुख का नहीं है कोई दुख का साथी तो सर्फ साइया है सर्फ ठाको रहे जब किसी के ऊपर कुछ बात बिटण जाए तो पुछती है अरे भाज साथ क्या हुआ कैसे हुआ किसी के घर पर देहांत हो जाए एक्सिडेंट से कैसे तो नीच वाले जाते है एक्सिडेंट कैसे हुआ पुछते ये ना बताए ए आप कैसे गिर गए अरे उसको तो चोट लगी है तुम कह रहो कैसे गिर गए पेवपा दुनियाए हमसे पुछती है क्या हुआ पेवपा दुनियाए हमसे पुछती है क्या हुआ अब किसी को कुछे बताने कि हमें पुरी सती नहीं अब किसी को कुछे बताने कि हमें पुरी सती नहीं तुम्हा वालों को मनाने ओ दुनियाए हमसे पुछती नहीं पुछती नहीं कि हमें पुरी सती नहीं अब किसी में पुरी सती नहीं कि हमें पुरी सती नहीं अब कि हमें पुरी सती नहीं कि हमें पुरी सती नहीं अब कि हमें पुरी सती नहीं अब कि हमें पुरी सती नहीं हमारी भीया लोग तो बहुत देरे से उससे बोलता है साहों डर रहे हैं कि माताओं की संख्या जाना है हमारी कम है डरो मत हम आपके साथ में है है जोर से बोले है अभी भी कंजूसी है आप लोगों की एक साथ में बोलो जोर से बोलो है अंतो गत्वा है भगवानी की महफल सुन्दर है तेरी महफिल के दीवाने नसे में चूद रहते हैं तेरी महफिल के दीवाने नसे में चूद रहते भगवान के जो दीवाने हैं भगवान का जो नसा करते हैं वो भगवान के दीवाने हैं वो हमेसा नसे में ही रहते हैं लोग कहते हैं न हमें पागल ही रहने दो हम पागल ही अच्छे हैं अब कई लोग तो सरम से मंदर ने जाते हैं लोग क्या कहेंगे नई बहु है और यह मंदर जा रही है अभी से भक्ता नहीं बन रही है लोग क्या कहेंगे अरे लोग क्या कहेंगे उसको खुटिया पर टांग दो भगवान क्या सोचेंगे इस पर अध्यान देना चाहिए भगवान की नजर हम पर पढ़ जाएगी प्रसंसार की नजर की कोई आवसरता नहीं है कोई आवसरता नहीं है कहते हैं संसार में भगवान की नजर पढ़ने चाहिए और यहां पर आंगे चलकर के बंधो आप लोगं को बताया था कि कशप की दो पपनी थी एक का नाम दिती एक का नाम अदिती था तो दिती से हरन्या चो हरन्य कश्यकू का जनम हुआ था और अदिती के गर्वस में कहते हैं एक बार भगवान का प्रादर्वाव हुआ लेकिन कहते हैं कि अदिती गर्वति कैसे हुई अदिती के यहां कभी संतान नहीं हुई तो कश्प जिसे पूछा आप कुछ करिए कुछ बताइए कैसे संतान होगी बोले आप पयोब्रत कीजिए जिससे संतान की प्राप्ति हो जाएगी फाल गुनस मले पक्षे द्वादस्यायां यां तित्व। फाल गुनके फाल गुनस मले पक्षे फाल गुनके कहते हैं सुक्र पक्ष से हमारे लिए पयो बृत करना चाहिए द्वादसी तिथि के दिन हर द्वादसी तिथि को यह बृत करना चाहिए एक साल तक बृत करें ठाकुर जी की किर्पा आवश्च वरस्ति है और जब यहां पर अदिती ने बृत को किया गर्वती हुई अब देखिये लिए और यहां पहलाद जी के हां पर पहलाद का विभाय हुआ और कहते हैं पहलाद का विभाय हुआ तो पहलाद के विरोचन हुए और विरोचन के राजा वली हुए और जो वली है महाराज वली भगवान को बहुत भजन करते हैं हर समय भगवान की ही रटना लगाय हुए है और बली चाहते हैं कि हम अश्मे यक करें यक करना पूजा करना दान करना यह हमारे सनातन धर्म में हैं ऐसा यक तो बहुत बड़ी बात है अगर यक हमारे लिए दर्सन के लिए भी मिल जाए तो मन की सांता मन की के लिए सांती और हरिश्रणम और हमारे पित्रों के लिए सांती प्राप्त हो जाते हैं सांती मिले जाती है और एक बात इथार्प सत्त है कि पित्र दोस्त की सांती स्रिप भागवत कथा से ही होती है स्री मदवाग स्री मदभाग वतान मुक्ति ही सपता है वाचनम कुरु सपता है हम भगवान के चरत्र को सर्वण करें भागवत कथा है पापियों से पाप को है तारती ए। ए अमरे गरंथे मुक्ति पंठ पंचम बेद नी रहाला thankfully unfortunately बेठों वह party नहीं हो तो यह कता उसको भी तार देती है तो हम तो इतने जाना बड़े पापी नहीं कि हमारे मात पिता को है बुजरकों को पित्रों को भगवान नहीं ता सच्चे मन से ठाकुर जी की पूजा कीजिए सच्चे मन से कथा सुनिये आपके पत्रों का उधार हो जाएगा उधार हो जाएगा हमारी कुनली में कभी पित्रदोस रहता है पित्रदोस और काल सरप्योग दोस एक ही इस्तिती में बनता है आंगे ग्रहे राहू के तू घेर ले तो पित्र दो पीछे को घेर ले तो कहते हैं काल सर प्योग दोस हो जाता है अच्छा एक बात और वह आपको लोगों को बताते हैं मूल नक्षत्र में जनम बच्चे क्यों लेते हैं इसलिए ले लेते हैं कि किसी के परिवार में आपके परिवार में देहांत हो गया हो हम मुंडन नहीं कराते हैं बालों को नहीं बनमाते हैं तो एक निश्चत है कि आने वाली संतान मूल में जनम लेगे क्यों लेगी क्योंकि जब मूल लगेंगे तू भी आपको मुंडन करान काफिल बच्चों ने लिया होगा तो देख ले ना बात सकती ही है जिसके संतान मूल में आई उसके पता जी ने परिवार में दियान दुआ होगा वाल नहीं बनवाएंगे तो पत्र दोस हो जाता है और देखिए पित्र हमारे हातों में सभी तीर थे हमारे हातों में सभी तीर थे देव तीर थे पित्र तीर थे पुत्र तीर थे और तीर अच्छा एक बात बताईए आप देवों को लिए जल चड़ाते हैं तो कैसे चड़ाते हैं ऐसे चड़ाते हैं ना यह देव तीर थे कौ अच्छा अपने बच्चों को कभी कभी हम जल पिलाते हैं हाथ से तो कैसे पिलाते हैं हाथ को ऐसे लगाते हैं तो एक किसका तीर्थ है बच्चों का हम दान करते हैं तो कैसे करते हैं अन्म दान करोगे तो कैसे करोगे ऐसे भरोगो और ऐसे छोड़ोगे दान इसलिए करते है है कि हमारे संतान सुखी जीवन वतीर करें इसलिए करें हैं हम सुखी रहें कि देव तीर्थ हुआ कि पत्रों का तीर्थ हुआ और हम जल पीते हैं तो काहां से पीते हैं हम जल कोई पिलाएगा दिल तो कैसे पिता है ऐसे लगागा तो यह स्वयम का तीर थे हम आच्छमनी करते हैं तो यहां से करना चाहिए इस चंदर के इस्थान से करना जाए ऐसे डारेक्ट नहीं करना जाए जब भी हम आच्छमनी करें तो जल को लेकर के इस स्थान से जल को पीना च इसलिए कहते हैं अपने हातों की रेखाओं को देख लेना चाहिए क्योंकि इन इनी हातों में सारे तीर्थ है जिसने अपने करमों को नहीं देखा उसने कभी तीर्थों का भी दर्शन नहीं किया अपने कर्म प्रधान अविस्ट और कर्म प्रधान नहीं कि और आज वली अपना करम रहे हैं को यत कर रहे हैं वहर्मर में डाल देंगे जला देंगे क्या लाव है कौन खाएगा इसको के लोगत120 वह खोनके संसरा क्रों भग्वान नहीं है अगर भगवार नहीं होते तो ढख अज तुब पचास के लूंत हो गया हम रात को सोते हैं सुबह जग जाते हैं भी दिन भी बनाया है भगवार ने रात भी बनाई है अलग-अलग माहे बना दिये हैं बारिश के समय वह अशार आ जाता है बढ़िया बारिश होती है फिर बढ़िया सुन्दर सर्दी आ जाती है फिर गर्मी आ जाती है भगवान है तब तो यह सब हो रहा है और आंगे चल करके बली ने यक का अउजन बढ़िया कर लिया यक साला बढ़िया बना ली और यक के आचार है महराज सुक्राचार और सुक्राचार को बलाया है देखिए एक बार की बात है कि पहले तो जब बली ने यक का अउजन किया सुक्राचार थोड़ा सा रूट गए ब्रस्वति के पास गए ब्रस्वति ने कहा कि सरपर्तम गुरू को बुलाये आपकी गुरू ही इसे तो को पोड़ कराएंगे यक बढ़िया हो रहा था बढ़िया चल रहा था तो कहते हैं कि अदिती के गर्व से सुन्दर एक वालक ने जनम लिया और वह वालक और कोई नहीं वह वालक हमारे नारायन भगवान बनकर के आए हैं और भगवान बनकर के आए कितना सुन्दर शुरूब है उनका बुले बामन भगवान की जै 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 स्री राधे जै जै स्री राधे जै जै स्री राधे बामन आए है कैसे है की बामन नेना आपो के बामन नेना आपो के नौका के आदा जो इन में बस गया तो हो गया भव से पाँ जो इन में बसे गया तो हो गया भव से पाँ तो बामन भगवान कैसे है बामन उंगली के है कैसे है बामन उंगली के है बामुन नेना आपके नौका के अधार भगवान के नेत्र और हमारे नेत्र कैसे हैं किस तरह हैं नौका की तरह है आप लोगों ने नौका देख लिए नौका किस तरह रहती है प्रारम में पतली रहती है पर बीच में मोटी हो जाती है लाश्ट में पर पतली हो जाती है हमारी आख के तरह ठाकुर जी के नेत्र है और हमारे नेत्र है बामुन नैना आख के नौका के आधा कैसे हैं नौका के आधार नाव की तरह ठाकुर जी के नेन हैं अच्छा नौका में बैठ करके क्या किया जाता है इस पार से उस पार किया जाता है इसलिए ठाकुर की आखों की जो नौका है उस नौका मैं बैठ जाए और भव से बेड़ा पार हो जाए सागर पार हो जाए इतने सुन्दर भगवान के नेन है अच्छा गुरू गुरू तीन प्रकार के होते हैं कितने प्रकार के होते हैं तीन प्रिकार कि एंद में से सबसे अच्छा गुरु कौन है देखें लकड गुरु फकड गुरु और ग्यानी गुरु अगर गुरु सब्सक्राइब को काम है वह अलग अलग है इन में सरवस्रेश्ठ गुरु कौन है अगर गुरु सही है किसी का जगड़ा हो जाए और हम अपने गुरु के पास में जाएं बोले गुरु जी ऐसा ऐसा हो गया कुछ कीजिए और गुरु अगर अधर्वी है खराब है गुरु जी कहते हैं लो यह तलवार लो ले जाकर के मर के आउसको और एक होते हैं ज्यानी गुरु अगर उनके पास में भक्त जाए जगड़ा करके गुरु जी कहते हैं बेटा सब ठीक हो जाएगा ओम सांती ओम सांती बढ़ ज़िड़ा समझते हैं कि अभी रख तक बहुत गरम हो चुका है थंड़ा हो जाएगा तो अटोमेंटिक जगड़ा छोड़ देगा एक होते हैं फकड़ गुरु इससको आसाई देते रहते हैं आज नहीं कल सिकाएंगे कल नहीं पर्सों सिकाएंगे और एक गुरु होते हैं लकड़ गुरु इस सर्वस्रेश्ट होते हैं पुले कैसे हैं पुले एक गुरु है लकड़ी की तरह है जैसे लकड़ी नौका जो लकड़ी की नौका रहती है और इस नौका में बैठते हैं यात्री इस पार से उस पार हो जाते हैं बैसे ही बद्धी रूपी नौका मैं बेठार करके इस पार हेथ रोत पार देते हैं लेकिन वह गुरू उसी नोका उसी जल में डलेवां कर दे अकौब फैपने अफे मरती होगया को ईया सो हो गया कोई स्की को डॉक्तर हो गया गोई इंजीनियर हो गया लेकिन गुरु जी वही 50000 की नौकरी आज कर रहे हैं और विध्यारतियों को पढ़ा रहे हैं ऐसे गुरु ओते हैं इसलिए सरेल्व उस्रेश्ठ गुरु लंखड गुरु है लकड़ी की तरह करो लकड़ी को लकड़ी ही काटती एOS एक बार आपस में एक ब्रक्ष को कोई काट रहा था उस ब्रक्ष ने उस कुलाडी से कहा अरे कुलाडी मुझे क्यों काट रही है तो कुलाडी नहीं नहीं कहा अरे भाईया मैं क्या करूं आपकी जो समाज जो लकड़ी है न वो भी मेरे अंदर डली हुई है अब वो जब उठेगी तो मुझे तो काटना पड़ेगा इसलिए हम अपने परिवार को पहले एक करें समाज को एक करें हम अपनी कालोनी को एक करेंगे तो सायद आपस में कोई किसे को नहीं काटेगा सब भाई बहन बन जाएंगे सब को एक होना चाहिए तो भगवान कैसे है भगवान के नन कैसे है नौका की तरह है जोर से बोलना पड़ेगा और जोर से बोले है और तो भगवान है नौका की तरह है अब बामन भगवान ने जब जिनम लिया तो कहते हैं बढ़िया एक कमंडल ले लियो एक छत्री ले ली और बढ़िया आसन ले ली कुसा की और बढ़िया लमोट धार्ण कियो हुए हैं बहुत बड़ बड़े नेत रहें ठाकुर जी के बहुत सुंदर लग रहे हैं खडाओं को पहन करके और बली की य्ग्शाला के लिए प्रस्थान कर रहे हैं और हमारे बामन भगवान धेरे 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 चल करके बली की यक्जिसाला के शमीप आजाते हैं और जब यक्जिसाला के शमीप आए अब जब पास में आए अब बली ने देखा अरे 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 ए ब्रहमण देखिए कितना सुंदर ब्रहमण है यक्जिसाला के पास में ब्रहमण खड़ा हुआ है सुक्राचार ने कहा आरे बैट जाओ पूजा में बैट वो हमने कीजिए ब्रामण तो आती रहेंगे ऐसे बली ने कहा बोले नहीं मेरे यक्य में अगर कोई ब्रामण आ जाए तो मेरा सौभाग है क्योंकि आती थी देव भवा वो भिन बुलाय आया है सुक्राचार ने कहा कि ये ब्रामण नहीं है ये छलिया है ये ब्रामण जो दिख रहा है ये ब्रामण नहीं है ये कनया है छल ले जाएगा तुम्हे बली ने कहा अगर ये भगवान आये है बन करके तो मेरे से बड़ा कोई सौभाग साली नहीं है कि आज भगवान हमारे दरवार में आये है बली से रहा नहीं गया यप सालावमन से बाहर निकल करके और ब्रामन के पास में आगए बोले ब्रामन देटा प्रणाम बामन भगवान नहीं बोले मुहे बंद है अरे बोलिये देटा क्यों नहीं बोल रहे है कुछ चाहिए बावनले इस सिर लाया नहीं चाहिए अरे भोजिंद करना है नहीं करना है यक्डम जन्बत होना नहीं होना है बिभाय करना है नहीं करना है अरे क्या करना है कुछ तो बह Harvey Town है के बिशान हो गया अरे आप क्या कर रहे लुट जाओंगे लुट जाओंगे के अंब वल्य कराओं घुरुजी कि मैंने आपके जैसा मैंने भुरु नहीं देंगा गुरु तो तो यह कहते हैं दान करो पुंड करो और तुम मुझे दान करने से रोक रहे हो अरे ब्रहामन आया है मांगे मैं आज देना चाहता हूं और बामन भगवान कुछ बोल दी रहे हैं अन्तिम में कहा बुले महराज यह राजा वली भक्त पहला की वंसज बार बार प्रणाम करते हैं वताये क्या चाहिए कुछ मांगना चाहते हो कुछ लेना चाहते हो तो बोलिए बामन भगवानने का वोली ठीक है तो दीजिये दो गए वोले हाँ देंगे वोले संकलब करो अगर कोई एक आयके संकलब करो तो थोड़ा सतर्क हो जाना चाहिए कि आखिर संकलब क्या है को लिए संकलब कीजिए और जैसे आए और इसके बाद फिर कथा को सुनेंगे आए जो कोई भी पूजा करना चाहते हैं मारी माता वहन भाई आए एक वजन के मात्यम से भामन भाद का पूजन करते हैं बामन भाद की पूजा करने से अभी मैं आपको बताऊंगा तीन पेर धर्तिदान करने का फल परापत होता है आसा और और मैं चाहाथा हूं कि दीख्षर्ची से अब दीख्षिर जी तो भाई बड़े बहूत सरल है मेरे से आकर के जब मिलते हैं तो कहते हैं महराजी बगवान की किर्पा बहुत हो चुकी है और ऐसे हमारी मील के उपर किर्पा बनी रहे बोले लोग बस साथ देते रहें तो आने वाले समय में बहुत विसाल कथा करवाएंगे महराजी एक सपना है मैंने का वो सपना भी आपका साकार होगा और आप समस्त लोग उनका सयोग भी करेंगे और जोर से बुले राधे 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 जोर से बुले राधे राधे जोगन भे से बनाया जोगन भे से बनाया सवरिया तेरे लिए तेरे लिए जोगन भे से बनाया सावरिया दिरे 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 जोगने में इसे बनाया दिरे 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 दि मस्ती में आमें झायर रादे आमरी एक नहीं आगे हैं आज से नहीं एक यह एक नहीं आगे हैं तो नहीं दुदाओं पॉर मस्ती में हरी बहुँछ शीरा दे अस्ती में छुपने होए शीरा दे अस्ती में जुपने होए तोड़ लिया मिन जग से नाथा तेरे सिवा कोई नजर नाथा तेरे सिवा कोई नजर नाथा तू दिल बीच समाया तू दिल बीच समाया तू दिल बीच समाया तू दिल बीच समाया सबनी आते में देने देने दोगने में आदे दीवो तानी सेवा पडिना वी lihat सबस्क्राइब करो थो? इन आर है और क्या सा पिरी सूरत है दिल में जमाए सा पिरी सूरत है दिल में समाए वे साविरी सूरत दिल में समाई भी कहें मुझे भाविर आए साविरी सूरत दिल में समाई इमान कारी से बता की ये कौन कौन बगुवान से प्रेम करता है साविजी सूरत दिले में समाए साविजी सूरत दिले बें संबाई लोग कहे मुझे बाविरी आई जोग कहे मुझे बाविरी आई ऐसा रूप ढिखाया तुने ऐसा रूप ढिखाः ऐसा रूप ढिकर सब दिया आरे लिए, पेरे लिए जो गंडीरों पे बनाया समधिया देने दिये, देने दिये जो गंडीरों पे बैतने दुरहा को पुटाते चाली बाए बस्ती में गुमते होए जो गंडीरों आज भगमान आने बाजे हैं कुछी समय बचाए जाया से दनार भाए सभी के हाद दुपर उने से हरी बो मुझा बाए वाटके ज़ी दोसे देडा वाटके ज़ी दोसे देडा इन बताइए व्रंदावन में बाक्य भीहारी के दस्तन किस-किसने क्या दुगर करो आपनों को पता होगा फड़ा लगता और खुलता है वह जो लगता खुलता है कि कोई नजर ना मिलाले क्योंकि बाक्य विहारी के नेन है प्रेमी और जो नजर मिला लेते हैं तो भगवान हुनी के ही हो जाते हैं लसुन हान उड़ा करके जेर से बिल येकरा हैं तो भीन्धिया के हैं तो भीन्धिया में प्रूर जादा आपका दिल भागू कि इस ने चुराया You 19 थे ने करें इमांदारी हात जोगांदी में शिबना और मंध्री तो दोना जूड़ा एंआ ऐट इसा Capital कुष्वडआया तुने ऐसा दिलिकर्ड़ाय या तुने झालि दनितो दोलिक्स नाड़िया दिरे लिए दिरे लिए जो गड़ी मेंसे बनाया सावालिया दिरे लिए दिरे लिए जो गड़ी मेंसे बनाया रावो पुशी करि struct見て कर दो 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 अबाँना कंचे लेकर नहीं है जोगने बेसे बनाया, जोगने बेसे बनाया, सबरिया, तेरे लिए, तेरे लिए, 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 जोगने जो गट बेस बनाया जो और से बोलना पड़ेगा और जो और से बोलिए आज यहाँ पर बली ने भी जोगन का भेस बनाया है और जब ऐसा भेस बनाते हैं तो कहते हैं भगवान भी तुरंत दर्शन देने के लिए आजाते हैं और आज यहां पर बामन के दरवार उपर भगवान आये हैं और संक्लब का कहा चोके पुराओं मारी दिननाओं आजे मुझे प्रिया घर आवे और आज मुरे पिया घर्या में के खबरे सुनाओ जो आज कुसिरे मनाओ जो आज मुरे पिया घर्या में के आज मुरे पिया घर्या है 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 जब कोई हमारे दर्वार पर आजाए नगर में आजाएं तो हमारे लिए संदर चौप पुराना चाहिए रंगोली हमारे लिए बैसे डेली दिन दर्वाजे के सामने हमारे लिए रंगोली पारना चाहिए रंगोली बनाना चाहिए ना जाने किस भेस में कव आ जाएं भगवान कोई पता नहीं है एक बार की बात है एक सेड़ जी के यहां पर एक भिकारी आया तो सेड़ जी तो घर पर थे नहीं शेठाने जी घर पर थी और उस विकारी नहीं है कहा माताजी मेरे पास में कपड़े नहीं है मुझे कपड़े दान देदो अंदर से वह शेठाने जी कई कपड़ों को तो लाइं है पैयंट और सफलाई है सबसे सारे बटन निकाल लिये और पैयंट में जो कि रोब था वो निकाल लिया और दान देती हैं हां हां ऊपता है This यहां प्रैक बेटनों को निकाल ले सारी तो विकारी है और उस उन कपड़ों को ले जाकर के एक दिन पहन लिया दो पांच-दस दिन बाद कि और एक मंदर में जाकर के बैठ गया अभिक्षाक मांगने के लिए और एक दिन की वात है कि वही सेड़ जी अपने रिष्टेदारों के साथ में मंदर गए दर्सन किया बापस में आये तो उन विकारियों को दान कर रहे थे और सेड़ जी की नजर उसी विकारी पर पड़ जाती है जिस से विकारी को शेठानी जी ने कपड़े दिये थे सेड़ जी कहते है ओ भ्हांचमे नमबर का विकारी है वो मेरा बेकारी है बोले तुम्हारा बेकारी है तुम्हारा वहनोई लगता है तुम्हारा ससुर लगता है तुम्हारा जमाई लगता है तुम्हारा साला लगता है तुम्हारा भाई लगता है तुम्हारा मामा लगता है तुम्हारा कौन लगता है तुम्हारा लगता नहीं है फिर कै जो कपड़े पहन रखे हैं वो मेरे हैं इसलिए वो भिकारी मेरा है एक भक्त कहता है अरे मूर्ख जो तू कपड़ों को दे करके भिकारी को अपना बना सकता है तो कुछ भगवान को दे दे और भगवान को भी अपना बना ले कि जिसको कुछ दे करके मेरे ठाकुर की याद आ जाए मेरे गुबंद की याद आ जाए ऐसी कोई वस्तु कभी भगवान को समर्पित किये ऐसे भी वस्तु हमारे पास में होनी चाहिए जो हम ठाकुर को दें ठाकुर के पास में हमारा कुछ न कुछ जरूर होना चाहिए हमारे पास में तो बहुत है ठाकुर का दिया हुआ मुझे तुमने दाता बहुत कुछे दिया है तेरा सुक्रिया है ना मिलती दी हुई दात तेरे ना मिलती दी हुई दात ते तो क्या थी जमाने में आउकात मेरी हमें भगवान का सुक्र यादा भी करना चाहिए कहे ठापुर तुमने अच्छे परिवार में मुझे जनम दिया सब कुछ अच्छा दिया है सरीर अच्छा दिया है बच्चे अच्छे दिये हैं अरे किसी को पतनी अगर अच्छी मिल जाए तो समझ जाना सबसे बड़ी करपा भगवान की यहीं पर है क्योंकि इस्तरी सुरग बनाती है इस्तरी नरग बना देती है अगर घर की इस्तरी घर की बहू घर की बेटी ठीक है तो कहते हैं नरग को भी सुरग बना देगी अगर खराब है तो चाहे जितना कमा लेना घर में कभी वरकत नहीं हो सकती है क्योंकि आपकी इस्तुरी आपकी घर की इस्तुरी ठीक नहीं है घर में बढ़िया भोग लगने और जब बली से पामन ने कहा संकलब करो क्यों देरी कर रहे हो भूल गए बली ने कहा संकलब को हम कर देंगे उसी के लिए हूँ अब सुक्राचार ने सोचा कि मेरा सिस्त लुट रा जा रहा है ऐसा कोई गुरु नहीं है कि अपने सिस्त को आँखों देखे लूटते देख ले कोई गुरु नहीं चाहता कि मेरा सिस्त लुट जाए सभी गुरु चाहते मेरा सिस्त ठीक रहे और जो सिस्स ठीक रहेगा तो गुरुजी ठीक रहेंगे और संगलब करने के लिए कहते हैं जो कमंडल होता है और जो जैसे गंगा सागर रहता है गंगा सागर से जल को लेने लेने के लिए तयार हुए वली तो सुक्राचार ने क्या किया छोटा सो रूप नया और गंगा सागर के कमंडल के उस छित्र में बैठ गए जल नहीं आ रहा था कि बली ने बहुत किया पूरा उपर से टेड़ा कर दिया जल नहीं आया है क्योंगि अच्छत पुस्पाणी ग्रहित्वा जब तक अच्छत पुस्प नहीं होगे जञ नहीं होगा द्रब्यमचा जल माद आया हा संकल्पम कुरिया रहा जब तक द्रब दर्षणा और जल नहीं होगा संक्लब कैसे होगा वली भी सोच रहे हैं जलनी आ रहा है बावन्य का चिंता मत करो वली संक्लब हो जाएगा मेरे पास में उपाय है कुसकी आसन्थी उसमें से एक शीख निकाली और उस छित्र में गंगा साकर के डाल दी तो कहते हैं या सुक्राचार की एक फूट गई कियो और अि कू nap को फूट गई कि अरे का खिसलिये और एक इसलिए नहीं फूटी की एक अंक से तो टद्रहर सबПрाचारी ये कड़ा रहे थे तो अच्छा काम था और दूसरी कि आखसे इनका सिस्दान कर रहा तो तान करने से एब बंकर रहा था रोक रहे थे इसलिए अधर्मी की वाइख थी वो भूट गई और धर्मी की धर्मात्मा की जो आथ वो वचिक सबक्राचार के और जो कोई दान करें तो रोकना नहीं चाहिए पचास का क्यों दे रहे हो दसका दे दो कि लोगों को मैंने देखा है माताएं तो इतनी होस्यार होती है अगर किसी के पति हजार रोपे निकाल रहे हो अरे रहने दो मंदर में तो आए दस से कम चल जाएगा रही है है कि लेका ही माता है अपना दिल खौल देती है भगवान के परती एक से सब लोग बागवान के परती अपना अपना दिल खोलते हैं ति इसलिए सुपकर अचैगर भणाद में बैठ गए बढ़िया जल लेकर के संकल्व किया अब आफ इस संक्रम के लिए imagine मुले वत एक जी चाहिए बोले तीन पैयर धर्ती चाहिए अ हम बली नहीं कहा तीन पैयर में क्या करोंगे आ संव के ठीक से नहीं मैशेगी आभी तो डमया है अंगे बढ़ जाएगो तो पतण ही परिभार कहां रहेंगे तेरे बुले तीन पैर दो जाना चाहिए कि तीन पर दे दो कि लिए एंसान को तीन पffen 알았어 जाए के कि आव कि मुंबे में धर्ती नहीं एक प्रत करें हम कि तो टोई धाम में कर मंदर बन रहा हो कॉसला का निर्मान हो रहा हो तो 3 पैर जितनी धरती हो थे उसका दान करना चाहिए पैसा देना चाहिए इसलिए तीन पैर धरती दान करना आवस्थ है बहुत आवश्चक है एक ब्रिक्ष लगाना आवश्चक है अब तीन पैर का संगलब हो गया अब पहले पैर में बामन भगवान ने क्या किया ऊपर कई सभी लोकों को नाप लिया और दूसरे पैर में नीचे के लोक नाप लिय हो अतल बितल तलातलर साथ Chuck त्ल हमातल पाताल लोकानफ परिभागे तुimsutनो पैर में पूरा सब किछ ना उत Kennes और वली से कहा राजन आप तो कह रहे थे और पैर मांगो दो पैर में पूरा सब कुछ ना पलिया तीसरा पैर कहां रखो बचन बद्ध हो तीसरा पैर रख बताये कहां रख रहे वली ने कहा माराज ये बताये कि धन बड़ा होता है कि धन का मालिक बड़ा होता है वले मालिक बड़ा होता है वले आपने मेरा धन ले लिया मैं उसका मालिक था कि तीसरा पैर हमारे ऊपर रख दीए भगवान ने तीसरा पैर ऊपर सफर्स कराया है और कहते हैं आज वली रोन से लगा है तो लो रहा है कि भगवानने कि चलो वली अब मेरे से मांगो क्या मांगना चाहते हो को कई को कि कि स». दर्सन दें तो भगवान से संसार की वस्तु मत मांगना प्यारे थाकुर मिल जाए तो थाकुर को तो थाकुर से ही मांगना चाहिए कि अब और वोज सकते होता होता रहे मुझे हमेसा अब वो दरसन तो ड्वावान बना लिया भागुवान बाँचमेन बन गये केटपर खड़े है अब तो राजा बली- जेरा गरता है बार बार कभी अंदर कभी बाहर ख़त लक्ष्मीजी के पास नारच जी गई नारच ने कहां हे तम्रेन नारें जी को है मिध्या में नहीं है पता многdhi दिहिए पाली-धन संसार की मालकिन का पती संसार की मालकिन है लक्षमी जी और लक्षमी जी का पती आज नौकरी कर रहा है और वो भी द्वारपाल की नौकरी कर रहा है वाश्मेन की नौकरी कर रहा है लक्षमी जी के पास मिलारण जी गए औरे तुम्हारे पति तुम तो संसार की मालकिन बनी हो और तुम्हारे पती छोटी-सी नौकरी कर रहे हैं कि मैने शंसार में भी बहुत देखा है कहीं लोगों की यह देखा है कहीं मैंने माताओं को को देखा है कि इस तरी को को देखा कि अपने पती से बरतन मगेरा साथ करवाती है जाड़ू लगा लगवाती है पत्नी है नौकरी कर रही है और पती कम कमाते हैं तो पत्नी ने अपना प्रभाव पत्य के ऊपर डाल दिया अब पती वेचारे सीधे हैं जाड़ू लगा देते पती भले ही एक रुपे नहीं कमाता हो चलो ठीक है आप पैसा कमा रही है तो ये तो नहीं कि धर्म को ही आप नश्ट कर दें धर्मों रक्षती रक्षत हाँ धर्म करेंगे आप धर्म की रक्षा करेंगे तो धर्म आपकी रक्षा करेंगा इसलिए पती के लिए अपना परवि सुर्माने कैसा भी हो अच्छा माना इस संसार में भी बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं जो अपने पती से प्रैम करती है जीवन साथी है जीवन साथी तो एक रहता है जिसके उमली को पकड़ करके हमें संसार से भव साधर पार करता है पत्नी कहीं नहीं जाए पत्नी मंदर भी ना जाए पत्नी पुजा भी ना करे पत्नी जाप भी ना करे पत्नी इश्नान भी ना करे तो कछू बात ना है पत्नी तो सरफ अपने पती के चरण को इस पर सकर ले सब तीर्थों का फल मिल जाता है एक वाद बताएं आज से लगबग 50 साल पहले या 100 साल पहले इस्त्रियों को दीख्षा नहीं दी जाती थी और इस्त्रियों को दीख्षा लेने का कोई अधिकार नहीं कोई अधिकार नहीं हों कहीं दीख्षा नहीं लिए कोई बता देज फ्रमें सुरीद दीख्षा लिए jos क्या है मैं कुंसम लिए मान विश्नौ दीख्षा बीड़ा नाम नादीकार कठासर में पाकी है तत्त्रों क्या मी जाता है और इस्त्री के लिए देवी के लिए यग्लों कुंद से पेहन ने का कादिकार तो गुरु दिक्षा लेने का अधिकार कहां से हो जाएगा ले हमारे डre देवताह और देवियों में ले लए कर एक गुपबित नहीं पहनाते गुरु दिक्षा और देवियों में देवी के लिए कभी नहीं पहनाते हैं गुरु दीख्षा में पहनना पड़ता है क्योंकि कि इस्तरी के लिए दिख्षा इसलियिना चाहिए क्योंकि उसके पति को दीख्षा लेनी चाहिए जब पत्नी का विभाय नहीं होता है तो तीन लर्का यगूप भी पहनता है और विभाय हो जाता है तो छे लर्र हो जाते हैं तीन उसके हैं और तीन उसकी पत्नी के हैं इसलिए विभाय के बाद में पुरुस छे लर्का यगूप भी पहनता है इसलिए पत्नी को दिख्चा ल अब लेकिन कल्यूग है भाई चलो ठीक है अरे दीच्छा लो तो सही खंसे कम भगवान का भजन तो होगा इसलिए दीच्छा लेने लगे हैं कि मैंने आपको एक दिन और बताया था कि कि हमारे सनातन धर में इस्त्री सूत्र दुजबंदू नाम त्रिय सुर्टीना गोचराहा मैं एक चीज का बहुत जाना व्रोध करता हूँ मेरा अगर कोई स्थ है मेरे से कहेगा महाराज ही आप इस बेट में भी नहीं तो क्या मैं एक लड़की की कता करवालू मैं एक करता हूँ अगर लड़की की कता कराओगे तो मेरा शेぎ disposta मैं कभी तुम्हें याद नहीं करूंगा वोले क्यों महाराज आप तो इस तरी का ब्रोग करते हो मैंने का मैं इस तरी का सम्मान करता हूं मैं ब्रोग नहीं करता हूं मैं पाप नहीं करने दूंगा क्योंकि इस तरी मासिक धर्म से होती है और अगर इस तरी मंच पर बैठेगी बेट पहुत दिन पहले फाइनल हो जाती है कई इस तरी, कई महलाएं, कई लड़की मासिक धर्म होकर के भी मंच पर बैठकर के कथा सुनाती है बताईए पैसे के चक्कर में ये कितना बड़ा पाप है कितना बड़ा पाप है इसको रोकना होगा लेकिन कल्योग है, बस आँख सिक जाए, लोग देख ले, बस ठीक हो गया ये नहीं होना चाहिए धर्म की अच्छा करना है अब कल्योग है, कल्योग तो पढ़ना ही है कल्योग का पता क्या है, कैसा कल्योग आना है कल्योग पता है कैसे आएगा, आने वाला समय कैसा होगा भाई-भाई को मार देंगे जान से और आने वाले समय में मनुष्ट की बुद्धी पसु की तरह हो जाएगी पसु खराब नहीं है लेकिन पसु की यूनी खराब है आने वाला समय पसु की तरह पुरुष अपना जीवन जीएगा आप लोगों ने देखा होगा पसु में एक मासे दो बच्चे जनम ले रेते हैं तो आने वाले समय में उनमें रिस्ता नहीं रहता है रिस्ता नहीं रहता है उनमें तो आने वाला समय भी पुरुष भी ऐसा ही घर लेगा और हो गया है मैंने ऐसे से लोगों को देखा है सगे मौसी के लड़के ने सगी मौसी की लड़की से साधी कर ली सगे चाचा ने सगी भतीजी से साधी कर ली सगे मामा ने सगी भारिजन से साधी कर ली यह क्या हो रहा है कोई रिस्ताई नहीं रहा यह क्या है इस मनुस्थ की सोच बिगड़ती जा रही है कोई होसी नहीं है कि हमें क्या रख कैसे रहना है क्या करना है हम अपने जीवनम को सुधा रहे हैं हम अपने बच्चों को सुधा रहे हैं हम अपने सनातन धर्म की रक्षा को करें जब हमारा धर्म ही नहीं रहेगा तो हम कहां रहेंगे तभी तो धीरे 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 धर्म सुनना है अब या लक्षमी जी से कहा जोर से बोलिये राधे राधे और जोर से बोलिये आज रात्री के 12 वजे तक कथा होगी कि कितने वजे तक होगी कि कितने बजे तक क्योंकि रात्री के बारा वजे ही कनिया का जुनम हुआ था तो कौन-कौन चाहता है कि बारा वजे तक करता चले कोई उठेगा तो नहीं सही में चलो देखते हैं जोर से बोलिए तो यहां पर और यहां पर लक्ष्मी जी गई है अब लक्ष्मी जी ने कहां मेरे पती नौकरी कर रहे है और मैं संसार की मालक इनूं यह मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है लक्ष्मी जी बहन बन करके गई है और आज वही रक्षा वर्णन का दिन है अब बहन बन करके गई तो आप देखें आज काल की बहन भी अच्छी है डिब्बा एक लोका होना चाहिए मिठाई धाई सुग्राम होनी चाहिए दिखना चाहिए मिठाई तो यह की खाएंगे भाई और रक्षा बंदन बान करके फिर तो बनारस की साड़ी चाहिए चनरी की साड़ी चाहिए फिर तुम मान बहुत लंबी हो दिये तो वही रक्षा बंदन लेकर के लक्षमी जी गई है और लक्षमी जी गई राजा वली के पास में वले भीया मैं तुम्हारी वहन हूं आज अच्छा दिन है आओ रक्षा सूत्र बान देते हैं अब है आज अवध्धो वली राजा दान विंद्रों महावला तेनत प्रतिवन नामी रक्षे माचला माचला हा रक्षा शुत्र को जैसे ही पांदा भाणी ने कहां वली ने मांगे वहन क्या चाहिए बोले भाण देंगे आप मुझे हां देंगे बताए क्या चाहिए कि एक ही तो बैने तुजी तो मेरी प्यारी बैने मांग क्या चाहिए कि बहुत देना चाहते हो तो जल उठाएं जो जलका कहा क्या करेगी जल से संखलब करेंगे वली समझ गए पर एक कोई साधर निसक्री नहीं आपको साधर भात नहीं कि समझ चुके हैं सोच रहे हैं अगर संसार की वहन है तो जो मांगेगी वो मैं इसको दूँगा और अगर यह संसार की मालकिन है तो यह मेरे से आज मेरा सब कुछ सब ले ले और आपस में सोच रहा है अंदर ये अंदल आज मेरे से बड़ा कोई धन नहीं है मेरे से बड़ा कोई भी भक्त नहीं है आज भगवान की किरपा मेरे उपर कितनी है कि आज भगवान की किरपा ने मुझे कितना बड़ा भक्त बना दिया है कि मैं हर समय भगवान की सेवा कर र कि मालकिन आज मेरे से कुछ मांग रही है मांग यह वहन बोले आपका जो द्वार पाल है बस वो दे दो और मैं कुछ नहीं चाहती हूं बली समझ गए यह तो लक्षमी जी है और नारायन को बुलाया ओ आजाए आज से आपकी नौकरी पूरी हो गई अब रिटार्ड हो चुके हैं और आपको रिटार्ड में य제 पंड है और ये आपको आपकी पत्नी फंड रूपी आपको पकड़ा जेते येई लक्षमी है पासी मैं फंड में और कुछ नहीं है यही लीजिए वह वहगवान भगवान अ हमको गए है कि वली ने फिर बढ़िया और यकितिये दान किया पुन किया अन्तो गत्वा यहां पर बताते हैं कि संत स्रोवनी सुग्रेव से परक्ष की परश्ण करते हैं धर्म क्यूं सरडंबर जहाद धर्म क्या है और पाप का बाप कौन है पाप का बाप कौन है पता है किसी को कि पाप का बाप कौन है पाप का बाप है बंधो एक बार क्या हुआ एक महराज थे बहुत अच्छे थे इक्रम कांडी थे सवच्छा था उनका एक दिन की वात है कि ब्रतम्चानी वर्त्यम्ह इती ब्राम्मणम्ह ब्राम्मण हैं कर्मन वलिष्ठा क्रमनों गती ही वलिष्ठा करमनों गती ववेकंतु चमास द्यहां संसार बंधनाथ 454 सर्फ रंश्छन यंग 5 कि बंधन तो हो तो पूजा का हो बंधन हो तो आर्थी का हो कि सुवे साम हमें वगवान की पूजा करना ही है और तो पंडित जी थे वो कथा कर रहे थे एक दिर उनसे किसी ने पूचा महाराज यह बताई यह बाप का बाप कौन है महाराज जी ने का मुझे नहीं पता और जिस इस्तरी ने पूचा वह एक वहस्या थी तो भूले नहीं पता तो भूले महराज जी लीजिए एग पांसो का नोट प्रणाम करते हों कल आप मेरे घर पर आया आना आप पंड़ जी घर पर पहुंच गए उस इस्त्री ने फिर एक गांदी जी दिये अच्छा ये बताई महाराज सब ठीक है जो खलाओगी वो खालेंगे एक फर नोड दिया बड़ी अथाली लग गई पुले क्या बनाएं कच्छा या पक्का बुले जो आपकी इक्षाव वो बना बनाया थारी लग करके आई इसको पा लीजिए में ऊर्माराज जैसे इसे पाने के लिए तयार व उए उस इस्त्री ने के कि महराज की गाल में एक तमाच्या जड़ दिया महाराज पाप का बाप है तुरशना पाप का बाप है लालच जिसने लालच किया है वही पाप का बाप है कि तुम पैसे के चक्कर में एक बेस्या के घर भोजर करने चले आए इससे बड़ा और कुछ बाप हो सकता है क्या ये भी नहीं पूछा कौन हो भोजर कैसे बनाया है नहाया है कि नहीं नहाया है कि ठाकुरिक्त की होती है कि नहीं होती हैं कि जिसके अंदर तुष्णा आ लेते हैं तो कहते हैं उनकी हाय उनको लग जाती है वो कोभी अच्छे से सुख में अपने घर में नहीं रह पाते हैं तो यहां जो आप लोगोंने दुरुप जी कि कथा सुनी दुरुप जी का विभाए सिशु मार्य की कन्या भ्रमी के साथ में हुआ था और दुरुप जी के दो पुत्रुदे कल्प और बतसर आंगे चल करके इनके यहां अंग हुए अंग के यहां बैन हुए बैन के लिए मन्थन किया गया बैन के लिए कहते हैं मचली ने निगल लिया था तो मचली एक महराज राजा के घर पर पहुंसती है तो कहते हैं बैन का मन्थन किया गया बैन से फिर कहते हैं प्रतु महराज हुए है प्रतु महराज ने अश्मे यक किये है इंद्र घबडाने लगे और घबडाने लगे तो भगमान से कहा भगमान आप दरसन दो दो नहीं तो हमारी पद्वी चली जाएगे और भगवान ने दर्सन दिया प्रतु महाराज से कहां मांगी ये क्या मांगना चाहते हो प्रतु महाराज ने कहां भगवान मुझे आप देना चाहते हो तो मुझे दस हजार कांग दे दो कितने कांग दस हजार कांग दे दो भूंओ न मोणे करोंगे अझार में तो लोग दो कानों से ने तुम'm сумी do है नहीं भूस gefष है करने मिल में कथा हो रही है कई लोग अपने अपने प्लैट में रह रहे हैं किसी किसी के दो प्ले खराब हो चुके मोले कहां से कहां यह कठा चालू हो गई कहां से महाराज आ गयी एक माए हो गया अभी समझान बंदर नहीं हो रहा है बहुत प्रेशाननेंद बच्चे पढ़ा नहीं रहें अरे मैं करने कज़ोन कुछ का दो जिसको नहीं पढ़ना और जिसको को पढ़ना है तो लाइट भी नहीं है फिर भी पढ़ लेते हैं यह तो मिपें है कि कथा से बढ़कर क्या है इस भग मानखों को करो करने के लिए पढ़ने की आवसक्ता नहीं है निनयों कि सौर होड़ा है क्य chi कि इसको पढ़ना है तो चाह जैसा सोर होता रहे है कि सब पढ़ लेते हाँ जम मानेंगे हम कि घर में कोई बात ही नहीं करेगा टीवी चलीगी लडाई भी होगी जगडा भी होगा घूमने भी जाएंगे यूटूब भी चलाएंगे मुवाल भी चलाएंगे इससे पढ़ाई ने रुक करके कि कथा से पढ़ाई रुख जाए सली कथा हो रे इन लोगों की सोच वाराज पर तूंप हमहराज ने दस हजार कान मांगे क्या करोगे क्नम के उन्हां ने वहाँ ठावा истор का ने पिशल्र कुन रहा और आपकी कथा कथा को होती होंगी संसार में कि सुन लेंगे आपकी कथा को कि भगवान की प्राप्ति होई आज प्रक्षजी नहीं है पूचा की संसार में कौन किसका है कौन किसका नहीं है तो कहते हैं प्रक्षजी ने कहा गिरी वरो राजस्त्र पूट है ती कजिंद्र मुख्छा एक गज और ग्राई की कथा आती है हाती और मंगर मच्छ की यह कथा अमारे लिए यह सकाती है कि संसार में कोई किसी का नहीं है कोई हाती अपने परिवार को लेकर के बच्चों को लेकर के पत्नी को लेकर के एक सरोवर के पास में गया इश्नार करने के लिए और कुस हाती ने उस गज ने उस गजिंद्र ने इश्नान करने के लिए सरोवर में गया वंधु तो उसका पैर ग्राहे ने पकड़ दिया मगर मचने पकड़ दिया वहाती कहता है ओ अरधांगनी तुम तो मेरी पतनी हो तुम एक काम कीजिए शुर से शुर मिला लिजिए मैं बाहर निकल आउंगा पतनी ने मना कर दिया आप सक्ति साली हैं मैं आपकी पत्नी हूँ मुझे में इतनी सक्ति नहीं है आपने अगर मुझे यह अंदर कर लिया तो आप तो मरी रहे हैं हम और मर जाएंगे बच्चों से कहा बच्चों ने मना कर दिया कोई हांती सोच रहा है संसार में तो कोई किसी का नहीं है सब मतलब यह है एक जगए एक बार एक परिवार था उस परिवार में एक ही पुत्र था बोंद प्रेम करते हैं घर वाले परिवार बच्चों को उसस्टान को उस्पुत्र को कहीं जाने नहीं देते दें तो हम लोग क्या करेंगे कैसे जिएंगे विभाय हो गया पत्नी आई तुब भी कहीं नहीं जाने दे रही है घर पर रहो एक दिन वही वालक चोरी से छिप करके कथा हो रही थी, पंडाल में आ गया, बैट गया, कथा सुनी, महराज ने कह दिया, संसार में कोई किसी का नहीं है, सम्मतलबी है, महराज बाद में मंच से उतरते हैं, वह वालक कहता है, बोले महराज, आप कथा में जूट बोल रहे थे महराज ने कहा, क्या जूट बोला, महराज आप ने कहा है, संसार में कोई किसी का नहीं है, यह तो गलत है, मेरी तुमा है, मेरी पिताजी है, और मेरी पतनी है, बहुत प्रेम करते हैं, देखो मुझे घर से बाहर भी नहीं निकलने देते हैं, इतना प्रेम करते हैं, महराज पर जाना बेहोस की गोली ले जाओ दो घंटे तुम बेहोस हो जाना और मरने का नाटक कर लेना पथा चल जाएगा गया घर पर गया गोली घाई लेट गया सक्षचव डोक्टर आये दोक्टर नेका ऄंगा द्यान dau चुका है मा रोनी लगी पिता रोने लगी पक्तनी रोने लगी बहुत रो रहे हैं है तो हलक खराब हो गई वह उस lle संत ने सोचा अरे औरаров सोचते हैं इस घर से आवाज कैसी आ रही है रोने कि कि महाराज से रहाने के अंदर चले गए और महाराज ना देखा यह तो वहीं वालक है कि अब पूछा अब कि संत जी गए हरुष्ट रडंग और जब संत जी गए संत ने देखा कि महाराज मेरे वेटे का देहांत हो चुका है आप कुछ कर सकते हो कोई जादू तोना कर सकते हो क्योंकि दवा से बड़ी दुआ होती है जहां लाखों रोपए की दवा काम नहीं करती है बहां राख काम कर जाती है हर दर्द की दवा है बिहारी के सहर में कोई गया ना खाली बिहारी के सहर बोले तुमारा पेटा ठीक हो जाएगा सभी हसने लगे सभी बडिया प्रशन हो गए माता पिता पतनी पंडिजी ने यह कहा ठीक तो हो जाएगा एक काम करना पड़ेगा महराज जली बताओ एक काम हो जाएगा एक काम नहीं पांच काम हो जाएगे जली बताओ मेरा बेटा जीवित होना चाहिए महराज नहीं है कहा अगर एक इंसान मर जाएगा तो यह जीवित हो जाएगा एक को मरना पड़ेगा मा से कहा मा ने मना कर दिया मैं मर नहीं सकते हूं दूसरी संतान को वही आप रात कर लोगे नहीं होगा तो गोदी ले लोगे मर नहीं सकते हूं पिता से कहा पिता ने मना कर दिया मर नहीं सकते हैं अरधांगनी पतनी से कहा वाई तुम तो इनिकी अरधांगनी हो पतनी हो सुख धुक्का जोड़ा था तुम मर जाओ कि बोले मैं तो दूसरा विभाय कर सकती हूं लेकिन मैं मर नहीं सकती हूं महाराज ने कहा तो कैसे होगा एक तीनों मिलकर के कहते हैं महाराज यह बताओ एक मर जाएगा तो एठीक हो जाएगा तो महाराज आपसे प्राथना है महाराज ने कहा और की अधे कां करो हूँ महाराज आप ही मर जाओ मिरा बेटा जिन्दा हो कि महाराज ने कह अरे तुमारे बेटे को कुछ नहीं हुआ है बेटा उठ जाओ पहचान लिया किmind कोई किसी का नहीं है सब मिथ्या है और आज उस गजिंद्र नेगवी जो उसका साथ उसके परिवार में नहीं दिया अब किसको याद करे वो कि याद किसको करे किसकी प्राजना करे कि कहते हैं गज और एक ग्रहाय कौन है वो यह पूर्व जनम के दो तो कि व्यक्ति है वोले एक क्या करते थे जब कोई संत को और रह अपस में कि प्रविया उनको वगवत की प्राप्ति वगवान से तहां वगवान ऐसा ऐसा वह चिंता मत करो ऐसी पैर खिशते रहना एक ना एक दिन उधार हो जाएगा तो गज्ञिवे सोचा उसी तालाब में उसी सरोबर में एक पुस्प पढ़ियाओ भैकर के आ रहा ह tau और हाती की नजर उस पुस्प पर पड़ायाई और खायता है ये जिस पुष्प बनाया हो मैं पुष्प बनाने वाले के लिए मैं कोटी-कोटी प्रडाम करता हूं कोटी-कोटी वन्न करता हूं मेरी रक्षा करें तो कहते हैं कि साक्षार्द भगवान आये हैं और गज और गराय के लिए उस यूनी से छुटकारा दिलाकर उनकी जो आत्माती लें और रहाम कि आप मुझे ये भी बताओ किसी के किसी का नाम से उधार हुआ है तो कहते हैं अजामिल का लात फाइन से उद्धार नाम से हुआ है अपनी पत्त्रों का नाम बोले भगवारन से मिलकर कर रघिता जाएiban आा और आंगे चलकर कर बंधों करते हैं ब्रंदा बन जाएं तो हमारा संदेश, हमारा पैगाम कौन ले करके जाएगा आईए अपना अपना संदेश वाखे व्यारी को बेजते हैं आप पर उसके बाद में कथा को आगे बढ़ाएंगे पहले राम जुनम होगा पर उसके बाद में कुस जुनम होगा आभी कथा बहुत है आभी सबसे पहले आपको समुद्र मंतन की कथा आएगी कि समुद्र मंतन में चौदा अरतन निकले थे पर उसके बाद में राम जनम उसके बाद में कृष्व जनम जोर से बुले राधे राधे कोई जाए जो ब्रिंदावन मेरा पैगां में ले जाना जोर से बूले राधे called काईए जोग्दावन मेरा पैगां में ले जाना कोई जाए जोग्दावन मेरा पैगां में ले जाना काईए मेरा पेगाम ले जाना मेरा पेगाम मे ले जाना कोई जाए जो ब्रंदावर मेरा पेगाम ले जाना केरी मेर तो जान नहीं सकता मेरा पेगाम मेरा पेगाम मे ले जाना केरी मेरा पेगाम मेरा पेगाम मेरा पेगाम ले जाना अपना अपना पत्रक बाग के ब्यारी को कौन-कौन भेजना चाहता है ब्रंदावर सही में हरीवा फीरा है अली सेवा कि अभी अपना कि अभी हो कि अभी बाग पेगाम जो ब्रंदावल मेरा पेगा मिले दाना कोई दाए जो ब्रंदावन मेरा पेगा मिले दाना अगर तुम ब्रंदावन जाओ तू उने को देखते रहना अगय तुम्हे ब्रंदावन जाओ, तो उनको देखते रहना और अगर तुम ब्रंदावन जाना, तो बाग के बिहारी को देखते रहना और वो तुम से खाल पूछेंगे, कहां तुम कुछ नहीं कहना और जब बाग की बियारी पूछेंगे तो कुछ नहीं कहना क्या कहना? क्या क्या करेकर आपके अपना प्रेम पत्र अपने दुखों का पत्र अगर स्याम सुन्दर को भेजना चाहते हो तो दूनों हाथ हो भूपल उठा करके मज्ति में हरिवौ। कि लड़े, कि लड़े कि लड़े कि लड़े कि लड़े कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो देखे बरजवासी तीन प्रकार के होते हैं तीन प्रकार के होते हैं एक प्रज में जनम लिया हो वो बरजवासी और दूसरा हुआ है जो बरणदावन में जाकर के वर्ज गया वो बरजवासी और तीसरा बरजवासी वो होता है जिसका मन बरणदावन चला जाए वो बरजवी बरजवासी हो जाता है तो काईए मेरे साथ में अच्छे एक बताओ लोग कहते हैं खड़े हो का के ननत्त किया जाता है लेकिन आप लोग के बार बैट करके भी ननत्त कर सकते हैं हाद उपर करो सभी के कुप हरीबोर्ट कि एड़े! कोई जाए जो बंदावन मेरा पेगा मिले जाना कोई जाए जो बंदावन मेरा पेगा मिले जाना किया यदि तुमने वो नहीं जाना तो तुमने गुछ नहीं जाना जिसने बात के ब्यारी को नहीं जाना तो उसने संसार में कुछ नहीं जाना यदि तुमने वो नहीं जाना तो तुमने पुझे नहीं जाना चले जाना तुम बरसाना तुम बरसाना तरजी को नमर करके आना कोई जाना तुम बरसाना तुम बरसाना तुम बरसाना कोई जाए जो ब्रंतावर मिरा पैगा मिले जाना कोई नहीं जो बरिंदा रखल मेरा पेगा मेले जाना काईए कोई जाए जो बरिंदा रखल मेरा पेगा मेले जाना काईए जो और से कहिए सबी लोग एक साथ नहीं जाना पेगा मेले जाना को एक साथ नहीं बोलो, सबी लोग बोलेंगे कोई जाए जो बरिंदा रखल मेरा पेगा मेले जाना कोई जाए कोई जाए मेरा पैगाम ले जाना मेरा पैगाम मे ले जाना मेरा पैगाम ले जाना कोई जाए जो जन दावन मेरा पैगाम मे ले जाना मेरा पैगाम ले जाना जो और से बोले एक बार जो भी बर्दा बन जाए पैगाम ले जाए और अन्तो गत्वाहा भगवान स्री सुगदेव से राजा प्रक्षित जी और प्रिश्न करते हैं कि महराज आज चत्रत दिवस की कथा को हम आप सभी लोग शुवड कर रहे हैं और भगवान आपकी कथा बहुत आनन्द में यह है मुझे भगवान की कथा का पान हमेशा कराते रहें यह हम चाहते हैं और देखे कि इती तुष्णम इस्थान देत्यान बिलोक प्रशुप्त महा एक समय की बात है कि मन्थ मानेर रवे सोद्र नार धापो हरताद विश्ण नहां ग्रिय माडोपी बली भी गौरवात पांडू नंद नहां अरे एक समय की बात है कि देपता धेत्तों से परिशान थे बहुत परिशान थे यह देत्तों को परिशान करते थे उनका सब को छीन लेते थे रहने नहीं देते थे तपस्या नहीं करने देते थे जाप के लिए भंद कर देते थे देपता बहुत परिशान हुए देपताओं से हैं तो भया एक दिन बिचार किया देपताओं ने मिलकर करके एक काम करो बटवाराई कर लेते हैं चलो समुद्र मंथन करते हैं भगवान नारण के पास देपता गए और नारण सका उले नारण रच्छा करो बहुत परिशान हैं कहते हैं कि एक दैत हुआ है जिसका नाम हम आप लोग सुनते हैं राहु और के दूर एक ग्रह में हैं लेकिन कहा जाए तो पापी ग्रह हैं को एक दैत हैं है यह और एक और दैत था जिसका नाम था बत्रासुर इंद्र को बहुत परिशान किया है के बहुत परिशान किया भगवान ने जैसे इते बत्रासुर से चुपकारा पाया कभी हिरन नहांट आते हैं कभी हिरन आ जाते हैं कभी कंस आ जाते हैं कभी रावड आ जाते हैं अरे marketers तो आते ही रहते हैं भगवान हम लोगों को भी इन से छुटकारा चाहिए भगवान ने कहा ठीक है भगवान ने अपने मन को बनाया है कि कहते हैं मन का ही मन्थन समुद्र मन्थन है जो मुंबई समुद्र से घरी हुई है लगवग कि मुंबई समुद्र से घरी हुई है आप गौर करना साइट कहीं जगह है तो लेकिन फुल के माध्यन से जगह है छोटा साही समुद्र का रूप क्यों ना हो उस जगह इस साइट तो समुद्र है आप वसाई विरार होके जाएंगे तो उस साइड वेक पढ़ता है समुद्र क सब्सक्री हुए है अब मन का मन्थन समुद्र मन्थन है तो कहते हैं वे राज की पत्ने हैं संभूति के गर्व से भगवान नारैन ने अवतार लिया जिनका नाम अजुत ब्राहम्मण हुआ कि ब्राहम्मण के घर में अवतार लिया अब दिखिये और केते आवतार लेने के बाद में समुद्रमंतन बोले मद्राचल जो परवत था ना उसकी मतानी बनाई है बढ़िया उसमें साप की बासुकी बास जो सर्प रहता है ना सर्प के लिए उसकी मतानी की रस्षी को बनाया है और अजित ब्राह्मण ने अपने पीट पर उस मथानी को उस मंदरा अचल परवत को रख लिया अब एक साइड देपता और एक साइड देपत अब समुद्र मंथन प्रारम हुआ अब कहते हैं जैसे ही समुद्र मंथन प्रारम हुआ तो तो कहते हैं कि समुद्र मंथन में सबसे पहले हला-हल व्ष नकला अब वह बिस को पिलायां कौन प्रेगा इस विश को इस को यान आया वह बिस को तो पी ना जी पी सकते हैं कि चलो भोले नाज जी के पास में चलते हैं विष्ण कला भोले नाज जी को फलाया अब भोले नाज savoir शुम्री और ऍैप उसलिए इस विष्ट को हम कंठ में रख लेते हैं इसलिए भगवान का नाम पड़ गया भोले नाज जी का फोल नील कंठे सोर भगवान के दीजे में नीलिक अंपर कहते हैं दूसरी एवस्तो महारा है काम धेनंग गैन निकली वैकि गाई की स्वा होनी चाहिए तो जर्शी नहीं होनी चाहिए गाय हमारे देसी होनी चाहिए ब्यदेसी गाय नहीं होनी चाहिए दैसी होनी चाहिए उसी कफल प्राप्त है गाय तो वैसे काम धेनूं गाय हो श्यामा गाय हो यह मिल जाए घर में रखने के लिए तो और बात ही कुछ अलग है गाय से होत्र करने वाली शामा montage उथ्पन यूगी इससे द्राप्ति गाय के कौवर से बंदी थे तीसरी वस्तू उच्छ सरवा नाम का एक गोडा निकला उस कहते हैं उस गोडे के लिए इंद्र ने ले लिया उस घोड़ी के लिए राजा वली ने ले लिया हरी शरणम हाती निकला एरावक नाम का उस हाती के लिए इंद्र ने ले लिया और जो हाती था ना वो बहुत विशाल था उसका नाम था एरावत हाती और देखे उसके बाद में कहते हैं कौस्तुम भक नाम एक पत्म एक मड़ी निकले अजित ब्रहामन ने ले ली एक कल्प ब्रक्ष निकला कोई कल्प ब्रक्ष के लिए प्रत्वी को दे दिया अब सराय निकली शिंगार सहत उसके बाद में लक्षमी देवी प्रगठ हुई और जो लक्षमी प्रगठ हुई तो बढ़िया सुन्दर रूप बना करके आई हैं बढ़िया हात में बढ़िया फुस्पों की माला लिए हुए हैं विभाय का बढ़िया वह सुन्दर सा मेरा विभाय हो जाएगा इनसे नारत जी आंगे खड़े हो गए साइद मेरा विभाय हो जाएगा ब्रमा जी अपनी डाड़ी पर हां फिर रहे हैं वह साइद मेरा विभाय हो जाएगा लक्षमी जी किसी के पास नहीं गहीं और नारायन भगवान एक जगए बिलकुल कि अंधे नारायन के गले में पुस्तु ओडाल दिया है लक्षमी नारायन का वहा हुआ है और लग्षमी नारायन भगवान की जैए और फर उसके बाद में कहते हैं कि आंगे चल करके भेजंती माला निकली है और कहते हैं और बैजनती माला कहां से निकली अचा बैजनती माला किसे कहते हैं बैजनती माला जो है ना लक्षमी जो माला लाएं थें कहते हूं एक कमल के पुस्पंप की माला थी आप कमल गटे को आप कच्चे में फड़ोगे तो बैजनती उत्पन होता है भगवान को गले में बैजनती माला वही वैजनती माला आज भगवान ने याँ पर पैनी है बारोड़ी करन्या उत्पन हुई वह देलत्यां को देदी फिर हम जो दीपावली के एक दिन पहले पूजा करते हैं धन्मंतरी का यहां पर भगवान का वतार हुआ है वह धन्मंतरी भगवान की जै धन्मंतरी का अंतिम में बढ़िया भगवान ने जैसे फिर से मंधन किया महराज सुन्दर अमर्त कलस निकला और अमर्त कलस निकला वंधों तो कहते हैं इस अमर्त को किसको पिलाएं इस चर्चा के लिए अमर्त कलस एक जिगे रखा तो देत्तों ने छुड़ा लिया हर ले गए अब दिपता फर परिसान की इतनी मैनत की और अमर्त कलस अगर देत्तों ने पी लिया तो तो वह अमर हो जाएंगे वह तो भगवान से प्रातना की तो भगवान पर मोहिनी का रूप बन करके आये है बढ़िया साड़ी को पहन करके बिंदी को लगा करके चूड़ी को पहन करके भगवान ने मोहिनी का रूप धारण किया और मोहिनी बन करके देत्तों के पास में गए तो देत्त मोहिनी को दिख करके मोहत हो गए इतने में भगवान ने क्या किया उस अमर्त कलस को ले लिया और कहते हैं देत्तों में भगवान में थोड़ा खीचा ताने हुई अमर्द कलस को ले करके तो इसकी चार वुनें गिर गई इलावार हरित्वार उज्जेन और नासिक में इसलिए बहां पर कुम्ब लगता है और पर अमर्द कलस लाए तो भईया देपताओं को पिला रहे थे वगवान तो कहते हैं एक देपताया जिसका नाम है राहू वो भी देपताओं में बेच में जाकर की बढ़िया च्पकिया और अमर्द कलस का पान कर लिया और चंद्र और सूर गए भगवान के पास बोले भगवान हम सबके बीच में एक देपत ने भी अमर्द पान कर लिया है वोले कौन है वोले राहू है भगवान ने कहा अच्छा अगर देपत ने अगर अमर्द किया है तो यह सुदर्शन चक्र मैं बेचता हूं मार दें लेकिन वो तो अमर हो चुके थे सुदर्शन चक्र जैसे छोड़ा है नारयन ने तो कहते हैं राहू का सिर कट गया और सिर कट गया तो राहू से केतु हो गए अमर है यह कुंडली में जहां भी मिलेंगे आमने सामने मिलेंगे तो राहू यो केतु ने कहा वह सूर और चंदर तुम को छोड़ेंगी हम इसलिए सूर्गरण और चंदगरण जो लगता है रावु केतु जो सूरु को घेर लेते हैं तो सूर्गरण लग जाता है और चंद्र को घेर लेते हैं तो चंदगरण लग जाता है और आंगे चल करके बंधू यहां पर प्रचित जी कहते हैं कहे राजन हे महाराज संत स्रोमणी परम हंस संत स्रोमणी स्री सुगदेव जी कि अब मुझे मेरे प्रवु स्री कृष्ण भगवान की मुझे उस बंस का विस्तार वताएं मैं सुनना चाहता हूं तो कहते हैं कि आंगे चल करके दो बंस हुए हैं एक बंस का नाम है सूरवन्स और एक बंस का नाम है चंद्रवन्स सूरवन्स में हमारे प्रवु स्री राम का अवतार हुआ है और चंद्रवन्स में हमारे प्रवु स्री कृष्ण का अवतार हुआ है कि सूर्वंस और चंद्रवंस अब देखिए सूर्वंस में कौन कौन आय कैसे आय और एक बात बता है इस संसार में गंगाजी भी कैसे आई गंगाजी सूर्वंस में आई अच्छा एक बात सभी माताओं को याद होने चाहिए कि नारायन भगवान के लिए कृष्ण भगवान के लिए राम भगवान के लिए कभी वी उपर से गंगाजल नहीं चड़ाना चाहिए क्यों कि विश्णु भगवान के पैर के अंगूठी से गंगा जी निकली है और गंगा जी कहते हैं भगवान के पैर से उनकी अर्धांगनी है और अर्धांगनी को सिर्पर नहीं बढ़ाया जाएगा इसलिए गंगा जीलगों पैरों में नहीं ढ गया अंगा जिल में डालो जल को घंका जल में डालो बात बरहबर है अच्छा एक बात हम गंदे कब तक हैं जैसे की हमारे घर की नाली वे नाली कब तक है जब तक वह नाली किसी पड़े नाले में नहीं मिलिये और नाले में मिल जाने के बाद में घर की नाली क्या बन जाता है नाला और नाला कब तक गंदा है जब तक वे नाला किसी तालाब में नहीं मिलता है तालाब में मिल जाने के बाद में घर की नाली नगर का नाला और सिधा तालाब बन जाता है तालाव कब तक गंदा है जब तक वह तालाव किसी बड़ी नदी में नहीं मिलता है और नदी में मिलने के बाद में वह गंगा जल बन जाता है घर की नाली नगर का नाला ग्राम का नगर का तालाव गंगा जी में मिल जाने के बाद में गंगा जल बन जाता है और बाद में गंगा जी जाकर के समुद्र में मिल जाती है तो कहते हैं ओए जल ओए गंगा जल फिर तो पीनी के लायक भी नहीं रहता है सागर से तो नदिया वली समुद्र से तो नदिया वली जो कम से कम पीनी के लायक आती है अरे सागर विसाल है विसाल है लेकिन उसका दिल ठीक नहीं है क्यों क्यों सागर को हम पी नहीं सकते प्यास नहीं बुझा सकते एक बात बता है रिष्टे नहीं बगाड़ना चाहिए रिष्टे नहीं बगाड़ना चाहिए वो ले क्यों क्योंकि गंदा पानी पीने के काम नह गंदा पानी आप तो बुझा सकता है गंदा पानी आप बुझा सकता है इसलिए रिष्टे भी कभी मत बिगाड़ो ना जाने कब किसे काम पड़ जाए कोई पता नहीं है कि इसलिए रिष्टे हमेसां बना करके चलो हमेसा अपर आज समय बन दो भोया है यर्यसूरवन सुनते हैं सबसे पहले बरत मन हुए हैं और इनके हुए हैं वेवयस्त मनु और वैवस्त मनू के वह बैवत्त बैवस्त का अरक यह वाए ऑन करते हैं सर्दा के साथ हुआ इनके यहां पर दसन्तान की से सूर्वंस सब्सक्राइब यह से अंतों कौन साय है इक्षवाकु में रग सरयाती दिश्टी यह का रस नरश की यह नबग और कभी अलग अलग देखिए यहां से विस्तार हुआ है दिश्टी से महाराज दुर्पद हुए है और दुर्पद ने सौमक हुए हैं सौमक के जन्तु के सोपत्र हुए हैं जिनका दुर्पद रित्यादी नाम हैं और कहते हैं यहां और दिश्टी के एक हुए मरत्र मरत्र चक्रवती राजा हुए हैं और कहते हैं नवक के महाराज नाभाग हुए हैं और कहते हैं नवक के नाभाग हुए हैं नाभाग के अम्रिश हुए हैं अम्रिश का जनम हुआ अम्रिश से एकादिसी का ब्रत प्रादरबाव हुआ ब्रत किया दुरुखारिसी आए और दुरुखारिसी आए तो कहते हैं फृवद करना है तो बोले तुर्वासरी सिचनान करने के लिए ले लगें जुर्वासरी आए मुरे अम्रीस जी अमबर entrepreneurs अरफात ईसर अम्रीज जिसके अंदर अमबर और यसर अमबर अरफात इसर जिसके अंदर यह है वह अम्रीज है जो ले मुझी बुला लिया और पहले भुजर कर रहे हो इस सुभाय मान नहीं है उन्हें कहा मैं भूजर नहीं कर रहा हूं मैं तुम्हें स्राव देता हूं कि मैं तुम्हें स्राव देता हूं कि तुम बिल्कुल नश्ट हो जाओगे लेकिन कहते हैं दुर्वासारेसी ने स्राव दिया तो भगवान का सुदर्वसन चक्र आ गया अब दुर्वासारेसी पर तुमारी रख्षा नहीं करता हूं तुमारी रख्षा तो इस सुधर्वसन चक्र का भगती ही करता है अमरीष के पास में जाओ अमरीष से छमाच ना मांगी तो अमरीष ने छमा कर दिया शुदर्वसन चक्र भगवान के सरड़ में गया और आगे चल करके अमरीष जी से यहां पर एकादसी का ब्रत और आगे चल करके कहते हैं अमरीष का जनम हुआ फिर दुरूर यहां आगे च करके कहते हैं सगर हुए सगर के सागर हुए सागर के पौत्र जो हुए है वह अंसुमान हुए अंसुमान के दिलिप हुए हैं दिलिप के भागी रथ हुए है भागी रथ के पूरवल जो है उन्होंने बहुत पहले से गंगा जी को लाना किया लेकिन गंगा जी नहीं आ पा गुवान को अपने पेर के अंगुठ्री से गंगा जी को निकालना पड़ा अब गंगा जी ने सोचा कि हमारे लिए कौन हमारे लिए समालेगा मुझे कोई समालने वाला नहीं है धरती पूरी भट जाएगी त्राही महाम हो जाएगा बोले राज जी ने का चंता मत करो मैं जिटाओं मरग लिया पर बोले ना जी ने अपने चंद्रमा से गंगा जी को निकाला है तो कहते हलकी पॉड़ी हरत्वार में होती है यहां पर गंगा जी का दरसंध हुआ और आंगे चलकर के भागी रख हुए हैं तो भागी रख के महाराज खटवांग हुए हैं खटवा कॉंसिल्या केकई और सुमित्रा कि बहुत प्रसंध है सब कुछ है एक समय की वात है कि दस्रची ने अपना चेहरा सीसे में देखा तो उनकी दाड़ी का एक वाल भाइट सपेद हो गया और जब तपेद हुआ चिंता व्याब गई एक बार भू पति मन माई भाई के लानी मोरे सुद्दे नाही एक बार जैसे देखा अरे मेरी उमर इतनी हो लंबी हो चुकी है मेरे बाल सपेथ हो गए है मेरे बाल पक गए है और मेरे हां कोई संता नहीं है कोई संता नहीं है गुरु ग्रहे गाया हो तुरते महिपाला गुरु ग्रहे गाया हो तुरते महिपाला करने लागे करे याखे बेसाला और देखे गुरु जी के पास गए गुरु जी ने कहा असरिवादे यग कीजिए यग हुआ है और यग कौन सा किया वले पुत्र का में इस्ठी यग किया और यग करने के बाद उसमें से भगवान प्रगठ हुए प्रगठ हुए तो कहते हैं उसमें से खीर आई यहीं चरू आया और जब चरू आया तो वोले क्या करें वोले इसको बांट दो रानियों को दे दो अब भीया रानी को तो वोले एक के पहले दो भाग किये कहते हैं एक के दो भाग किये एक जो भाग अलग है वो दे दिया कौंसिल्या के लिए और फिर एक भाग में से फिर दो भाग किये सुमित्रा को और केंके को दिये हैं तो वंधो कहते हैं कि जो शुमित्रा है तो शुमित्रा ने अपनी खीर के लिए और खीर के लिए एक जगह रख दिया तो कहते हैं खीर के लिए एक चील आया और शुमित्रा के उस खीर के लिए उस प्रसाद के लिए ले गया और जब प्रसाद के लिए ले गया तो कहते हैं बहां पर अंजनी माता तपस्चा कर रही थी तो उस चील से उस कवे के मुख से वो एक खीर का प्रसाद छूट जाता है और अंजनी माता के हातों में वो एक प्रसाद पहुँच जाता है तो बहाँ अनमान जी का जनम होता है अब भई सुमत्रा के लिए खेर नहीं है तो कहते हैं अर्द भाग कौंसल्या की आदा भाग कौंसल्या ने अपने में सर्दे करके और थोड़ा सा भाग केंकें ने दिया है और सुमत्रा को दिया है आप चुमत्रा ने वश्प्रसाद के उपाया है तीनों रानियों पाया है अभ्या तीनों रानीं गर्वती हो गई थी νißtुन रानीं गर्वती हो गया है अब तो इतना सुन्दर लग रहा है यजांए जादेने ते हरी गरेवा ही आए जिस दिन से हरी गर्व में आये हैं उस दिन से अउध्या में नित नव नंग मंगल मुदक्ष आए अरे जब से राम जी अउध्या में आये हैं अरे बहुत आनंद बहुत आनंद आ रहा है ऐसा लग रहा है कि अउध्या तो स्वर्ग बन गया है थोड़ा सा समय और वितीत हुआ और देखिए जो राम राजी की स्थापना के लिए हम लोग सोचते थे और भगवान की करपा हुई है कुछ समय बाद राम का मंदर बनने जा रहा है और राम मंदर बनने वाला है और भगवान की एक्षा रही तो इस कालोनी में कभी समय मिलेगा या वरली में समय मिलेगा तो राम कथा जरूर सुनाओंगा भागवत कथा में कुल दो अध्याय में राम जी क्या जन्नम ही आता है क्योंकि क्रिश्न कथा सुनने से पहले राम कथा सुनना जरूरी है कहते हैं राम क्रिश्न दो एक हैं अंतर नहीं नमेश राम के नेन गंभीर हैं क्रिश्न के चपल विसेज राम हो क्रिश्न दोनों एक हैं लेकिन चार चीज़ों का अंतर है पहला है नाम दूसरा है काम तीसरा है पाम नाम काम धाम पाम चार चीज़ों का अंतर हैं वो कहते हैं राम कुछन दो एक हैं नहीं बिलकुल अलग अलग है एक नहीं है राम कुछन दो एक है देखिए कृत आ क्रिशन का काम क्या है चलो कृत नाम कोई सुद्ध नहीं ले पाता है कोई कृष्णा कोई कृष्णो कोई किशन कोई कृष्णो सुद्र नाम नहीं है क्योंकि उसका तेड़ा नाम है और तेड़ा नाम क्यों है कनया कैसे है तू तेड़ो तेरी तेडी नंगरिया या सोधा तेरी तेडी है और तेडी रे तेरी गोकुल नंगरिया सब तेड़ा है तू पे तेड़ा है तू कहते है भगवान कैसे है तेड़े तो पैर और रामंक में रहें राम का नाम बहुत सीधा है कोई भी इंसान नाम ले लेता है राम नाम में अंतर है की नहीं अब बात की जाए काम की राम ने क्या किया और कृष्णे ने क्या किया कृष्णे ने अपने मामा का उधार कर दिया मौसी को मार दिया और राम ने राक्षसों का संधार किया और गनया ने रिष्टेदारों का संधार किया तो खाम में भी अंतर है अच्छा एक बात और आप लोग उने देखी लोग यह कहते हैं कि इस्त्री पर हाथ नहीं उठाना चाहिए राम ने और कृष्ण ने सबसे पहले इस्त्री को ही मारा था राम ने ताड़का सुर्प को पहले मारा था और कृष्ण ने सबसे पहले पुत्रा को मारा था क्यों उसका एक अर्त है यह है कि जब तक जो इस्त्री है अगर उसकी बुद्धी राक्षसी की है तो सबसे पहले संतान को तो हम बाद में मारेंगे सबसे पहले जिसने जनम दिया है उस राक्षिस को ही मार दो जब वो जिनम देने वाली नहीं रहेगी तो संतान राक्षची कहां से आएगी और अंतो गत्वाहा देखे समय का आभाव है पांच मिड़ में राम जिनम करके कुछ जनमों सोक की तैयारी करेंगे और कहते हैं बढ़िया गर्वती हुई बढ़िया आनंदा रहा है बढ़िया ओए मां है आगया बढ़िया दिन था बढ़िया समय था नौमी ती थी मादू मासे पुनीता सुक्ले पाक्षे अभ जीते हरी प्रीता बढ़िया सुन्दर दिन था नौमी ती थी मदू मास था चैत कामाय था नौमी ती थी मदू मास पुनीता हा अवजित नक्षतर था अवजित नक्षतर 28 मां नक्षतर है बैसे 27 नक्षतर है अवजित नक्षतर डेली दिन 12 वजे आता है और भगवान प्रवुशी राम का दोफेर के मध्यान के ठीक बारा वजे अब जित नक्षत्र में हुआ है अब जित हरी प्रीता हाँ भगवान का जनम हुआ है उले राम चंद्र भगवाने की जय कौंसल्या से राम हुए है कहके से अराज भरजी हुए है सुमित्रा से लक्षमन और सत्रुखन हुए है आए दो मिट राम की बधाई और उसके बाद मैं कथा को आगे बढ़ाएंगे तो आए राम की बधाई है कौन कौन बधाई देगा देंगे बधाई क्या लाए हैं बधाई में है जोर से बोले जैस्त्री राम राधे और आए राम जी की बधाई मिखे और चैंसे ब मॉरे बहे बहुत अकुंद दॉसी काएंगे बाद फी एá मंठ लगोटैना प्रक्ति हैं चारों भाईया अवदे में बाजे बदेईया पाजे बदेईया मुरे बाजे बदेईया प्रक्ति हैं प्रक्ति हैं चारों भाईया अवदे में बाजे बदेईया प्रक्ति हैं चारों भाईया अवदे में बाजे बदेईया बदे बदेए कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, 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 क प्रक्टि है चारों भाईया अबदे में वाजे वधाईया चारों लाले पले नामे जूले चारों लाले पले नामे जूले चारों लाले पले नामे जूले कैसे कैसे जोला वेया की मैया अवदे मे वाजे वदाईया देखिए भगवान राम को जिसने जुलाया है उसके घर में उसकी संतान राम की तरह रहती है तो बदाई जो देना चाहते हैं तो अपनी जगे खड़े होकर कही दें यह नहीं के आंगे आकर करके नहीं हरी वो प्रियाद है प्रियादे अभी बदाई राते नहीं दी आती है संसार में पालक का जनम होता है तो कितना हम नास्ते जुमते हैं है हाद उपर कीजिए प्रियाद आमे चत्रवगवाद की हम रखते हैं चारों प्रियाद तप्रियाद चारों बायाद जन्ली कोशल्या मैया अबद में बाजे बदाईया अबद में बाजे बदाईया जन्ली कोशल्या अबद में बाजे बदाईया जन्ली कोशल्या अबद में बदाईया जन्ली कोशल्या अबद में बदाईया जन्ली कोशल्या अबद में बदाईया जन्ली कोशल्या जन्ली कोशल्या अबद में बदाईया याद है आप लोगों को और जोर से वोलिए यह रादे रादे कि आप लोगों को एक गिप्त है इसको ना तो कोई चुराएगा ना कोई छीन सकता है यह तो अनमोल गिप्त है इसको तो आप हमेशा बाटते रहना गिप्त को तो यह गिप्त भी हमेशा बढ़ती रहेगी कभी कम नहीं होगी हमेशा बढ़ाना आईये ताम जी का जन्म हुआ जिनम के बाद में कहते हैं उनका नाम प्रण हुआ जो आनंद सिंद सुखरासी सी करते तर लोक सुपासी जो सुखधाम नाम असनामा जो आनंद भगवान की राम की कथा से है वो किसी की कथा में नहीं है जो भगवान की चर्चा में आनंद है वो और कहीं नहीं है, नाम करन हुआ, लक्षमन धाम राम प्रिय, जो लक्षमन है, जो धाम है, जो राम के सिस है, शकल विश्व आधार, जो शकल ये जो फुरी दुनिया जिन पर टिक हुई है उनका नाम, लक्षमन है, विश्व भरण पोशन कर जोई ताकर नाम भरत अस होई उनका नाम भरत है और जिसका नाम शुमरण करने से प्रकास आजाए रिपुनासा उनका नाम शत्रगुन है आगे चलकरगन का विभाय हुआ और कहते हैं विभाय हुआ, दनस भंग किया विभाय करके घर पर आए, बडिया राजविश की तैयारी हुई एक वात याद रखना हमारे परिवार में हमारे मित्र में या हमारे घर में जो नौकर है या हमारा साथी है कोई हो लेकिन इंसान के लिए उसका मित्र मंत्रा की सोच वाला नहीं होना चाहिए हम काम पर उसको लगाएं जिसको काम की जरूरत है हम ड्राइवर उसको बनाएं जिसको ड्राइवरी की जरूरत है किसी बड़े व्यक्ति को ड्राइवर बना लोगे उसके पास में आपके जैसे कई गाड़ी है तो आपकी गाड़ी की वैलू नहीं करेगा इजित नहीं करेगा कहीं ठोक देगा कहीं पीड देगा इसलिए मित्र उशी को वनाओ जो मित्र के लायक हो इसलिए सोच मंत्रा की सोच वाले लोग नहीं होने चाहिए नहीं तो राम का राज जवी से कुभी नहीं होने देते हैं साथी खरा सोच वाला नहीं होना चाहिए अच्छी सोच वाला होना चाहिए और आये हैं तापस वेश विशेश उदासी 14 वरस राम बनवासी कहके ने अपने जस्रजी से अपने वर्दान मांगे राम के लिए बनवास शाहिए हैं हमारे पूत्रवरत के लिए राज मुझा और राजा बना है इसाद होना चाहिए अधिकर राम मर्यादा पॉर्षूत्त्तम राम कब कहला है जब राम बनमें गए तब राम मर्यादा पॉर्षूत्त Animals कहला कि यूदि रगपों तो रीत सदाच ले आई प्राण जाये पर वचन ना जाई राम तभी मर्यादा हुए जब वे बन में गए क्योंकि बन का राज भगवान के अंदर था क्योंकि भगवान अगर वहां नहीं जाते तो कहते हैं कि और लोगों का ओधार कैसे होता बनवास में गए हैं रसरत जी का देशा सिता हरन हुआ सिता जी की खोच के लिए हनमान जी से कहते राम जी का मिलन हुआ हनमान जी ने सिता जी की खोच की और बाद में बहां पर रावड का वर्किया बाद में पुना आये रामराज की फर से स्थापना हुई तो हमारे यहां भी फर से रामराज की स्थापना हुई आए आगे और कथा का मैं और वरड़न करता हूँ कि यहां पर परक्षिजी सुगदेव से पूछते हैं कि महाराज मुझे मेरे कुश्म की कथा सुना ये तो यहां पर सुगदेव जी ने कथा सुना दी कि कनिया का जनम जेल में हुआ उग्रसेन के फुत्र कंस ने अत्याचार किया देवकी को जेल में कर लिया कनिया का जनम हुआ गोकुल ले गए गोकुल से फिर व्रंदावन आ गए और कनिया ने बहुत लोगों का उधार कर दिया पूतना को मार दिया बाद में कंस का उधार करके द्वार का धिस चले गए द्वार का धिस बोले सब हो गया प्रक्षित जी कहते हैं पुल कथितो वंसे विस्तारो भवता सौम सूरयो भवता सौम सूरयो अरे मुझे चर्त मेरे भगवान का विस्तार से वताए कथ तो वंसे विस्तारो भवता सौम सूरयो जैसे आपने सौर्वन से विस्तार से किया वैसे चंद्रवन से भी आप मेरा विस्तार से कीजिए पता तो चले भग्मान के वंसज में कौन-कौन हुए है तो कहते हैं कि चंद्रवंस में सबसे पहले राजा याती हुए याती का विभाय देवियानी से हुआ देवियानी से कहते हैं जो पुत्री हुई सर्मिष्ठा तो कहते हैं आंगे चलकर के देवियानी से पुत्री जो थी सुक्राचार से विभाय हुआ सर्मिष्ठा ने देवियानी के कपड़े नहीं पहनने दिये और सरीर को नहीं ढखने दिया देवियानी सर्मिष्ठा के घर आई याती के फिरे कहते हैं यहां पर पुरू हुए हैं पुरू ही चंद्रवंस में आये हैं पुरू के रंती देव हुए हैं रंती देव के महाराज ये दुराज का वरणाता है ये दुराज हुए हैं यहां पर आहुक हुए हैं आहुक के दो पुत्र हुए हैं एक का नाम देवक है एक का नाम महाराज उग्रशैन रहा है के येनды की साथ कन्याओं ने जनम लिया या साथ कन्या कौन yang पॉर्वी नोडी भत्रा मज़रा रोचना इला और साथ में देव की कि वेक के टेह इन साथ बहनों साथ कन्याओं में से एक कन्या को छोड़कर छे कन्याओं का विभाय महाराज वसुदेश से करा दिया है और कहते हैं और गुरसेन की पत्मी का नाम था पवन रेखा पवन रेखा एक दिन कि अपने वालों को धो करके बन में घूमने के लिए गई तो एक राक्षस था उस राक्षस का नाम था दुर्मिक नाम का राक्षस था उसने पवन रेखा को देखा तो बहुत सुन्दर थी पवन रेखा मन खराब कर लिया इस राक्षस ने और कहते हैं क पबन रेखा के सात में कुर्षन किया और पबन रेखा के साथ मिंने शराप दिया तो ऐसंति भी नाम कोई दुर्वेक नाम का संतान जनम लेगी बहुत वलसाली रहेगी वे मत्रा पर राज करेगा तो पवन रिखा से पर कंस का जनम हुआ अब भीया कंस थोड़ा बड़ा हो गया अब कंस अपनी बहन देवकी से बहुत प्रहन करता है बहुत प्रहन अब बुले क्या करें बिभायतों करना है किसके साथ किया जाए मेरी बहन अच्छे घर में जाए तो मुझे भी अच्छा लगेगा अब भीया बहन के लिए घर देखा तो कहते हैं घर भी कहां मिला वो ले हैं वशुदेव के हां वो ले च्छे बहन है तो साथ में और वहीं कर दो ये अकेली कहां रहेगी कम से कम एक साथ में तो रहेंगी प्रेंगी साथflood एक साथ में सात रहेंगी कि कुद ठीक है विभायर विया नक्के हुआ ओर विभाय नक्की हुआ विभाय विभाया हुआ पाणि ग्रे संस्कार हुआ बडिया कन्यादानग कि आख कंस ने और जब अंतिम समय में जैसे ही कहते हैं कि जब देवकी की विदा करने के लिए कंस पयार हुआ कि देवकी कोडोली में बैठा दिया और जैसे देवकी कोडोली में बैठाया है बंधुआ कि आकाश मानी हुए के है कंस कंस अरे अरे तु जिस बहन की बिदा कर रहा है और उसी बहन के गर्व से उसकी संतान तुझे नश्ट कर देगी तुझे मार देगी कि तरी बहन की संतान तुझे छोड़ने वाले नहीं है तेरी बहन के पुत्र तेरे लिए काल है काल और तु बहन की बिदा कर रहा है आकाश मानी जैसे ही होती है वंधुआ कंस को गुसा आया और देवकी के बाल को पकड़ करके नीचे उतार लिया जो भाई एक मिन्ट पहले जो भाई अपनी बहन के लिए जो अपनी जान देने के लिए तयार था महराज आज वह भाई उसी बहन को मारने के लिए तयार है देवकी रो रहे हैं भाईया मत मारो मुझे मत मारिये मैं तुमारी बहन हूँ मत मारिये अरे बहन अब मैं तुझे छोड़ने वाला नहीं हूँ अब तो तेरे लिए आज यहां पर मैं मार ही दूँगा बहन ने बहुत बार कहा मत मारो भीया मत मारिये नहीं अब छोड़ेंगे नहीं बालों को पकड़ लिया सोचिए जिसन कन्याक का विभाय हुआ हो और वह पर थंबार सस्राल जा रही हो डोली उठ रही हो उसकी विदाकी और वह डोली के समय उस बहन के लिए कहते हैं सिंगार की हुई है अभी हाथ का कंगन भी नहीं चूटा है और वह भाई बालों को पकड़ करके नीचे उतारे वह बहन उसमें क्या बचार करेगी कि मैं तो बिभाई के लिए तैयारती और मेरी तो मरतु हो रही जा रही है देवकी से एक डोली और कहने लगी एक डोली चली एक अर्थी चली तोनों में फर्क क्या है बता दे सकी एक डोली उठते एक अर्थी चली बत दोनों में फर्क क्या तरह से चली तरह से चली आर्वर डोली कहती है तो में इतना सुने ले सकी हा तो पिया को चली में प्रभू को चली में प्रभू को चली और डोली कहने लगी एक डोली ने कहा रे कहा जा रहे हो उसने कहा मैं तो पिया के यहां जा रहे हूं और मैं पिया को चोड़ चली मेरे पती छूट गए है मांग तेरी भरी मांग मेरी भरी दौनों में फरक यह है तू बिदा हो चली मैं अल बिदा हो चली मैं संसार को छोड़ करके जा रहे हूं यहां पर वस्देव ने कहा कि देखिए कंस और जब कंस ने अत्या चार करना प्रारम किया तो गुरसेन आये बिटा छोड़ दो इसको छोड़ने वाला नहीं हूं पिता जी अगर तुम भी कुछ करोगे तो तो प्राजा बन गया और वस्देव ने कहा तुम्हें इसकी संतान से डर है तो इसकी जितनी संतान होगी हम सब आपको दे देंगे को सब आपको दे देंगे हैं कि अब भया कारागार में बढ़िया हाथ में अपकर कड़ी पाओं में बीडिया डाल दिया पहली संतान हुई कंस को दिदें से कहा भई पहले संतान से मुझे कोई दुस्मनी नहीं है आठी संतान से डर है नारज जी आ गया बोले कंस को छोड़ दिया उसके लिए बोले एक गुलाब की पंखोड़ी लाए कहीं से भी गिनों कहीं भी आठा जाएंगे कोई भी संतान काल हो सकती है अब नारज जी तो यह चादे दिसका घड़ा जल्ली भर जाये पापका और जल्ली मर जाये कंस और उस वालक को लिया पहले पुत्र को लिया और जैसे पत्तर परमारा देहान दो गया दूसरी संतान होई दूसरी मर गई तीस्ती चोथी पाच्मी छट्मी सात्मी संतान के तो कहते हैं बलराम जी के लिए योग माया के द्वारा रोडी के गर्वे में कहुंचे महां बलराम जी का जनम हुआ है और आठमी संतान के रूप में हमारे माधव हमारे कनिया आए हैं और जब कनिया गर्व में आये उस सभी देवी देपताओं ने बढ़िया उनका स्वागत किया है और स्वागत के बाद में कहते हैं वह भाद पद्र का मां है आया वड़िया सुंदर मां है आया भादों का महिना आया भगवान ने पहले राम अप्तार दिन में लिया था आज यहां पर मेरे स्री कृष्ण कनिया रात्री के वारा वज़े ले रहें क्योंकि जब राम ने जन्म लिया था तो सूर दो दिन तक हते नहीं थे दर्शन करते रहें एक माय तक चंद्र ने कहा भईया ओ सूर भईया हट जाओ हम भी दर्शन कर लेंगे राम का राम जी ने का कोई परिशानी नहीं है अगला जनम होगा तो चंद्रवंस में होगा चिंता मत करो तुम भी देखते रहना कि इसलिए रात्री में आया है का समय है और जब अब यहां पर देखिए रात्री का समयता और एक बात रुबता है गोकुल में एक बाबा है जिनका नाम है नंद बाबाबा और उनकी दो वहन है एक का नाम है नंदा और एक का नाम है सुनंदा नंद बाबा की पत्म का नाम है यू सोधा एक दिनी की बात है कि नंद बाबा जमना जी में इश्णान करवे के ताइंग गए कंश czas पुत्र हो जाए अब या पुत्रवान भवा की बोली तो बाबा बोले क्यों रे ब्रामवड जा सौ साल की आयू मैं भी का संतान है सके का नहीं बाबा संतान होईगी अरे काय को जूट बोलो बाबा संकलब देदो सब है जाएगो बाबा ने संकलर दिया अब ब्रजवासी मंत्र नहीं जानते थे ब्रजवासी ने कौन सा मंत्र का कजाब किया पुले लह मुशा और जानते नहों नहीं तो प्राण ने चलिऊले नहीं तो फिर आप बाबा के लिए लाला देदे लेले और देदे और यहां ब्रामणों की बाड़ी को जमना जी ने सुना वगवान ने सुना है यह सोधा जी भी गर्वती हो गई अब नंदा और सुनन्दा नंदा और सुनन्दा से नंद वावा ने कहके रखा था कि जो मुझे सबसे पहले खुसकवरी देगा मैं उसके लिए सोने का नवलखा हार दूंगा और सोने का नवलखा हार अब हार मिल जाए माताओं का सर्वस्रेश्ट दो चीज होती है एक सोना मिल जाए पहने के लिए दूसरा वड़िया साड़ी मिल जाए बाइस चका चक है अच्छा कई माता है एक ब्रत करती है उसे ब्रत का नाम है करवा चौथ अच्छा एक बादसत्त बताना करवा चौथ आकर किया ही क्यों जाता है पता है अरे करवा चौथ पती के उमर के लिए तो आप लोग मानती है अच्छी बात है करवा चौथ के दिन किसको बरदान था करवा चौथ के दिन उल्लू को बरदान था उल्लू लक्षमी की सबारी है और उल्लू ने कहा अरे हमारी भी एक्षा है कि हमारी भी किसी दिन प पूजा होगी तभी तो आज संसार की मातां अपने पती को उल्लू समझते हैं और उल्लू मान करके उनकी पूजा करती है भास सही है जिसरी को उसके पतीने सालवर साड़ी का जोड़ा नहीं लिवाया है करवाचोत के दिन तो उस्तरी जरूर लिवायी लेती है चाय एक चलने वाला नहीं है कि आज से सौ साल पहले कोई करवाचौत नहीं होता था है आपके घर में बड़ी वजुद्ध माता हैं होंगी पूछ ले ना कोई करवाचौत नहीं यह सब टीवी ने बेगाड़ दिया है तो देख देखकर सब देखेंगी भाई करवाचौत है साडी चाहिए यह चाहिए वह चाहिए कई माता हैं तो करवा चोथ के दिन ही अपनी मनों कामना पूर्ण करवात करती है कि दिन मर से कुछ नहीं खाया अब साम का समय हुआ पती घर पर आए आज मैंने आपकी उम्र के लिए बृत रखा है अच्छा एक बात हो रहे हैं सारे ब्रत हैं जितने बनाएं न सब म कि अब भया तो करवा चोथ के दिन महलाएं अपने पती से भया कहते हैं जेको मैं आपकी उम्र के लिए इतना कुछ कर दें सुवरी से जल्वी नहीं पिया आप मार्केट ले चल रहे हो कि नहीं ले चल रहे हो नहीं तो मैं अभी आहाले बोजन करती हूं अब पती कहते हैं मैं भोजन कर लेगी हमारी उम्र कम हो जाएगी चलो चल जो लिए उसकी दुकान पर चलते हैं कि एक किसी सहर में उस कन्याने पहली बार करवाचोथ किया सब्सक्राव C इस्ěconstances सब्सक्राइब तो उसने सोचा कि चहरा देखते हैं हम चहरा नहीं हम तो पूरा और दिनमर्थ पर कुछ खाया नहीं था और पीछे हटती गई हटती गई पता चला के नीचे गिर गई और पता चला के अच्छी बात हैं लेकिन भाव अच्छा होना चाहिए लेकिन वास्तम में सत्त यही है कि लक्षमी जी ने उलू के लिए अपना एह दिन दिया था पाठ और पूजा और बृत के लिए बृत करने से कुछ नहीं होता है हजार वार बृत कर लो हजार वार व्यूटी सूटी चले जाओ अगर अंदर का मन खराब है तो भगवान मिलने नहीं है हम काले हैं तो क्या हुआ है लेकिन द्लवाले है कनय कैसा है काला रंग है हुए कैसा है काली कम ली ने ऐसा रंग डाला की रंग कोई चड़ता नहीं काली कमली ने ऐसा रंग डाला की रंग कोई चड़ता नहीं काली कमली ने ऐसा रंग कोई चड़ता नहीं कि रूप भी काला रंग भी काला रूप भी काला रंग भी काला रंग भी काला रंग भी काला फिर भी गजब करे डाला वो काली कमली ने वो काली कमली ने वो काली कमली ने सजा दो डाला रंग की तो इन चड़ता नहीं और एक रंग कैसा है कि जयों जयों धोबे जयों जयों चमके जयों जयों धोबे त्यों त्यों चमके ऐसा रंग निराला यह रंग कैसा है इसको देखिए काले रंग पर कोई नहीं चड़ पाता है काला रंग सब पर चड़ जाता है है ना काला रंग ही यह कैसा है जयों जयों धोबे त्यों त्यों चमके ऐसा रंग निराला यह रंग यह ऐसा है एक बर चड़ जाते पर उतरने वाला नहीं है काली कमलीने काली कमलीने काली कमलीने काली कमलीने ऐसा रंग डाला यह रंग कोई चड़ता नहीं काली कमलीने ऐसा रंग डाला यह रंग कोई चड़ता नहीं की रंग कोई चड़ता नहीं काली कमलीने काली कमलीने कली कमली ने हैता रंग डाला कि रंग को ये चनिता नहीं को ये चनिता नहीं काली कमली ने हो काली कमली ने ऐसा रंग डाला कि रंग कोई चड़ता नहीं एक बार गाई चले इसके लिए अभी तीन दिन और है भी अभी और रंग चड़ेगा कल भगवान की माकंचोरी की लिला और गोवर्धन की पूजा है कल कल चप्पन भोग यहां पर लगेगा आप लोग अपनी तरफ से भी कुछ-कुछ बना कर के ला सकती है जिसे चप्पन भोग लग सके कल भगवान के लिए माखन चोरी की निला कल भगवान मटकी फोड़ेंगे मटकी फोड़ निला रहेगे और अंतिम में गोवर्धन की पुजा होगे तो कहिए काली कमली ने काली कमली ने ऐसा रंग डाला की रंगे कोई चड़ता नहीं काली कमली ने ऐसा रंग डाला कि रंगे कोई चड़ता नहीं और भगवान का रंग आज इस मत्रा वालों पर चड़ने वाला है आईए उसके बाद में क्या हुआ भगवान जैसे गर्व में आये हैं सत्यात्मकंतों सर्ण प्रपन्या भगवान का गर्व में आयति सत्यात्मकंतों सर्ण प्रपन्या भगवान सत्य हैं आज अवतार लेने के लिए तयार है और आईए भगवान का हम सभी लोग स्वागत करेंगे और कहते हैं अश्रमी की रात में भादों के मेने में हमारे एक निया ने अवतार लिया है अब भाले कुष्ण लाले की जै जै स्त्रीरा दे जै जै स्त्रीरा दे रात्री में अवतार लिया बारावजे कोई सोर नहीं आराम से लिया अब यहां पर देव की कहते हैं बहुत्र ऐसे थोड़ी होता है पूरा रूप लेकर के आगे भगवान ने का कैसे होता है वालक वो ले छोटा होता है भगवान छोटे हो गए वो ले पुत्र ऐसे थोड़ी होता है कपड़े पहने हो तुम कपड़े अलग करो भगवान निर्वस्त्र हो गए अरे चार हाथ लेकर के आयो अरे पुत्र के दो हाथ रहते हैं दो हाथ कम करो नर्नारेन भगवान ने दो हाथ कम कर लिये बच्चा ऐसे नहीं होता है सुने बच्चने सुजाना रोधन ठाना भगवान रोने लगे बच्चा अब आप पुत्र लग रहे हो केते हैं आवाज जैसी आई तो सारे द्वारपाल बिल्कुल सो गए अब यहाँ पर देव की और वस्दिव चर्चा करने लगे ऐसा नहीं कंस आ बोले सब हो जाएगा हाथ की हत्गड़ी खुल गई पाओं की बेड़ी खुल गई और कहते हैं और सूप में कनिया को उपर रख करके वस्दिव ने और गोकल के लिए प्रस्थान हुए हैं आए हम सभी लोग भगवान का स्वागत करेंगे स्वागतम क्रिशना सरनागतम क्रिशना स्वागतम क्रिशना शरी नागतम क्रिशिदा शरी नागतम क्रिशिदा आज को परकर स्वागत करेंगे शरी नागतम क्रिशिदा अलिंग हुआ हुआ! अभी अमारी मातायस तभी बैठी रहेंगे कोई खड़ा ने होगा ऐसे निदो नाद उपर कीजिये देखो आए है बिहारी जी सब मिल सागत करो सब मिल सागत करो सागत करो सागत करो देखो आए है बिहारी जी सब मिल सागत करो और लादेव वसुदेव जब ऊपर रखकर के ले जा रहे थे घंघोर परसा होने लगी जमना जी की बाड़ आगई और जब बाड़ आगई तो कनिया कहते हैं आरे जमना जी पिता जी को निकल जाने दो नहीं तुम मैं गोकोल नहीं पहुँच पाऊंगा जमना जी ने का मुझे दरसंद दो भगवान ने अपने पैर निचे किये इस परस किये और सीरे चली गई है साथ आई हैं साथ आई हैं साथ आई हैं राधारानी सब मिले सागत करो सागत करो सागत करो सागत करो सागत करो देखो आए है, देखो आए है, देखो आए है बिहारी जी, सब मिली सौगत करो गए है, गोकुल, गोकुल में जाकर के, जो की नंद बाबा कियां, ये सुधा कियां, जो कन्या ने जर्म लिया था, उसको ले करके आगे हैं, और लाला को वहाँ पर छोड़ करके आगे हैं, और कंस ने यहाँ पर कहते हैं, उस कन्या को मारना चाहा, कन्स ने उस कन्या को मारना चाहा, उस कन्या आसमान में उड़ गई, बोले, तुम मुझे क्या मारोगे, तुम्हें तु मारने वाले ने जनम ले लिया है, और अब बाबा जाब कर रहे हैं, अभी तक तो भयो ना आए, अभी तक नहीं हुआ, बहुत देर हो गई, नंदा गई है, यह सुदा के कर्च में कपड़े को धीरे-धीरे हटा रही है, कि एसो नहीं, कि छोरा की जगे छोरी है जाए, तो सोने का नवलखा हार चला जाएगा, अब कपड़े को धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे किया है, और दोड़ती भई कहीं, बाबा, अरे बाबा, बाबा, बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो, बाबा ने कहा, अरे का औरे बाबा छोला बहुओ है चोड़ा कृएँ हो है बधाई हो बधाई हो कि इसलिट नहीं पहले मैं कहीं के खरत ऐसे गाम चलेगा काम यह यहां माताओं की अंगा जानदा है तो पहले माता रहों के इसलों पुरुस बाद में, देखतें कौन जीतता है, कौन हारता है, तैयार है माता है हमारी, इन पुरुसों से जीत जाएंगे आप, पक्ता, कौन-कौन चाहती है कि जीत जाएंगे, जोर से बुलना, बुलो मयावधाई हो, ऐसे बुला जाता है, मयावधाई हो, ऐसा नहीं कि घर मे जाकर के पिटाई हो जाएक है कि मेरे से चीतना चाहती थी तो एक बार और बोलो जोड से व लो मैया वधाई हो कि दोना हाटों को ता करके मैया वधाई हो तक हमारे भैया वाय लाज राख ले न अपनी चोड से उनला इनको हराना है ठीक है बाबा वधाई हो बाबा-वधाई हो जो माईट से मत पोलो अरे उनके तो आप हो तो पता है consider माईक से बोलो भाबा वधाई हो ए फिले Arist घेंगा वधाई मे अब है चलो साथ में लेंगे सबी लोग मैया वधाई हो वधाई हो वधाई हो आए और हमारे कनिया लाल को जो कोई भी माता पलना जुलाना चाहती है ठाकुर जी को उनका स्वाग्य कि आज ठाकुर जी का ब्रंदा बनके ठाकुर जी का पलना जुलाएंगी जोर से बोलना पड़ेगा जोर से बोले राधे राधे तो क्या अरे अरे नंद जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई नंद जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई नंद जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई देखे राधे आराम से आएंगी बाकी पीछे रहे पढ़ना लबत बढ़ी है मस्ती वीदू करना है ठाकुर जी को जो कोई भी भैर देना चाहती है पल्ले में डाल देंगी तो नहार उपर कीजिए नंद जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई नंद जुक यंग नामे बजी रही आज बदाई बजी रही आज बदाई देखो बजी रही आज बदाई लोको जुक यंग नामे सो सो वार बदाई लोको सौ सो वार बदाई लोको सो सो बाज बदाई लोगों लाखों बारे बदाई नंद जुके अगिदा में बजी रही आज बदाई लोगों हरीबर जेखो राधे आज बदाई आज भगवान का जनम है उपर किजिए और मस्तिन हरिवो निराधे निराधे और देखरे गोपी आईए बार चमत कारसा हो गया लोगो हो गई बाति निराली अल्दिकारसा हो गया लोगो हो गई बाति निराली यहोगो है राधी राति में नंज वावा कि काड़ी हो गई काले को रात में मी रात में नज वावा कि काड़ी हो गई काले नंज जीपी आंके लेश्गत ने Ace ओर ने कि ए बधाई देने के लिए ए यह अभि आप लोग करादी यहीं से नरत दखाएंगी अभी यह लोग नाचेंगी आप लोग भी नाचेंगी आज ठाकुर जी का जनम हुआ है और पल्ला जो जुलाना चाहती है तो पल्ला जुला सकते हैं तो नाथ कीजे उपर ओ नंद जुक यंग नामे बजे रही आज बदाएं प्रेल जुचिक यंग नामे बजे रही आज बदाएं अनिवाँ यहाँ अर्चे की रहे एक आज बदाएं चाहिए कैस को चाहिए चाहिए बदाएं चाहिए इस को चाहिए तो चाहिए शैय्याज का दम आज आज चाहिए ऐसे नहीं देंगे पहले नाच के दिखाओ तो देंगे वो नंदी जो कियाँना में बजी रही आज बदाई रंद जी के अमिना में अज रही आज बदोई बनाई हो अजिवाओ किराथे है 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 हो और बनाई है नत जुके के अगना में बजे रही आज बनाई नत जी के अगना में बजे रही आज बनाई और किया कानो काने बात चली है सोचो हरे ब्रजवाला नंदि जी गोरे ये सुधा गोरे लाला है गयो काला नल्दी ती कोरी असुदा कोरी आला ने गयो काला नल्दी ती के अज़ा में बजी रही आज बदाई वो सुबाने बदाई बगे को लाखो बदाई एंग बताओ, एक किसको चाहिए, चाहिए चाहिए देखो, नादे, ये लोग कितने नादे, नादे जैचिति आ लालकी, जैयसोदा लालकी जैचिकरा लाल वयो जैचिति आ लालकी नंद के अनंद वयो जैचिति आ लालकी हाती दिनी घोडा दिनी और दिनी पाल की नंद के आनंस मयो जेगनिया लाल की आये आदे अरे क्या अरे लाला जन्न में सुने आये असुदा मया दे दे बादाई लाला जन्न में सुने आये असुदा मया दे दे बादाई सुने आये असुदा मया दे दे बादाई दे दे बादाई मया दे दे बादाई दे बादाई मया दे बादाई बादाई मया दे दे बादाई खाला चैनल जापने सफंदियाई शचाव जापने हस आदेने मनाई खाला जापने जापने हमाई खाला जापने सफंदियाई खाला जापने सुन नथे हम और बबड़ उनकरप ci आपन निलन पर सब्सक्णा Wells कम बंदो.. कम लिए ख करा रिंसनellt video करता दो.. कर दो कर दो कर दो कर दो है चलिए आर्थी करते हैं और कल की कथा 3 बहुत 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 बधाई और जो कोई भी पला सली लोग पोनेश से नीचे दर जाएं कि कशी लोग मंचमे से नीचे दर जाएं एक नगाद कि अबस्ट में अबस्ट पर्णान बाद यह जो अबस्ट मेंचने को आपनी दे सकते हैं सब जोग बंच पे सानीचे वेह. एव बंच पे से निवन प्रिंध जाएं कि जो ओपर मंच पे खड़े हुए एंप किरबा करके निशे जाएं करपा करके विवस्ता बनाय रखें जो लोग आर्थी करके ही जाएंगे भगवान की आर्ती रह चुकी है आर्थी करके जाएंगे हमारे प्रसाद की फूरी बिवस्ता है आर्थी होगी, सांती बनाई रखें बैटें, आर्थी होगी भगवान का भजन होगा भगवान का आज आनंद है आनंद उत्सब है उसे आरम से नाचिये, गाईये और भगवान का भजन भी कीजिए आर्थी कीजिए जैसा आक लोगो मालूम है एक भिकत तीन दिन से यहाँ पर एक कथा चालू हो रही है चालू हुई है जैसा कि महाराजी ने आप लोगो बताया था कि एक कथा किस रूम में यहाँ पर आयोद की गई है अरे बाइब भी अच्छा रखो नहीं यह मंच पर क्यों आज में आरे मेरी समीन नहीं आ रहा है जैवाग रहे हैं मंच पर रोगो आप गार से प्रिंजी आपर कोई उपन नहीं आए खड़े लगो दर कोई नहीं आएगा पर बाले क्रिस्न लाले की जाए जैसा कि आप लोगो बता गया कि आप प्रते दिन परिच्छत बनने के लिए नाम दिये जा रहे हैं कल के लिए जो हमारे पास नाव आए हैं उसमें कोई नाम नहीं है हैं अपर इन परते लिएंगे व हम नाम के लिए ऑफने दिन और बंडल सामने मिलंब कर से मारे कारिकर्ता जांत जाता है हैं बंडल स्वेẹ्ट तो हमारे मंडल के लिए अपना नाम दिखाना चाहते हैं इसมंडल को अर्दिक साहता देना जाते हैं उसके लिए हमारे मंडल के स्री वारिक जी है हमारे शर्मा जी है हमारे बिल्ला जी है उ वाँपर बैठे हुए हैं किलपा इसमे मैं ऐसे अन्नदाउटाओं का लिए अपना सहयोग दिया है ओंद दान के लिए भागी बने हुए है उनका तो मैंने कर्णनाम लिया था लेंखल से जो आज मारे पास में नाम है तो है कि तो एक प्रवीन जोषी जी 501 लिम्त सर्माजी 1101 एक भक्त ने गुप्त दान दिया है उनका 1100 नाम नहीं नहीं बोलने के लिए बोले हैं बाविलाल चेजाजारी जी 1100 रुबे श्री आत्वा नाम सर्मा जी 501 श्री मनोज सिवारी जी 501 हरदेल सर्मा जी 501 श्री पुष्वा सर्मा एक जार माविल फुषा नेमानी जी 1100 एक गुप्त दान आया हुआ है उन्होंने अपना नाम नहीं बोलने के लिए बिया है उन्होंने 501 रादी आयता एक आर्टी बर्मा जी 501 रामनोज उपाद्या जी 501 एंड के क्रिपाल जी 1001 ललू प्रिशाद पाल जी 501 लक्षिम देवी 501 विजैक सिक्षेना जी 111 रागव प्रिशाद सिंग जी 1100 इस प्रकार से हमारे बास में आज यह नोड़े 500 और 1000 के उपर यह नोड़े शाहता की है मंदर उनका अभारी है इसी प्रकार से यह आप लोगों को साहता करते रहे तो हमारा यह कारक्रम अपनी चरम सीमा वर पहुंचेगा आप लोगों से नम्मर बिंती है यह जो फुन का काम चला है जैसे महार जीन विताया के पित्र जो दोस लगता है उसकी सांती के लिए इस सबसे बड़ा उपाय है इसलिए यह आप पित्र सांती के लिए बास्त दोस्त के लिए यहां पर है यह जिवेदी बनाई गई है जिनकी फूजा की आती है शुपाय दो गंटे आप लोग यह भाग लेना चाहें तो आप भाग ले सकते हैं आगे से आगेगा कार्क्रम में महराजी को सौंकता हूँ महराजी फिर्पा करके आप चले आरती करते हैं आरती चले यह हम पढ़ने चीए आरती अम चंद्रमा मन सोजा तक्षो सूर्जो अलायता प्रोत्रा द्वाईश्य प्राण शमुखा दगनी रजायता आरती बाले क्रश्न की दीजे आरती बाले क्रश्न की दीजे आपनों जनम समल कर दिलीजे आपनों जनम समल कर दिलीजे स्रीय सुदाकों परम दुलारो स्रीय सुदाकों परम दुलारो अवागी अखियन को दारो अवागी अखियन को दारो अपने अटिके यो अप्रानन प्यारू अपना सरीवस इटे को दीजे आगंति बाल करश्ट की दीजे आगंति बाल करश्ट की दीजे कि आड़ कि राइने दशे दिए तू बल दाओं को छोटो भईया छोटो भईया कजवा कह कह बोलत भईया अपना सर्मस किते को दीजी आपनो तरब करस्ट को दीजी आरती बाल करस्ट की गीजी आरती बाल करस्ट की गीजी तो तेरी बोलने मतुर सुहावे सख़त संके के रत सुख पावे अपना सर्मस हिन को दीजी आपनो तरब किते को दीजी आरती बाल करस्ट की गीजी अरती बाल करस्ट की गीजी अरपूरी गुरम करुणा वितारा साल सारा कुझ गेत्रारा ताव संतम रद्यार वित्ति अभभभवारी से कप्रमा हम वेवा माता विता तावेवा हम वं वस्टो जकाता विया हम वित्या रुडां को मित्या और वित्युड़ण पुमस अवएवं श्थम अब्लेरआ कि आपके भामने, अम देब देवा स्ट्रों संद्फ आज़िम हारट स्ट्रों मुझाओं कैंने झाले की दार्म की आधर्म का प्राडियों में बिस्व का सा अधर्म की उमाता की अपने अपने गोर्व बंद की जैजे स्री रादे कि सभी लोगों से नमने निबनती है कि प्रसाद की विवस्ता की गई है सभी लोग प्रसाद लेकर के जाएं आज क्रेसे जन्म हुआ है उसके लिए हर प्रकार के प्रसाद की विवस्ता की गई है माखान मिस्री का भी भोग लगा है हमारे कारकरता बाहर आप जब बाहर से नि का भोग लगएगा जो भक्त लोग यह मारता भेहने कल के लिए अपना भोग लगा सकती है वो अपना सामादे करके यहाई कर गोगर्धन नीला की जाएगी आप लोग बड़े उत्षा से कल गोगर्धन नीला का आनंद लेंगे दरशन लेंगे और उसके लिए जो 56 भोग की विवस्ता की गई है मंदल तो करेगा ही तकिन आपके घर से थोड़ा भी कोई सामन आएगा आपको फुनिला मिलेगा इसलिए आप अपने घर से थोड़ा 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 भी जो भी सामन होगा वो यहाँ पर अर्फित किया जाएगा और उसक भीप्तों को पहले महाराश्री को पहले भी सोचित किया जा चुका है मारास्री से जो भी भक्त बंधू दो मिलना चाहते हैं वो प्रातेकाल बनाना चाहता है तो उसके लिए भी आप कादाले में संपर करकर के समस्त्य जनकारी ले सकते हैं बनाना चाहता है तो उसके ले सकते हैं बनाना चाहता है तो उसके ले सकते हैं